Hello everyone, a very good evening to all of you. कैसे हैं आप लोग? जल्दी से बता दीजिए एक बार कि सारे के सारे बच्चे कैसे हैं। तो क्या सारे के सारे बच्चे एकदम स्वस्थ हैं, मस्त हैं क्या? जल्दी से एक बार फटाफट से सारे के सारे बच्चे बता देंगे कि क्या सारे के सारे बच्चे एकदम बढ़िया हैं। Very good evening, Radhe Radhe, जय श्री राम, हरे कृष्णा। जल्दी से आ जाओ, फटाफट से आ जाओ भाई। और आज का दिन तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट यार, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज की जो क्लास है उसमें हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास इलेवेंथ का चैप्टर नंबर थ्री, सरल रेखा में गति। और बच्चों हम कह सकते हैं ये वो चैप्टर है बच्चों, ये वो चैप्टर है जिसमें हमें पूरा पूरा फिजिक्स का फील आने वाला है। हम अपने आसपास फील कर पाएंगे चीजों को। तो क्या आप लोग तैयार हो? जल्दी से बता दो, अपने सभी दोस्तों को जो है ना ये क्लास शेयर कर दो, सो that कि सभी सभी बच्चों के पास जो ये क्लास पहुंच जाए। और बच्चों आज के इस लेक्चर में हम लोग असल में फील करेंगे कि कब कोई भी वस्तु रेस्ट पे होती है, कब कोई वस्तु चल रही होती है। बेटा जी बहुत सारी बातें हम लोग आज की क्लास में करने वाले हैं। अच्छा, बहुत ही अच्छे मैम, इतनी देर से वेट कर रहे थे आपका। ओहो, हम आ गए, आपने बुलाया, हम चले आए। जल्दी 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 आ जाओ, इसके बाद शुरू करेंगे। हाँ जी, फनी क्यों मिस कर रहे थे यार? Good evening Chandan, crazy boy, butterfly, Shabnam, Raj, बहुत ही अच्छे, बहुत ही अच्छे, बहुत ही अच्छे, बहुत ही अच्छे। सब वेट कर रहे थे, मैं लेट हो गई। नहीं बेटा, कोई लेट नहीं हुआ है। हाँ बेटा, दीदी बोलो, मैम बोलो, कुछ भी बोलो यार, कुछ भी बोलो, मैं तो तुम्हारी फ्रेंड हूँ भाई। मैम बेसिक फिजिक्स क्लास चलाइए। बेटा मैं क्लास में ऑलरेडी हम लोग जब लेक्चर स्टार्ट किए थे तो बेसिक फिजिक्स हमने कंप्लीट करी थी। एंड बच्चों मैं आपको पूरा बेसिक से ही पढ़ाने वाली हूँ। मैं ये मान के चल रही हूँ कि मेरे बच्चों को कुछ नहीं पता है, है ना, ये बिल्कुल <laughs> इन्हें कुछ नहीं आता है। मैं वैसे ही बच्चों जो है आपको प्रॉपर पढ़ाऊंगी। बेसिक से एडवांस लेवल तक का हम सफर स्टार्ट करेंगे। और बच्चों आपको जो है ना फिजिक्स सबसे आसान जो लगेगी, बहुत ही आसान लगेगी, और आप कहोगे मैम बहुत मजा आ रहा है, बहुत ही अच्छा लग रहा है। वेरी गुड, क्या बात है। सो गाइस क्या हम लोग स्टार्ट कर दें? क्या पढ़ने के लिए तैयार हो? हमें कुछ नहीं आता है, कोई बात नहीं बेटा, कोई बात नहीं, आप पढ़ना तो स्टार्ट करो, है ना, आपको सबको समझ में आएगा भाई। बिल्कुल, क्या बात है, बिल्कुल।
सो स्टार्ट करें स्टार्ट करें। वेरी नाइस सो एक बार जल्दी से पहले जो है ना आग फैला दो। तुम्हारे अंदर की जो आग है ना यहाँ पर दिखनी चाहिए और तुम्हारी आग के साथ ही स्टार्ट करेंगे सरल रेखा में गति, जो कि हमारा चैप्टर नंबर थ्री है। एंड बच्चों, ये वो चैप्टर है जो हमने थोड़ा थोड़ा सा इसके बारे में हमने क्लास नाइन्थ में पढ़ा हुआ था। बहुत ही अच्छे। हाँ जी मैम रेडी पक्का रेडी पक्का? शुरू कर दूं? शुरू कर दूं? बच्चों, आज की जो क्लास है, हाँ मेरी बात सुनो पहले ध्यान से। आज की क्लास में मुझे तुम्हारा पूरा पूरा सपोर्ट चाहिए। सपोर्ट इन द सेंस कोई भी कल बैठ कर कथा नहीं सुन रहा होगा, ठीक है? आप लोग प्रॉपर क्लास में जो ना फील करोगे। मैं तुमसे कुछ अगर यहाँ पर दिखवाऊंगी तो तुम प्रॉपर वहां पर खुद को पहुंचा करके फील करोगे। मैं तुमसे बोलूंगी यार हम लोग ट्रेन के अंदर हैं, तो तुम क्या बोलोगे? हाँ मैम हम ट्रेन के अंदर हैं। मैं तुमसे बोलूंगी हम लोग नदी के किनारे खड़े हुए हैं, तो मैं क्या बोलोगे? यस मैम हम नदी किनारे खड़े हुए हैं। तो अगर तुम लोग फिजिक्स को फील करने के लिए तैयार हो तो बच्चों शुरू करते हैं आज की इस बेहतरीन क्लास को, बेहतरीन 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 क्लास को। क्या बात है, क्या बात है, बहुत ही बढ़िया, वेरी नाइस मैम, बॉम्ब फैला दे रहे हैं, वेरी गुड, क्या बात है सानिया, बहुत ही अच्छे। चलो ट्रेन के पास नहीं नहीं नहीं, चलो शुरू करते हैं, शुरू करते हैं। तो बच्चों सबसे पहला जो है ना बेटा, जो सबसे पहला जो टॉपिक आता है वो आता है मोशन एंड रेस्ट। मोशन का मतलब होता है गति और रेस्ट का मतलब क्या होता है? विराम की अवस्था, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। इसके बाद बच्चों है दूरी तथा विस्थापन। बच्चों ये वो टॉपिक है जो हमारा बिल्कुल बेसिक है। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं कि आखिरकार मोशन क्या होता है, ठीक है, एक एक करके ध्यान देंगे। बच्चों पहले ये बताओ कि ये आदमी चल रहा है या रुका हुआ है, ये आदमी गति में, एक एक करके बात करेंगे, एक एक पर फोकस करेंगे। जल्दी बताओ बच्चों, ये व्यक्ति गति कर रहा है या फिर रुका हुआ है? जल्दी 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 सब लोग फटाफट से कमेंट सेक्शन में केवल मेरे ही सवालों के जवाब होने चाहिए, तुम्हारी मीठी मीठी बातें नहीं होनी चाहिए कि अरे रिया तुमने खाना खाया कि नहीं खाया और हमारी कोई गर्लफ्रेंड बन जाओ, अरे हमारा ब्रेकअप हो गया, ऐसी बातें नहीं होनी चाहिए। सिर्फ और सिर्फ मेरे क्वेश्चंस के जवाब होने चाहिए और फिर तुम देखना कि क्लास के एंड में पूरा फील करके जाओगे। क्या बात है, चल रहा है यानी गति कर रहा है, बहुत ही बढ़िया। अच्छा ये बताओ ये दोनों जो है लड़की लड़का आपस में झूला झूल रहे हैं, ठीक है, तो क्या ये गति कर रहे हैं? जरा इसको देखो, क्या ये गति में है या फिर रुके हुए हैं? जल्दी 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 जल्दी, गति में कर रहे हैं, गति में है या फिर रुके हुए हैं, गति कर रहे हैं या फिर रुके हुए हैं? बहुत ही बढ़िया। घर बेटा घर जा रहा हो, हम कह रहे हैं ऑफिस जा रहा हो, कहीं भी जा रहा हो, तुमसे मतलब तुम्हें इतना बताना है कि गति कर रहा है कि रुक रहा है, हैं? फालतू दिमाग नहीं लगाना, कौन कहाँ जा रहा है जाने दो यार, है ना। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। बच्चों ये बताओ जो ये घोड़ा है, ये घोड़ा जो है आपको दिख रहा है, क्या ये गति में है या फिर रुका हुआ है? जल्दी, गति में है या फिर रुका हुआ है? मोशन में है या फिर रुका हुआ है?
वेरी गुड। एक बच्ची ने यहाँ पर बोला है, बटरफ्लाई कह रही है कि मैम जो मोशन में, जो गति में कर, जो गति कर रहा है वो गति में है। क्या तुमने बोला है? जो गति करते हैं उसको मोशन कहते हैं। बेटा बहुत बढ़िया, इतनी ही अगर आसान फिजिक्स होती तो आज रुचि मैम यहाँ थोड़ी होती है, तो रुचि मैम तुम्हें थोड़ी पढ़ा रही होती अगर इतनी ही आसान होती फिजिक्स। रुचि मैम यहाँ पर है क्योंकि फिजिक्स टफ है, है ना, और मैं इसको आसान बनाने के लिए तुम्हारे पास आई हूँ। बच्चों ध्यान से बताओ, जो ये हेलीकॉप्टर है बच्चों, क्या ये रुका हुआ है या फिर गति कर रहा है? रुका हुआ है या गति कर रहा है? जल्दी बताओ, मोशन में। ओके ओके ओके। सो यानी कि अभी जितने भी बच्चे देख रहे हैं, हम सबकी जो आंखें हैं वो एक ही बात कह रही हैं कि जितने भी ये लोग हैं यहाँ पर, ये सब क्या कर रहे हैं? सब गति कर रहे हैं। यस और नो? यस और नो, जल्दी बताओ। जितने भी ये लोग हैं ये सब क्या कर रहे हैं? गति कर रहे हैं, मोशन में है। एग्री और नॉट? ओके वेरी नाइस, बहुत ही बढ़िया। बच्चों ये है हमारा ड्रीम हाउस, ठीक है, मतलब मेरा है ड्रीम हाउस। और यार सपने तो बड़े देखने चाहिए, है ना। और ड्रीम क्या, ड्रीम गर्ल नहीं, अरे बेटा ड्रीम गर्ल के बारे में मत सोचो, ड्रीम हाउस के बारे में सोचो। ड्रीम हाउस होगा तो ड्रीम गर्ल अपने आप आ जाएगी, ठीक है। तो पहले ये बताओ कि क्या ये घर चल रहा है या रुका हुआ है? जल्दी बताओ, ये घर चल रहा है या फिर रुका हुआ है? ये घर चल रहा है या रुका हुआ है? ड्रीम हाउस, ये मेरा ड्रीम हाउस है, रुका हुआ है? नो, ऑब्वियसली आप कह रहे हैं नो मैम ये मोशन में नहीं है। बिल्कुल सही कहा कि ये जो ड्रीम हाउस है ये मोशन में नहीं है। बच्चों घर के सामने जो इतना प्यारा सा फूल जो है, फूलों वाला पेड़ लगा हुआ है, क्या ये पेड़ चल रहा है? क्या ये पेड़ चल रहा है? जल्दी बताओ। क्या यार टेंथ फेल हो बेटा, कोई बात नहीं बेटा, कम से कम देख के तो बता सकते हो ना, आंखें तो सही हैं। वेरी नाइस, बहुत ही बढ़िया। यानी बच्चों क्या है, ये भी जो है रुका हुआ है, यानी कि बच्चों तुम्हारे हिसाब से ये दोनों क्या है, रुके हुए हैं, राइट। बच्चों जो ये किताबें हैं क्या ये चल रही हैं? तुमने हिस्ट्री की किताब, अब तो फिजिक्स चूज करते होगे, फिजिक्स की तो किताब है अलमारी में रख दी है और वो अलमारी में ही पड़ी हुई है। जब तुम शाम को घर लौटे तो अलमारी में ही थी। ऑब्वियस सी बात है, इसका मतलब क्या है, बुक्स नहीं चल रही हैं। सोफे को जो है, सोफा अपनी जगह नहीं बदलता है जब तक कि हम उसे धक्का नहीं देते हैं। वेरी नाइस। यानी कि बच्चों, यानी कि ये कुछ भी नहीं चल रहा है, सब कुछ रुका हुआ है, है ना। तुम्हारी भाषा में क्या हुआ कि सब कुछ रुका हुआ है। अब जरा ये सोचो बच्चों, बहुत ध्यान सुनना, ये तो कोई बता सकता है, इसमें कोई बड़ा तूने पहाड़ नहीं तोड़ लिया है, ठीक है बच्चों, ये तो कोई भी बता सकता है यार, ऑब्वियसली कोई बता सकता है, यानी कि जो है जिसने फिजिक्स नहीं पढ़ी है वो ही बता सकता है। अब जरा बच्चों फील करो कि जो हमारी अर्थ है, क्या हमारी अर्थ रुकी हुई है? जल्दी बताओ बच्चों, क्या हमारी अर्थ रुकी हुई है?
क्या हमारी जो पृथ्वी है बेटा, जो हमारी पृथ्वी है, क्या वो रुकी हुई है? पृथ्वी तो लगातार गति कर रही है। और हम सब लोग कहाँ पर हैं बेटा जी? हम सब लोग कहाँ पर हैं? हम सब लोग पृथ्वी के ऊपर ही हैं। तो अगर देखा जाए, अगर देखा जाए तो फिर तो ये मोशन में है, फिर तो ये मोशन में है। एग्जैक्टली एग्जैक्टली एग्जैक्टली। थोड़ा सा दिमाग खराब होता है कि अगर धरती लगातार घूम रही है तो चीजें क्यों नहीं घूम रही हैं, है ना? धरती अगर लगातार घूम रही है तो फिर ये चीजें गिर क्यों नहीं रही हैं? इनको तो किताबों को तो नीचे गिर जाना चाहिए। Very good very good very good very good very good very good. यानी कि यानी कि यहाँ पर थोड़ी सी कंफ्यूजन आती है। अब बच्चों इसी को ही हम लोग थोड़ा सा और डिटेल में समझते हैं, फील बेटा जी लेकर समझते हैं, ठीक है। बच्चों अगर आप ध्यान से देखो तो यार ये हवाई जहाज क्या है बेटा, हम सबके लिए क्या है, हम सबके लिए क्या कर रहा है, चल रहा है या फिर रुका हुआ है? जल्दी बताओ बच्चों, जल्दी जल्दी जल्दी। इसके बाद बच्चों हम लोग अब हम लोग समझने वाले हैं बेटा, अब हम लोग समझने वाले हैं रियल डेफिनेशन कि कोई भी वस्तु गति में है या फिर कोई भी वस्तु रुकी हुई है। जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। बहुत ही बढ़िया चल रहा है, ओके। अब बच्चों तुम जरा ये सोचो कि तुम कहां पर हो, हेलीकॉप्टर के अंदर हो। सब लोग हेलीकॉप्टर के अंदर पहुंच गए, सब लोग हेलीकॉप्टर के अंदर पहुंच गए। क्या सब लोग हेलीकॉप्टर के अंदर पहुंच गए हैं? क्या सब लोग हेलीकॉप्टर के अंदर पहुंच गए हैं? वेरी गुड। अब बच्चों हाँ बिल्कुल, अब जरा ये सोचो, ये सोचो कि विंडो सीट पर तुम बैठे हुए हो, ठीक है, ये बड़ी नाक वाला इंसान जो है तुम हो और विंडो सीट पे बैठे हो, जितनी लड़कियां हैं वो सब क्या कर रही हैं, सो रही हैं, ठीक है। अब अच्छा ये बताओ, ये बताओ तुम और तुम्हारा दोस्त, ठीक है, मान लो तुम और तुम्हारा दोस्त दोनों लोग हेलीकॉप्टर के अंदर हैं, है ना, यानी बच्चों एरोप्लेन के अंदर बैठे हुए हैं। अब ये बताओ बेटा जी, ये इसका कुछ नामकरण कर देते हैं, मान लो इसका नाम कुछ एक खतरनाक सा लग रहा है, इसका कुछ नाम सोचो, इसका नाम रखते हैं कांचा, ठीक है, कांचा नाम रखते हैं, ठीक है। लड़की के बच्चों नाम रख देते हैं चमेली, ठीक है, चमेली, ठीक है। तो अब जरा तुम ये बताओ, हाँ वेरी गुड, अब बच्चों जरा ये बताओ कि यार नाक इतनी बड़ी सी लग रही है तो नाम रख दिया कांचा, थोड़ा सा डिसेंट सा नहीं लग रहा बिल्कुल। अब बच्चों ये बताओ कि कांचा के लिए क्या चमेली चल रही है? कांचा के लिए क्या चमेली चल रही है? जल्दी। इन लोगों ने बच्चों, इन लोगों ने इंडिया से, इंडिया से बेटा फ्लाइट पकड़ी है बच्चों, ये दिल्ली से बेटा, दिल्ली मानो दिल्ली एयरपोर्ट से बच्चों ने फ्लाइट पकड़ी, ठीक है बेटा, दिल्ली एयरपोर्ट से बेटा फ्लाइट पकड़ी और बेटा ये लोग जा रहे हैं लंदन, बेटा ये लोग जा रहे हैं कहाँ पर, लंदन जा रहे हैं। अब ये बताओ अगर मैं कांचा से पूछूं कि क्या चमेली चल रही है तो कांचा कट्टा निकालो, कहेगा कहाँ, कट्टा मतलब बंदूक निकालो, कहेगा कहाँ चल रही है, रुकी हुई है भाई।
Very good very good very good बच्चों, बिल्कुल। यानी कि बच्चों, कहने का मतलब ये है कि अब जब हम लोग, जब बेटा जी हम लोग कहाँ पर हैं? ज़मीन पर हैं, हम लोग हेलीकॉप्टर के अंदर नहीं हैं, हम लोग बच्चों कहाँ से देख रहे हैं? हम लोग बाहर रोड पर खड़े होकर देख रहे हैं। तो बेटा जी हमें क्या लग रहा है कि एरोप्लेन जा रहा है और मान लो चमेली तुम्हारी दोस्त है तो बेटा तुम क्या बोलोगे? चमेली बाय चमेली बाय। यानी कि बच्चों क्या हुआ? हम लोग बेटा जी कहाँ पर हैं? बेटा हम लोग कहाँ पर हैं? हम लोग जब हम लोग बेटा कहाँ पर हैं? जब ज़मीन पर हैं, हम लोग बाहर से जब देख रहे हैं तो हमें कांचा और चमेली चलते हुए लग रहे हैं, है ना, मोशन में लग रहे हैं। पर अगर हम लोग खुद एरोप्लेन में जाके बैठ जाएँ तो हमारे लिए क्या होंगे? ये बेटा किसमें आ जाएँगे? वेरी गुड बेटा किसमें लगेंगे? हमें ये रेस्ट पे लगेंगे। किस पे लगेंगे? रेस्ट पे लगेंगे। वेरी गुड बच्चों, इसका एक और अच्छा एग्जाम्पल लेते हैं। वेरी गुड बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। अब बच्चों एक और एग्जाम्पल लेते हैं। बच्चों लेट्स सपोज़ कि हम लोग कहाँ पे खड़े हैं? प्लेटफॉर्म के बाहर खड़े हैं। हम लोग प्लेटफॉर्म के बाहर खड़े हैं, ठीक है। और बच्चों हुआ ये, हाँ बिल्कुल, अब बेटा हुआ ये, हुआ ये कि यार हम लोग जो ट्रेन है वो छूट गई। जब तक हम पहुँचे तब तक ट्रेन निकल गई थी। हाँ, तब तक ट्रेन निकल गई थी। अब जरा ये बताओ, जरा ये बताओ कि तुम्हारे लिए जो ये ट्रेन है ये रुकी हुई है, चल रही है। मान लो बच्चों तुम्हारे दोस्त अंदर ही रह गए, मान लो तुम्हारे बेटा दो दोस्त थे वो तो टाइम पे आ गए थे, है ना। बच्चों लेट सपोज़ तुम्हारे दो जो दोस्त थे, मान लो रामू, ठीक है, श्यामू, ये बेटा सब पहुँच गए, बेटा ये सब पहुँच गए हैं, ये सब ट्रेन के अंदर बैठ चुके हैं। जब तक तुम आए बेटा, जब तक तुम आए तब तक ट्रेन जा चुकी थी। कहने का मतलब क्या है? वेरी गुड, यानी कि बच्चों हमारे लिए क्या हुआ, ये सब चल रहे हैं, मोशन में है। पर बच्चों जरा तुम सोचो कि अब हम लोग कहाँ पर हैं? ट्रेन के अंदर हैं। सोचो अब हम कहाँ पर हैं? ट्रेन के अंदर हैं। तो क्या अब रामू, श्यामू, चाची, नानी, मामी, ताई हमें क्या चलते हुए लगेंगे? बेटा क्या चल रही है? बेटा ट्रेन चल रही है बच्चे, हैं? हाँ मैम आवाज स्लो क्यों है? बेटा आवाज स्लो तो नहीं है बच्चे। वेरी गुड। तो यानी कि बच्चों कहने का मतलब, अच्छा एक और चीज अगर तुम नोटिस कर पा रहे हो, यहीं पर नोटिस करो बच्चों, जब हम लोग बाहर होते हैं तो हमें सारे घर रुके हुए लगते हैं, पर जब हम ट्रेन के अंदर हैं तो बच्चों हमें ये बेटा घर कैसे लग रहे हैं? ऐसा लग रहा है कि ये घर पीछे जा रहे हैं।
तो यानी कि बच्चों वेरी गुड, यानी कि बच्चों हम अब केवल ये कहना बिल्कुल सही नहीं होगा कि अगर कोई वस्तु अपनी पोजीशन चेंज कर रही है तो गति में, तो ये प्रॉपर डेफिनेशन नहीं होगी। प्रॉपर डेफिनेशन क्या होगी? प्रॉपर डेफिनेशन बच्चों ये होगी कि आप वस्तु को देख कहाँ से रहे हो। अगर बच्चों, अगर हम लोग प्लेटफॉर्म पर खड़े होकर देखेंगे तो बेटा हमें ये जो है ट्रेन जो है वो चलती हुई दिख रही है। जितने इसके अंदर लोग हैं बेटा उनकी स्पीड क्या होगी? उनकी स्पीड वही होगी जो ट्रेन की होगी। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? वेरी गुड। यानी कि बच्चों जब हम प्लेटफॉर्म पर खड़े हुए हैं तो बच्चों मान लो मेरे दोस्त अंदर हैं, ठीक बेटा, मान लो रामू अंदर है, तो मैं बेटा मुझे क्या लगेगा, रामू की स्पीड बेटा वही होगी जो ट्रेन की होगी, और मुझे क्या लगेगा, रामू तो आगे निकल गया। पर अगर मैं ट्रेन के अंदर होंगी तो बच्चों क्या होगा बेटा जी, फिर मुझे ये सब कैसे लग रहे होंगे बेटा, स्थिर अवस्था में लग रहे होंगे। बच्चों इसे बोलते हैं फ्रेम ऑफ रेफरेंस, बेटा निर्देश तंत्र। जब मैं प्लेटफॉर्म पर खड़ी हूं तो बेटा जी मेरा निर्देश तंत्र क्या है, प्लेटफॉर्म है, यानी कि मैं कहां से देख रही हूं। यानी कि बच्चों कोई भी वस्तु गति कर रही है या गति नहीं कर रही है, ये इस बात पर निर्भर करता है कि आप वस्तु को देख कहां से रहे हो। किसी एक व्यक्ति के लिए कोई दूसरा व्यक्ति गतिमान हो सकता है बेटा, वहीं कोई दूसरे व्यक्ति के लिए वही व्यक्ति रुका हुआ हो सकता है। लेट सपोज आप बेटा जी रोड पे खड़े हुए हो, आपके दोस्त गाड़ी से निकल जाते हैं, ठीक है बच्चों, मान लो आपके दोस्त गाड़ी से जा रहे हैं, तो बेटा हम लोग क्या बोलेंगे, अरे यार ये लोग, ये लोग तो चले गए। पर आप सोचो कि जब आप उसी कार के अंदर बैठते हो तो बेटा हम लोग क्या बोलेंगे, अरे ये तो रुके हुए हैं, है ना। क्या ये बेटा बात समझ में आ रही है? वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, very good very good very good. अब बच्चों यहाँ पर ध्यान से देखना, बहुत ध्यान से बच्चों देखना, बहुत ध्यान से बच्चों देखना। देखो बच्चों ट्रेन के अंदर चलो बेटा, ट्रेन के अंदर चलो, सब लोग ट्रेन के अंदर बैठो, ट्रेन के अंदर बैठो, फील करना बेटा, फील कर पाओगे, <clears throat> फील करो, हाँ बेटा जरा ट्रेन को फील करो, फील करो बच्चों, ट्रेन को फील करो। हम लोग ट्रेन के अंदर हैं। अब बच्चों देखो, जो ये लड़का बेटा, जो ये बॉल फेंक रहा होगा, जो ये बॉल फेंक रहा होगा जो ट्रेन के अंदर है, इसको पता है कि बॉल की स्पीड क्या है। इसके लिए बच्चों क्या है, बॉल की स्पीड अलग है, ऑब्वियस सी बात है। अब जरा तुम बच्चों ये सोचो कि बेटा जो व्यक्ति बाहर खड़ा होगा उससे बच्चों इस बॉल की स्पीड क्या लग रही होगी, जो इस ट्रेन की स्पीड है, इस ऑब्जर्वर को, इस बेटा जी प्रेक्षक को क्या लग रहा होगा, इस प्रेक्षक को इस बॉल की स्पीड वही लग रही होगी जो ट्रेन की स्पीड होगी। किसकी स्पीड होगी बेटा, जो ट्रेन की स्पीड होगी। क्या ये बात समझ में आ रही है?
वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। तो यानी कि बच्चों तो सबसे पहली, अच्छा एक और एग्जाम्पल देख लो। देखो अभी यहाँ पर प्रॉपर तुम लोग फील कर पाओगे, एक और एग्जाम्पल देख लो बच्चों। देखो ये तुम खड़े हुए हो, ठीक है बेटा, तुम नदी किनारे खड़े हुए हो, ठीक है बेटा, आप नदी किनारे खड़े हुए, बहुत ध्यान से बेटा देखना। हम्म, अंजन सिंह कह रहे मैम हम तो दुख दर्द फील नहीं कर पाते हैं, ट्रेन तो बहुत दूर की बात है। बेटा फिजिक्स पढ़ ले, सब फील होने लगेगा, हैं। दुख दर्द वैसे भी ना फील करना, दुख दर्द तो वैसे भी फील नहीं करना भाई। चलो आ जाओ यार, फिजिक्स को फील करो, तुम्हारी फिर वही बातें शुरू हो गई हैं। चलो अब जरा बेटा मैंने पहले बात को ध्यान सुना, तुम यहाँ पर बेटा नदी किनारे खड़े हुए हो, हाँ मैम मुझे सीट नहीं मिल रही। अरे यार तो तुम नदी किनारे खड़े हो जाओ भाई, इतना भी फील नहीं करना है कि मैम हमें सीट नहीं मिल रही है, मैम हमें विंडो सीट चाहिए, यार इतना नहीं फील करना है भाई मेरे, सिंपल सा फील करना है कि हम ट्रेन के अंदर हैं, ताकि आप फील कर पाओ यार, मजा आ गया, मतलब हद हो गई है। अरे ध्यान दो बच्चों, तुम नदी किनारे खड़े हुए हो, हमें क्या लग रहा है कि ये बोट जा रही है, क्या सबको यही लग रहा है कि ये बोट जा रही है? जल्दी बताओ, यस और नो, यस और नो। हम बेटा जी नदी किनारे खड़े हुए हैं, हमें क्या लग रहा है कि ये बोट जा रही है, जा रही है, जा रही है, जा रही है। वेरी गुड। अब बच्चों तुम सोचो बेटा, जरा तुम सोचो कि तुम बोट के ऊपर हो। अब जरा तुम ये सोचो कि तुम बोट के ऊपर हो, ठीक है बच्चों। जब हम नदी किनारे खड़े होकर के, बेटा देखो ये राम है और ये श्याम है, नहीं राम श्याम मत नाम रखो, इसका नाम रखो आ, गोलू और एक का नाम है मोलू, ठीक है, एक का नाम है गोलू और एक का नाम है मोलू। बच्चों जब हम नदी किनारे से खड़े होकर देख रहे हैं, हम क्या बोलेंगे कि यार गोलू मोलू तो चले गए, गोलू मोलू तो जा रहे हैं। अब जरा तुम सोचो कि हम ट्रेन, हम जो है इस नाव के ऊपर हैं, तो क्या अब हमें गोलू मोलू चलते हुए नजर आ रहे हैं? अरे बोलो हाँ कि ना। क्या अब हमें गोलू मोलू चलते हुए नजर आ रहे हैं? नहीं। जब हम बच्चों इस नाव के ऊपर बैठ गए तो हमारे लिए क्या है, ये रुके हुए हैं। अगर तुम गोलू से पूछो कि क्या मोलू चल रहा है, तो गोलू क्या कहेगा, अरे यार पिछले जो है चार घंटे से, पिछले चार घंटे से ये मेरे साथ, ये तो चल ही नहीं रहा। अगर तुम मोलू से पूछो कि क्या गोलू चल रहा है, ये क्या बोलेगा कि नहीं ये तो नहीं चल रहा है, पिछले चार घंटे से मेरे साथ है। पर नदी किनारे कोई व्यक्ति खड़ा हुआ है तो वो क्या बोलेगा, वो बोलेगा कि गोलू मोलू चल रहे हैं। यानी कि जब हम नदी किनारे हैं तो गोलू मोलू चलते हुए नजर आ रहे हैं, जब हम नाव के ऊपर हैं तो हमें गोलू मोलू रुके हुए हैं। कहने का बेटा मतलब क्या है? कहने का मतलब ये है कि कोई भी वस्तु गति कर रही है या नहीं कर रही है, ये इस बात पर निर्भर करता है कि आप वस्तु को कहाँ से ऑब्जर्व कर रहे हो। जब आप नाव के ऊपर हो बेटा, निर्देश तंत्र क्या है? नाव है। जब हम नदी किनारे खड़े हुए हैं बेटा, हमारे लिए बेटा निर्देश तंत्र क्या है? बच्चों ये पूरा पूरा नदी किनारा है। क्या यहाँ तक क्लियर हो गया? वेरी गुड, यहाँ तक क्लियर हो गया? जल्दी बताओ, अगर यहाँ तक क्लियर हो गया है तो जल्दी से एक बार फटाफट से थम्स अप कर दो, क्योंकि इसके बाद मैं आपको पढ़ाने वाली हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट। जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड। अगर समझ में आ गया है तो यार क्लास को लाइक भी करते जाओ। ये कौन लोग हैं जो लाइक नहीं करते हैं भाई, लाइक कर दो भैया। चलो आ जाओ, बहुत बढ़िया। तो बच्चों गति की जो एग्जैक्टली परिभाषा है वो क्या है बेटा? गति की एग्जैक्टली परिभाषा ये है कि वस्तु की स्थिति में परिवर्तन गति कहलाती है। नो डाउट कि वस्तु की स्थिति में परिवर्तन होगा, हम कहेंगे वस्तु गति कर रही है, गति कर रही है। मैं यहाँ पर खड़ी हूँ, ठीक है, मैं अगर यहाँ हो जाऊंगी तुम कहोगे कि हाँ मैम चलती, क्योंकि मैम की स्थिति में परिवर्तन हो गया। पर इसके साथ साथ बच्चों एक नई चीज इंक्लूड ये भी होती है कि जब कोई वस्तु अपने चारों ओर की वस्तुओं की अपेक्षा अपनी स्थिति बदलती है तो हम लोग कहते हैं कि वस्तु गति कर रही है। यानी कि बच्चों गति इस बात पर भी निर्भर करती है कि आप किसके सापेक्ष वस्तु को देख रहे हो, आप वस्तु को किधर से देख रहे हो। आ गया समझ में? वेरी गुड। यानी कि अगर हम लोग पृथ्वी से अगर हम लोग अंतरिक्ष में जाकर के देखेंगे तो हर व्यक्ति चल रहा है, हर पेड़ पौधा गति कर रहा है, हर घर गति कर रहा है। पर हम चूंकि बेटा कहाँ पर हैं, अर्थ के ऊपर हैं, तो बच्चों हम भी क्या कर रहे हैं, रोटेट कर रहे हैं। हम भी बेटा क्या कर रहे हैं बेटा, हम भी बच्चों गति कर रहे हैं। तो बेटा हम ये कह सकते हैं हमारे सापेक्ष पेड़ अपनी स्थिति में परिवर्तन नहीं कर रहा है, इसलिए बच्चों क्या है, पेड़ रुका हुआ है। तो यानी कि बच्चों हम क्या करेंगे, वस्तु को गति कर रही है कि नहीं कर रही है, ये हम ये इस बात पर भी निर्भर करेंगे कि हम उसको देख कहाँ से रहे हैं। वेरी गुड, आ जाओ, हाँ बिल्कुल आ जाओ। अब बच्चों यानी कि कहने का मतलब बच्चों बहुत ध्यान देना, यानी कि बच्चों जो गति का अवलोकन है वो किस बात पर निर्भर करेगा। पहली चीज बच्चों बहुत ध्यान सुनना, बहुत ध्यान सुनना, हाँ वेरी गुड। बच्चों कोई भी वस्तु गति कर रही है, कोई भी वस्तु मोशन में है या नहीं है, ये तीन फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। बेटा पहला फैक्टर क्या है? पहला फैक्टर है बच्चों, पहला फैक्टर है कि वस्तु जिसकी गति का अवलोकन करना हो। बच्चों पहली चीज क्या है, जिस वस्तु को हमें ऑब्जर्व करना है वो वस्तु होनी चाहिए। जैसे कि बच्चों लेट सपोज कि हम लोग ये पीछे क्या कर रहे थे बेटा, मान लो हम लोग गोलू की, मान लो गोलू की गति को ऑब्जर्व कर रहे हैं, ठीक है। तो बच्चों गोलू बेटा जी यहाँ पर क्या हो गया, हम लोग गोलू को ही ऑब्जर्व कर रहे हैं। पहली चीज बच्चों क्या हुआ, हम केवल गोलू के बारे में बात करेंगे। हम गोलू को देखकर ये नहीं कह सकते हैं कि पानी रुका हुआ है, हम गोलू को देखकर ये नहीं कह सकते हैं कि पक्षी रुका हुआ है। गोलू को केवल गोलू के बारे में ही बात कर सकते हैं। बात समझ में आ रही है बेटा? अवलोकन मतलब ही जिसके बारे में हम लोग जिसको बेटा जी हम लोग टेस्ट करने वाले हैं, जिसकी गति के बारे में बात करने वाले हैं। ठीक है, बहुत बढ़िया। तो बच्चों पहला बेटा जी क्या हो गया, जिस वस्तु की गति का अवलोकन करना है। बच्चों दूसरा हो गया टाइम। बेटा दूसरा क्या हो गया, बेटा दूसरा हो गया टाइम, यानी कि हम जो है ये देखेंगे कि वस्तु समय के साथ जो है परिवर्तन कर रही है कि नहीं कर रही है, समय के साथ वस्तु की स्थिति में परिवर्तन हो रहा है या नहीं हो रहा है। ठीक है, वेरी गुड बच्चों। बेटा तीसरा क्या है, निर्देश बिंदु। बेटा निर्देश बिंदु क्या होता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जिस तरह से बेटा निर्देश तंत्र बहुत इंपॉर्टेंट होता है, वैसे ही निर्देश बिंदु बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो बच्चों याद रखना कि गति के अवलोकन के लिए कोई भी वस्तु गति कर रही है या नहीं कर रही है, उसके बारे में बच्चों एग्जैक्ट जो है बताने के लिए हमें तीन चीजों का पता होना चाहिए। पहली चीज कि वस्तु जिसकी गति का अवलोकन करना है, जिसको हम लोग देख रहे हैं, जिसके बारे में बताने वाले हैं। दूसरी चीज टाइम। बेटा तीसरी चीज निर्देश बिंदु, जिसके सापेक्ष हम लोग वस्तु को देखेंगे। अब बच्चों हम लोग देखने वाले हैं कि आखिरकार निर्देश बिंदु क्या होता है। बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट है निर्देश बिंदु क्या है, क्योंकि बच्चों अपन लोग फिजिक्स में क्या करेंगे, जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो वहां पर बच्चे निर्देश बिंदु आपको क्वेश्चन में निर्देश बिंदु दिया रहेगा। बच्चों एग्जाम्पल से ही समझते हैं फिजिक्स। बच्चों physics is all about examples. बेटा ध्यान समझना, मैंने एक नई ड्रीम कार खरीदी, अभी मेरे पास कार नहीं है, ठीक है। और बच्चों मेरी कार में क्या हुआ बेटा, मैं अपनी कार को लेकर के जा रही थी, मेरी कार का पेट्रोल खत्म हो गया। ध्यान सुनना, मेरी कार का पेट्रोल खत्म हो गया। अरे सुन रहे हो कि नहीं सुन रहे हो? मेरी कार का पेट्रोल खत्म हो गया। मैंने क्या करा, मैंने क्या करा बच्चा, मैंने इस कार को जो है आम के पेड़ के पास रोक दिया। मैंने सोचा चलो ठीक है, चलो आम भी खा लिया जाए। वेरी गुड बच्चे, मैंने क्या किया, अपनी कार को आम के पेड़ के पास रोक दिया, ठीक है। अब अच्छा बच्चों मेरी बात को बहुत ध्यान सुनना, जब मैं, जब मैं दो घंटे बाद लौट कर आई, जब मैं दो घंटे बाद लौट कर आई तो मैंने क्या देखा, मैंने देखा कि मेरी कार, मेरी कार बरगद के पेड़ के नीचे खड़ी हुई है। मेरी कार बरगद के पेड़ के पीछे खड़ी हुई है। अरे बेटा बीच में पेट्रोल पंप नहीं था, तभी तो कार में पेट्रोल खत्म हुआ। अरे यार सच में पेट्रोल पंप नहीं, पेट्रोल पंप नहीं था इसलिए तो पेट्रोल खत्म हो गया। ऑब्वियस सी बात है ना यार, समझने वाली बात है, हैं? तुम लोग मतलब एग्जाम्पल बताने मत देना है, तुम्हारा, तुम्हारा ध्यान आम के पेड़ बरगद के पेड़ पे नहीं है, तुम्हारा ध्यान पेट्रोल पे है। पेट्रोल पंप था कि नहीं था?
हद हो गई है यार। सुनो तो पहले, पूरी बात सुनो, पूरी बात सुनो, पूरी बात सुनो। हाँ क्यों नहीं था? अरे यार भाई हद हो गई है भाई, सब अगली बार से मैं एग्जाम्पल ऐसे लेके ही नहीं आऊंगी, तुम तो परेशान कर लेते हो। देखो सिंपल सी बात सोचो, सिंपल सी बात समझो, मैं अपनी कार को लेके जा रही थी, गाड़ी का पेट्रोल खत्म हो गया यार, खत्म हो सकता है, कुछ भी हो गया, लीक हो गया है ना। अब हुआ क्या, मैंने अपनी गाड़ी आम के पेड़ के पास खड़ी करी। जब मैं दो घंटे बाद लौट के आई तो मेरी गाड़ी मुझे बरगद के पेड़ के पास मिली। अब ये बताओ कि मेरी गाड़ी ने गति करी या नहीं करी? मेरी गाड़ी ने गति करी या नहीं करी? गाड़ी ने गति करी, जल्दी बोलो यस और नो। हाँ बिल्कुल, मैं पेट्रोल लाने गई थी, देखने गई थी। Exactly, very good very good very good. अब तुमने ये कैसे बताया कि मेरी गाड़ी ने गति करी या नहीं करी? कैसे बताया? तुमने बोला, अब तुम लोग क्या बोलोगे? तुम लोग बोलो कि मैम आपने तो अपनी गाड़ी आम के पेड़ के पास खड़ी करी थी। यानी कि बच्चों तो पहली चीज मैंने क्या बताया था, गति के लिए तीन चीजों का होना जरूरी है। पहला वस्तु, तो बच्चों हम किसकी बेटा गति के बारे में बात कर रहे हैं? कार के बारे में बात कर रहे हैं, है ना। इतनी महंगी कार है बच्चों, हम पहले कार, हम कार की गति के बारे में बात कर रहे हैं। दूसरी चीज बच्चों क्या हुई बेटा, दूसरी चीज टाइम। तो जब मैं दो घंटे बाद लौटी तो बेटा टाइम क्या हुआ, टाइम बेटा दो घंटे बाद में आई हूं ना, तो बच्चों टाइम इंक्लूड करना है। तीसरी चीज निर्देश बिंदु। बच्चों निर्देश बिंदु मैंने किसको माना था, आम को माना था। यानी कि बच्चों हम क्या कहेंगे, हमारी कार ने गति करी। ऑब्वियस सी बात है, किसी ने चला के खड़ी कर दी होगी, है ना। तो बच्चों कहने का मतलब ये है, कहने का मतलब ये है कि निर्देश बिंदु वो बिंदु है जिसके सापेक्ष हम देखते हैं कि वस्तु ने चला है कि नहीं चला है, ठीक है। जैसे बच्चों बहुत ध्यान सुनना, बहुत बच्चों ध्यान से देखना, मुझे ऑब्जर्व करो, मुझे ऑब्जर्व करो, मुझे ऑब्जर्व करो, अरे मुझे देखो, मुझे, ठीक है, मुझे देखना, मुझे देखना। बच्चों अभी आपको एक, एक बार में समझ में आ जाएगा बिल्कुल। मैम भूत था कि वही ले गया होगा। बेटा देखो ये नहीं पता है कौन ले गया, बट मुझे इतना पता चल गया कि मेरी कार ने कुछ तो गति करी, मतलब मेरी कार ने मोशन तो किया है। हो सकता है टार्जन लेके आया हो, मुझे नहीं पता, हो सकता है टार्जन लेके चला गया हो, I don't know. चलो अब ये बताओ कि क्या मैंने गति करी? मैंने कहा था कि मुझे, मुझे ऑब्जर्व करो, मुझे ऑब्जर्व करो, मैंने गति करी, मैंने गति करी, मैंने गति करी? अरे यार तुम लोग सही से समझ ही नहीं, तुम्हारा तुम तुम लोग मजे में हो, मौज में हो तुम लोग, हैं? तुम्हारा पूरा ध्यान जो है इस चीज पे है कि यहाँ चोर, पेट्रोल, गाड़ी, हद हो गई भाई। वेरी गुड। तो बच्चों तुमने कैसे जाना कि मैंने गति करी? तो आप कहोगे मैम अभी थोड़ी देर पहले आप ऐसे यहाँ पर खड़े हुए थे, चूंकि अब आप वहां पर नहीं हो, यानी बच्चों मैंने क्या करा, इसके सापेक्ष अपनी स्थिति में परिवर्तन किया। बच्चों तुम्हारे लिए क्या हुआ, निर्देश बिंदु ये हुआ। बच्चों निर्देश बिंदु को ही मूल बिंदु कहते हैं। तो सिंपल सा कहने का बच्चों मतलब क्या है, निर्देश बिंदु वह बिंदु होता है जिसके सापेक्ष बच्चों हम ये डिसाइड करते हैं कि वस्तु ने अपनी स्थिति में परिवर्तन किया या नहीं किया। अगर किसी वस्तु के सापेक्ष हमारी वस्तु ने स्थिति में परिवर्तन कर लिया तो वस्तु गति में है। अगर मान लो मैं यहाँ पर ही खड़ी हूँ, है ना, अब तुम लोग देख रहे हो, तुम सबका ध्यान यहाँ पर होगा कि यार मैम अगर इसके सामने खड़ी रहेंगे तो गति नहीं कर रही है, अगर यहाँ से हली हटी, अगर यहाँ से हिली डुली तो मतलब कि क्या हुआ कि यहाँ पर जो है मैम ने गति करी। समझ में आ गया? समझ में आ गया? जल्दी बताओ यस और नो। पक्का आ गया समझ में? चलो बच्चों अब हम जानने वाले हैं गति के प्रकार, ठीक है। तो बच्चों कहने का मतलब क्या है, हाँ वेरी गुड बच्चों, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छे, शाबाश। यहां तक क्लियर हो गया? पक्का डाउट है? कोई डाउट तो नहीं है मतलब? वेरी गुड, बहुत ही अच्छे, बहुत ही बढ़िया। हाँ डेफिनेशन याद हो गया, बहुत ही अच्छे। अब बच्चों यहां से लोग शुरू करने वाले हैं कि मोशन के प्रकार कितने हैं, ठीक है। बच्चों एक बात बताओ, हमारी ट्रेन कैसे चल रही है? हमारी ट्रेन कैसे चल रही है बच्चों? तो अगर आप ध्यान से देखो तो जो हमारी ट्रेन है बेटा वो एक ही एक्सिस पर चल रही है, एक ही दिशा के सापेक्ष चल रही है, एक ही दिशा में चल रही है। तो बच्चों हम क्या बोलेंगे कि जो हमारी ट्रेन की गति है बेटा वो कैसी गति है? एक विमीय गति है, वन डायमेंशनल मोशन है बेटा। कैसा मोशन है? वन डायमेंशनल मोशन है, वन डायमेंशनल मोशन। बच्चों हमारे पास तीन एक्सिस हैं, X axis, Y axis, Z axis. तो बच्चों हम देखो ना एक्स एक्सिस के सापेक्ष चल रहे हैं, तो जब हम किसी, वेरी गुड बेटा, वन डी मोशन, हम लोग साइकिल से जाते हैं, हम लोग पैदल चल रहे होते हैं, कैसा मोशन है बच्चों? वन डी मोशन है। तो जब हम बेटा जी क्या कर रहे हैं, एक ही आयाम में चल रहे हैं, यानी बच्चों एक ही आयाम का मतलब क्या है, एक ही डायमेंशन में चल रहे हैं, एक ही विमा में चल रहे हैं, एक ही एक्सिस पर चल रहे हैं, तो हम क्या बोलेंगे? One dimensional motion. Very good. अभी नहीं, सरल रेखा नहीं, सरल रेखा नहीं, नहीं समान गति नहीं बोल सकते हैं भाई, समान गति नहीं बोल सकते हैं। बहुत ही बढ़िया, हाँ बहुत ही अच्छे। तो बच्चों देखो, अच्छा एक चीज और बच्चों, आपसे मेरा एक क्वेश्चन है, आपसे मेरा एक क्वेश्चन है, बहुत ध्यान देना बच्चों, बहुत ध्यान देना, मैं कुछ गिराती हूँ, ठीक है, बहुत ध्यान देना बच्चों।
हाँ लेट सपोज़ ये पानी की बॉटल, ध्यान दो ध्यान दो ध्यान दो ध्यान दो, ध्यान देना ध्यान देना, ध्यान दो, और आपको कुछ बताना है। मैं बॉटल को गिराने वाली हूँ, बात को ध्यान सुनना। बॉटल ने कौन सी गति करी, वन डायमेंशनल मोशन या फिर जो है टू डायमेंशनल मोशन? जल्दी, अरे लीनियर छोड़ो अभी, ये सरल रेखीय छोड़ो, पहले तुम ये बताओ वन डायमेंशनल मोशन था या टू डायमेंशनल मोशन था? टू डी, सोच के बताओ, सोच के सोच के, वन डायमेंशन या फिर टू डायमेंशन? वेरी गुड बेटा, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। बच्चे ध्यान दो, ध्यान दो, ध्यान दो। एक बेटा हमारे पास एक्सिस ये है, एक्स एक्सिस, ठीक है बच्चे, एक हमारे पास एक्सिस ये है, वाई एक्सिस। तो देखो कहने का मतलब ये है कि जब कोई वस्तु किसी एक ही एक्सिस के अलोंग गति करती है तो उसे बोलते हैं वन डायमेंशन मोशन, ठीक है। अगर आप बच्चों ध्यान से देखो तो मैंने जो है ना बॉटल को केवल सीधा गिराया है, हमारी बॉटल ने बेटा, हमारी बॉटल बिल्कुल सीधे गिरी है। तो कहने का मतलब क्या है बेटा, हमारी बॉटल ने भी वन डायमेंशनल मोशन ही किया है, एक विमीय गति ही करी है, एक ही विमा में तो उसने गति करी है, वो इधर उधर नहीं गई है, वो बिल्कुल सीधे गई है, वाई एक्सिस पे उसने गति करी है, only and only Y axis. हम लोग क्या बोलेंगे, एक विमीय गति है। वेरी गुड। तो बच्चों एक सीधी रेखा या एक पथ पर चलने वाले कण को एक आयामी गति से गुजरना कहा जाता है या एक विमीय गति कहते हैं। जैसे सीधी रेखा में ट्रेन की गति, गुरुत्वाकर्षण के तहत मुक्त रूप से गिरने वाली वस्तु। बेटा मतलब यहाँ पर बात हो रही है फ्री फॉल की। अगर कोई भी सिक्के को तुम ऊपर से नीचे छोड़ दो, कोई वस्तु ऊपर से नीचे आ रही है, वो बेटा कैसी, हाँ बेटा कैसी गति कर रही है, वन डायमेंशनल मोशन है। वेरी गुड बच्चों जरा ध्यान दो, जरा इस लड़के को ध्यान दो, लड़के को मत देखो, मतलब पानी को देखो, ठीक है बच्चों। ये पानी बेटा देखो, ये बेसिकली जो है पौधों को पानी दे रहा है, ठीक है। अरे ध्यान दो यार, ध्यान दो बच्चों, जरा इस पाइप को ध्यान दो, जो ये पानी है जरा इसके मोशन को ध्यान दो। ये कैसा मोशन है, पानी ऐसे निकल रहा है, ऐसे पानी ऐसे निकल रहा है, हाँ पानी ऐसे निकल रहा है बेटा। पृथ्वीराज, यस मैम मैं तो कुछ और ही समझ ली थी। बेटा कुछ और मत समझो, जो हम समझा रहे हैं कि वो समझो, बहुत गंदा दिमाग है यार तुम लोगों का है। अब छोटे छोटे से हो, दिमाग हो कितना कितना खुराफाती दिमाग है, तुम्हें हाथ में पाइप नहीं दिख रहा है, बहुत गंदे, कितने कितने गंदे हो यार तुम लोग। हम्म वेरी गुड।
बच्चों अब देखो, अगर तुम ध्यान से बेटा देखो, देखो ध्यान से देखो बच्चों, तो बेटा पानी की बच्चों क्या है, दो एक्सेस में बच्चों गति है। बेटा पानी बेटा जो है दो एक्सेस में गति कर रहा है बच्चों। पानी जो बेटा हमारा दो एक्सेस, देखो बच्चों ध्यान से देखो, तो बेटा ये एक्स एक्सेस में ही बच्चों चल रहा है। और देखो चूंकि बच्चों ये ऊपर जा रहा है, चूंकि बच्चों ये ऊपर जा रहा है तो हम क्या बोल रहे हैं, वाई एक्सिस में भी चल रहा है। तो बच्चों हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे यहाँ पर टू डायमेंशनल सर्कुलर मोशन छोड़ो यार, यहाँ पर डायमेंशन की बात हो रही है, टू डी मोशन की बात हो रही है। जैसे अगर तुम बेटा ध्यान से देख पा रहे हो तो देखो जो ये बेटा बाइक सवार है, ये किस बेटा देखो ध्यान से देखो तो बेटा ये एक्स एक्सिस में भी गति कर रहा है और बच्चों ये वाई एक्सिस में भी गति कर रहा है। तुम बच्चों जब बॉल को ऐसे फेंकते हो ना बेटा, तो हम बॉल को ऐसे फेंकते हैं बेटा, कैसा मोशन है, कैसा बच्चों मोशन है, टू डी मोशन है। एक्स एक्सिस में भी गति है, वाई एक्सिस में भी गति है। वेरी गुड बेटा, two D motion, very good. अब जरा बच्चों पतंग पर ध्यान दो, पतंग पर ध्यान दो बच्चों, पतंग को उड़ते हुए देखो। वेरी गुड बेटा, पतंग को उड़ते हुए देखो और बताओ ये कौन सा मोशन है। हाँ बच्चों हमारे पास क्लास इलेवेंथ में दो तरह की बेटा जी हम लोग दो गतियां पढ़ेंगे, वन डी मोशन ही पढ़ेंगे बेटा, टू डी मोशन ही पढ़ेंगे, है ना, वन डी मोशन भी टू डी मोशन भी। बच्चों अभी आपके पास एक चैप्टर है समतल में गति। बेटा समतल में गति में हम लोग यही देख रहे होंगे, जैसे किसी हम बॉल को फेंकते हैं, कोई हवाई जहाज से मान लो कोई चीज गिराएं, है ना, तो बेटा जी वो कैसा गति करेगा, है ना। वेरी गुड, टू डी नहीं है बेटा, ये थ्री डी है, ये थ्री डी है, है ना। आकाश में उड़ता हुआ पक्षी, उड़ता हुआ पक्षी, बच्चों ये किसी भी एक्सेस में जा रहे हैं बेटा, ये किसी भी एक्सेस में गति कर सकते हैं, किसी भी एक्सेस में बेटा जा रहे हैं। क्या बोलेंगे, थ्री डी मोशन है, थ्री डी मोशन नहीं बेटा, ये थ्री डी मोशन है, एक्स एक्सिस में भी, वाई में भी, जेड में भी बच्चों ये, हाँ बिल्कुल बच्चों देखो ये तीनों, तीनों जो है हम कह सकते हैं बेटा विमान गति कर रहे हैं, ये, ये कभी ऐसे उड़ रहा है, कभी ऐसे उड़ रहा है, कभी ऐसे, कभी ऊपर कभी नीचे, है ना। तो हम क्या बोलेंगे बच्चों, ये थ्री डी मोशन है। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। अब बच्चों ये तो हो गई, ये हम लोग अभी आगे डिटेल में पढ़ेंगे समतल में गति में कि वन डी मोशन क्या है, टू डी मोशन क्या है, थ्री डी मोशन क्या है। और बेसिकली थ्री डी अपने कोर्स में नहीं है, बट टू डी को अपने को डिटेल में पढ़ना है। अब बेटा यहाँ पर देखते हैं कि नॉर्मल जो हमारी बेटा नॉर्मल जो हमारी गतियां हैं उनके कितने प्रकार हैं। तो पहला है सरल रेखीय गति। तो बच्चों सरल रेखीय गति क्या होती है, जब भी कोई वस्तु किसी सीधी रेखा पे गति कर रहा होता है, किसी सीधे पथ पर दिशा, पथ पर गति कर रहा होता है, तो बेटा उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं बेटा सरल रेखीय गति। यानी कि जब कोई वस्तु किसी सरल रेखा में चल रहा होगा, सीधी रेखा में चल रहा होगा। वेरी गुड, सबको समझ में आ रहा है ना, ये बातें समझ में आ रही है। जैसे बच्चों दौड़ता हुआ लड़का जो है बेटा जी, सड़क पर जाती हुई हमारी मोटरसाइकिल, ट्रेन बेटा जो गति कर रही है, वो सब क्या है बेटा, ये सब बच्चों हैं हमारे वन जो है बेसिकली हम कह सकते हैं सरल रेखीय गति है ना, लीनियर मोशन है बच्चों।
अब आ जाओ, वृत्तीय गति क्या होती है? तो बेटा जब जो है कोई वस्तु वृत्ताकार मार्ग पर गति करती, बहुत ध्यान सुनना बच्चों, अगर सीधे रेखा में गति करेगी तो सरल रेखीय गति। बच्चों अगर वृत्ताकार मार्ग पर गति कर रही है, बच्चों जैसे मान लो मान लो पार्क है हमारा, ठीक है बेटा, पार्क कैसे होते हैं? पार्क बेटा जी गोल गोल होते हैं, ऐसे गोल गोल। तो बेटा हम कहाँ पर चल रहे होते हैं? हम यहाँ पर तो चल रहे होते हैं ना, यहाँ पर तो चल रहे होते हैं ना, तो हम क्या बोलेंगे? ये वृत्ताकार गति है, वृत्ताकार गति है। जैसे बच्चों घूर्णन गति नहीं, नहीं घूर्णन नहीं, जैसे बेटा आप ध्यान से बच्चों देखो तो बेटा देखो जो हमारी घड़ी की जो सुई है बेटा कैसे चल रही है, वृत्ताकार मार्ग में चल रही है, तो हम क्या बोलेंगे? ये वृत्तीय गति है। कैसी बेटा गति है? वृत्तीय गति है। तो यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि जब कोई वस्तु किसी निश्चित बिंदु के चारों ओर एक निश्चित दूरी पर वृत्ताकार मार्ग पर घूमती है तो उसे हम बोलते हैं वृत्तीय गति। सूर्य के चारों ओर पृथ्वी गति, पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा गति, घड़ी की सुइयों गति, कोल्हू चलाते हुए बैल की गति। वेरी गुड। हाँ मैम घूर्णन क्यों बताती हूँ अभी, देखो बच्चे घूर्णन गति क्या होती है? अपने अक्ष पर ही घूमते घूमते आगे बढ़ना। कभी तुम लोग बच्चों खाली सिलेंडर को कभी लेके गए हो? तो खाली सिलेंडर को हम लोग क्या करते हैं, ऐसे सड़क पर लिटा दिया तो क्या कर रहा है, अपने अक्ष पर घूमते घूमते आगे बढ़ रहा है, अपने अक्ष पर घूमते घूमते आगे। जैसे मान लो बच्चों फुटबॉल की गति है, तो जरा ध्यान से देखो यहाँ पे लिखा हुआ है कि अपनी धुरी या अक्ष के चारों ओर घूमते हुए जो गति होती है बेटा उसे हम क्या कहते हैं बेटा, घूर्णन गति कहते हैं। जैसे कुम्हार के चाक की गति है ना, कुम्हार के चाक की गति, वो अपने ही अक्ष पर बच्चों क्या कर रहा होता है, ऐसे घूम रहा होता है। फिर कह रहे हैं घूमती हुई फिरकी, घिरने की गति आदि क्या है, घूर्णन गति है। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। आ जाओ बच्चों, आवर्ती गति क्या होती है? तो जब कोई गति करती हुई वस्तु एक निश्चित समय के बाद अपनी गति को दोहराती है, जैसे बच्चों हमें पता है कि जो है 60 जो है सेकंड के बाद जो मिनट वाली सुई है वो वापस से यहीं से गुजरेगी, 60 बेटा सेकंड के बाद वापस से गुजरेगी, फिर से गुजरेगी, तो हम क्या बोलेंगे बेटा, ये है आवर्ती गति। यानी कि बच्चों कहने का मतलब क्या है कि जब कोई वस्तु अपनी गति को रिपीट करती है निश्चित समय के बाद, उसे क्या कहेंगे, आवर्ती गति कहेंगे। हाँ बेटा बिल्कुल सही कहा, अर्थ भी घूर्णन गति एग्जाम्पल हम कह सकते हैं, अपने अक्ष पर घूमते घूमते आगे बढ़ रही है बेटा, वो सर्कुलर मोशन भी कर रही है, घूर्णन गति भी कर रही है। बात समझ में आ गई, बहुत ही बढ़िया। आ जाओ, वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। अब जरा बेटा ध्यान से सुनना, अब आपको देखना है कंपन गति क्या होती है, दोलन गति क्या होती है? बेटा दोलन गति वो गति होती है कि जब कोई वस्तु मध्य में रह के फिर गति कर रही है ना बेटा, मध्य से मान लो तुमने देखा होगा घड़ी का पेंडुलम, वो बेटा बीच में देखो मान लो ऐसे है ना बेटा, वो पहले यहाँ जाएगा फिर यहाँ आएगा फिर यहाँ जाएगा फिर यहाँ आएगा, यानी हम कह सकते हैं मध्य में रहते हुए बेटा क्या कर रहा होगा, गति कर रहा होगा। इसे हम क्या कहेंगे बेटा, इसे हम कहते हैं दोलन गति या फिर कंपन गति। क्या सबको समझ में आ गया बच्चों? फटाफट से बता दो कि इसका आंसर क्या होगा कि इनमें से कौन सी एक विमीय गति है, इनमें से कौन सी एक विमीय गति है, जल्दी बताओ बच्चे, एक विमीय गति कौन सी है? बेटा पोल नहीं करेंगे बच्चा, क्योंकि दो ही क्वेश्चन है, ज्यादा पढ़ा ही नहीं है ना बेटा। इस फ्राइडे को मैं टेस्ट ले लूंगी आपका, इस फ्राइडे को हम सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन प्रैक्टिस करने वाले हैं, सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। बट आप क्वेश्चन प्रैक्टिस भी तो तब कर पाओगे ना जब आपको आता होगा। वेरी गुड बच्चे, बहुत ही बढ़िया, शाबाश, बिल्कुल सही कहा बच्चों। एक विमीय बेटा गति का मतलब क्या है, जब कोई भी वस्तु सिर्फ और सिर्फ एक ही आयाम में चल रही हो, केवल एक्स एक्सिस में चल रही हो, केवल वाई एक्सिस में चल रही हो, तो बेटा हम उसे क्या कहेंगे, एक विमीय गति कहेंगे। ध्यान से देखो, पृथ्वी पर उतरते हुए हवाई जहाज की गति, बेटा हवाई जहाज ऐसे लैंड हो रहा है, एक्स एक्सिस के अलोंग भी गति कर रहा है, वाई में भी गति कर रहा है, नहीं होगा। सूर्य के चारों ओर घूमते हुए बेटा पृथ्वी गति नहीं बची, यह भी नहीं होगा। आगे आ जाओ, चलते हुए ट्रेन के पहियों, बेटा, बेटा पहियों गति की बात हो रही है, ऐसे बेटा पहिए बेटा जो गति करे बच्चे, ये भी एक विमीय गति नहीं है। एक विमीय बेटा गति कौन सी है, रेलगाड़ी जो है बेटा दौड़ रही है कहां पर, पटरी पर। बहुत ही बढ़िया, very good, option number D. बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन, दूरी का मूल मात्रक क्या है? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, क्लास नाइन्थ में सबने पढ़ा हुआ है, सिर्फ और सिर्फ बच्चे इसलिए मैं क्वेश्चन को लेके आई हूँ। जल्दी बताओ बच्चे। Very good Shreya, very good Roman, Saini, Shikha, Goldy, Sameer Hacker, very good बच्चे, वेरी गुड श्याम, बहुत ही बढ़िया, जैनब, खुशी, बहुत ही अच्छे, बिल्कुल सही कहा बच्चों, बहुत ही आसान क्वेश्चन, टाइम नहीं लगाएंगे। हमें पता है कि दूरी का मूल मात्रक होता है metre. Very nice, very good बच्चे। आगे बढ़ेंगे, सरल रेखीय गति का उदाहरण कौन सा? जरा इनमें से देखो बच्चों, यहाँ पर भी आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं और आपको बताना है कि सरल रेखीय गति का उदाहरण कौन सा है। सरल लोलक की गति, सड़क पर कार की गति, सूर्य के चारों ओर पृथ्वी गति, या फिर इनमें से कोई नहीं। Very good Yadav ji, very good बेटा सोनी, बहुत ही बढ़िया रोमन, अनुज, सुंदरम, वेरी गुड बेटा, वेरी नाइस, बहुत ही बढ़िया बेटा। सड़क पर कार की गति कैसे चल रही है, सरल रेखा पर चल रही है। वेरी गुड बच्चों, बहुत ही बढ़िया। स्टार्ट करते हैं बच्चों, स्टार्ट करते हैं।
हमने बच्चों कल की क्लास में ये देखा था कि अगर तुम्हें किसी भी वस्तु को बताना है कि वो गति में है या फिर रुकी हुई है, तो बच्चों हमें ये भी देखना होगा कि हम वस्तु को ऑब्जर्व कहाँ से कर रहे हैं ना, वस्तु को देख कहाँ से रहे हैं। यानी कि बच्चों फ्रेम ऑफ रेफरेंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हो सकता है किसी एक पर्सन के लिए, किसी एक व्यक्ति के लिए वस्तु गति में हो, वहीं पर ही उसी टाइम पर, सेम टाइम पर बेटा जी किसी दूसरे पर्सन के लिए वो वस्तु हो सकता है विरामावस्था में हो, रुकी हुई हो। पर बेटा जी वस्तु की गति या जो हम कह सकते हैं जो विराम अवस्था है उसका निर्धारण सिर्फ और सिर्फ बेटा फ्रेम ऑफ रेफरेंस से ही कर सकते हैं। ट्रेन के बाहर अगर बेटा खड़े होके देखेंगे तो ट्रेन के अंदर के पैसेंजर चलते हुए दिखाई देंगे। अगर ट्रेन के अंदर बैठे हुए होंगे तो बच्चों ट्रेन के अंदर के लोग रुके हुए दिखाई दे रहे होंगे, जितने भी घर हैं वो चलते हुए दिखाई दे रहे होंगे। वेरी गुड बच्चे, वेरी गुड। इसके बाद बच्चों हमने ये देख लिया था कि अगर हमें ये बताना है, अगर हमें ये बताना है कि वस्तु गति कर रही है, बहुत ही अच्छे बेटा, वस्तु गति कर रही है बच्चे, वस्तु की बेटा गति अगर हो रही है तो हमें हमें तीन बातें पता होनी चाहिए। पहली बात क्या है, हमें वो वो वस्तु पता होनी चाहिए जिसकी गति को हम लोग अवलोकन करना चाहते हैं, जिसकी गति को हम लोग देखना चाहते हैं। अगर लास्ट क्लास बेटा देखी हो तो मैंने बताया था कि हम लोग बच्चों कार को हम लोग गति देख, कि भाई कार की गति देख रहे थे ना, याद करो मेरी गाड़ी जो है जंगल में गई थी, वहां पेट्रोल खत्म हो गया था, गाड़ी को हम खड़ा करे थे आम के पेड़ के पास, लेकिन जब लौट के आए थे तो इमली के पेड़ के पास पहुंच गई थी। तो हम क्या बोले थे कि भैया जो है हमारी गाड़ी तो चली है, कौना ना कौना आया है, गाड़ी को लेके गया है, है ना। लेकिन हम कैसे बताए थे, काहे कि भैया हम तो ऑब्जर्व कर रहे थे अपनी गाड़ी को। तो पहली चीज तो ये कि हमारी वस्तु कौन है जिसको हम लोग अवलोकन कर रहे हैं, हमारी कार थी। दूसरी चीज बच्चों टाइम, तो याद करो बेटा तीन घंटे बाद हम धूप में धक्के खाते हुए आए थे ना। अच्छा बरगद का पेड़ था, अरे कोई बात नहीं यार, कोई बात नहीं। अरे वाह, ये ये सारे बच्चे वही बच्चे जिन्होंने लास्ट क्लास देखी, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, ओहो बहुत बढ़िया, वेरी गुड। तो बच्चों समय तो आपको याद है कि हम तीन घंटे बाद आए थे, लेकिन पेट्रोल कहीं नहीं मिला था। इसके बाद बच्चों क्या था, निर्देश बिंदु। निर्देश बिंदु के रूप में एक और वस्तु जिसके सापेक्ष हम लोग देख रहे हैं कि वस्तु अपनी स्थिति परिवर्तित कर रही है या नहीं कर रही है। बेटा निर्देश बिंदु कौन था, जल्दी बताओ। हाँ बेटा निर्देश बिंदु कौन था, जल्दी बताओ, जल्दी। निर्देश बिंदु कौन था, कौन लिए थे? वेरी गुड बेटा, बिल्कुल सही कहा। निर्देश बिंदु हमने आम का पेड़ लिया था, क्योंकि भैया हमने अपनी गाड़ी आम के पेड़ के बगल में तो खड़ी करी थी ना यार। बहुत बढ़िया, शाबाश। चलो आगे बढ़ेंगे बच्चों, स्टार्ट करते हैं दूरी को, स्टार्ट करते हैं दूरी को, बहुत बढ़िया समझेंगे। अच्छा तुम लोग ये तो कहीं ना कहीं देखे होगे, कभी ना कभी गूगल मैप अगर ऑन करे होगे तो वो कुछ ऐसा दिखा रहा होता, वहीं से हम चेप के ले आए हैं, ठीक है, वहीं से उठा के ले आए हैं। अच्छा अच्छा बच्चों, अगर मान लो तुमसे पूछूं कि यार तुम्हारे स्कूल के पास कहूँ ना मोमोज की दुकान है क्या, तो तुम क्या बताओगे? बताओ, सोच समझ के इसको फील करो, फील करो। बच्चों मैंने क्या बोला, physics is all about feeling यार, ये नहीं कि उठा शुरू हो गए पेन से लिखना शुरू हो गए ना। मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो बच्चे, अगर मैं आपसे पूछूं कि यार तुम्हारे स्कूल के आसपास कहीं मोमोज की दुकान है तो तुम क्या बोलोगे? हाँ मैम है, हाँ मैम है, नहीं है मैम। अरे बेटा भेलपूरी दुकान होगी, कुछ ना कुछ तो होगा ना यार, जंगल में थोड़ी स्कूल होगा, हैं, स्कूल के बगल में ही है। अच्छा अगर बच्चों मान लो कि तुम्हें मुझे प्रॉपर यार प्रॉपर आंसर दो, प्रॉपर आंसर दो, हाँ, तो आप क्या कहोगे कि मैम हमारे स्कूल से, मेरे स्कूल से एक किलोमीटर दूरी पर मोमोज की दुकान है, है ना? सही बात है कि नहीं है? वेरी गुड बेटा। तो मैं क्या कहूँ कि मैडम जी हमारा जो स्कूल है, स्कूल से, स्कूल से जो मोमोज की दुकान है वो एक किलोमीटर दूरी पर है, ठीक। अगर हम तुमसे पूछे कि मान लो बच्चों, अगर लेट सपोज कि मान लो हम जो है, जैसे कि मान लो मैं कानपुर में रहती हूँ, ठीक है, अब मान लो तुम कानपुर सेंट्रल आ गए बच्चों, हमारे जो कानपुर में जो स्टेशन है वो कानपुर सेंट्रल उसका नाम है। अब मान लो तुम आ गए, अब वहां तुम खड़े हमको फोन लगा रहे हो कि मैडम आपका घर कितनी दूर है कानपुर सेंट्रल से, ठीक है, तो हम क्या बताएंगे? मैं कहूंगी यार कि दो किलोमीटर दूर है, पांच किलोमीटर दूर है, है ना। मैं इतना ही बताऊंगी, मैं इतना ही बताऊंगी कि यार जो है मेरे घर से, मेरे घर से और जो जो स्टेशन है उसकी दूरी वैसे है तो पंद्रह किलोमीटर, पंद्रह बीस किलोमीटर होगा, मान लो पंद्रह किलोमीटर है, ठीक है। बहुत ध्यान सुनना, बहुत ध्यान सुनना, बहुत ध्यान सुनना बच्चों। अब जरा तुम ध्यान से देखो, अगर मैंने बोला है कि घर से स्टेशन की दूरी पंद्रह किलोमीटर है, तो बेटा इसका मतलब क्या है कि जब तुम स्टेशन से चल करके मेरे घर तक आ रहे होगे, बहुत ध्यान सुनना बेटा जी, जब तुम लोग स्टेशन से चल करके मेरे घर तक आ रहे होगे तो जिस रोड से तुम लोग आओगे बेटा उस पूरे रोड की जो लंबाई होगी वो क्या होगी बेटा, पंद्रह किलोमीटर होगी। जो रास्ता होगा उस रास्ते की लंबाई ना होगी पंद्रह किलोमीटर, समझ रहे हो? बहुत बढ़िया, वेरी गुड बच्चों। उसी प्रकार से जब मैंने बोला कि तुम्हारे स्कूल के पास मोमोज की दुकान है, तो बेटा तुमने बोला कि मैम मोमोज की दुकान एक किलोमीटर दूर है। कहने का मतलब क्या है कि जब हम लोग तुम्हारे स्कूल से मोमोज खाने जाएंगे तो एक किलोमीटर अपने को चलना पड़ेगा। तो बच्चों दूरी क्या है? दूरी और कुछ नहीं बल्कि किन्हीं दो बिंदुओं के बीच का जो रास्ता है उस रास्ते की लंबाई। वेरी गुड, वेरी गुड बच्चों, डिस्टेंस समझ में आ गया, डिस्टेंस समझ में आ गया, पक्का समझ में आ गया, पक्का समझ में आ गया। अब अगर मैं बोल रही हूं, देखो हमेशा दो बिंदुओं के बीच में ही होगा, हमेशा दो बिंदुओं के बीच में, ठीक है, हम लोग उल्लू नहीं बना सकते कि मान लो तुमने बोला कि मैम स्कूल से मेरा घर जो है पांच किलोमीटर है, ठीक है, अब जब हम चल के आ रहे हैं, जब हम चल के आ रहे हैं तो पता लग रहा है कि भैया पंद्रह किलोमीटर चल के आना पड़ रहा है, है ना। तो ऐसा नहीं होगा, ऑब्वियस सी बात है। तो बच्चों कहने का मतलब क्या है कि भाई कहने का मतलब सिर्फ और सिर्फ इतना है कि दूरी और कुछ नहीं बल्कि किन्हीं दो बिंदुओं के बीच का जो रास्ता है उस रास्ते की लंबाई। Very good, very good, very good. अब बच्चों देखो दूरी, यहीं पर मैं तुम्हें डिस्प्लेसमेंट समझा देती हूँ, फिर बच्चों हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट देखेंगे कि आखिरकार दूरी और विस्थापन में अंतर क्या है, what is the difference between distance and displacement. हाँ अच्छा बच्चों मेरी बात को बहुत ध्यान सुनना, बहुत ध्यान से सुनना। मैं अब जो एग्जाम्पल लेने वाली हूँ बच्चों वो बहुत ही ज्यादा, अ, मैं कह सकती हूँ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है और इस एक एग्जाम्पल से तुम्हें समझ में आ जाएगा, ठीक है। वेरी गुड। हाँ मैम बीच में रुक गए तो तीन बिंदु हो जाएंगे, तीन बिंदु कभी हो ही नहीं सकते। तीन मान लो अगर तुम, तुम्हारा मान लो मूड बदल गया, रास्ते मान लो समोसे की दुकान पड़ गई, तो अब तुम ये नहीं कह सकते हो कि मैडम जी मोमोज की दुकान एक किलोमीटर दूर है, है ना, ऐसा तुम नहीं कह सकते हो। फिर क्या होगा कि स्कूल से समोसे की दुकान तक की दूरी, हमेशा दो बिंदुओं के बीच का जो रास्ता होगा उसी की लंबाई होगी। बच्चों बहुत ध्यान सुनना। अच्छा लेट सपोज बच्चों कि यार तुम हो बिगड़ैल बच्चे, ठीक है, जिसका पढ़ने में नहीं लगता है मन, जिनको पढ़ने में भी क्या चाहिए, रिश्वत चाहिए। पहले हमको मम्मी हमको पहले जो है आइसक्रीम दोगी, दस रुपए दोगी हम तभी जाएंगे, पापा से पापा पहले रास्ते में बर्गर खिलाओगे हम तभी जाएंगे। ऐसा बिल्कुल मेरा भाई है, सेम ऐसे ही करता था। जिस दिन वो स्कूल जाता था उस दिन पापा मम्मी से दक्षिणा लेता था, हम स्कूल तभी जाएंगे जब मम्मी हमको पांच रुपए देंगे और पापा हमको रास्ते में बर्गर खिलाएंगे, या फिर मान लो समोसा खिलाएंगे। बहुत चटोरा है, एक नंबर का चटोरा इंसान है, है ना। अब जरा बच्चों ध्यान सुनना, बहुत ध्यान सुनना कि यार बच्चों मान लो, मान लो तुम्हें स्कूल से घर जाना है। अच्छा स्कूल से घर नहीं, स्कूल से घर तो तुम दौड़ के पहुंच जाओगे, घर से स्कूल, घर से स्कूल जाने में ना मौत आती है, हैं? घर से स्कूल जाने में तो कहीं भैया रिश्वत चाहिए होती है। वेरी गुड, आ जाओ। तो बच्चों मान लो घर कहाँ है, घर कहीं ना कहीं तो होगा। हाँ ये तो मान लो आइसक्रीम, ये तो रेस्टोरेंट हो गया। बच्चों ये क्या हो गया बेटा, ये अपना घर हो गया, ठीक है। अब ये है मेरा जो है भाई है, ठीक है। तो इसका मैंने बच्चों ये मान लो मेरा भाई है, ठीक है, एक नंबर का लफदरी इंसान। अब बच्चों क्या हुआ, मेरे भाई को कहाँ जाना है, अब स्कूल पहुंचाना है। अब माँ बाप तो चाहते हैं कि मेरा बच्चा स्कूल पहुंच जाए, कैसे करके पहुंच जाए, चलो ठीक है यार दस रुपए ले ले, लेकिन स्कूल पहुंच जाए। अच्छा बच्चों सोच के बताना, तुम लोग सोच के बताना, अगर मुझे स्कूल तक पहुंचना है तो बच्चों मैं ऐसे भी जा सकती हूँ कि भैया पहले हम गए रेस्टोरेंट में खाना खाए, उसके बाद बच्चों फिर हम आइसक्रीम खाने चले गए, उसके बाद बच्चों हम स्कूल पहुंच गए। हाँ बहुत ध्यान से बच्चों सुनना, बहुत ध्यान सुनना, हम ऐसे भी जा सकते हैं। अगर बच्चों मान लो, मान लो मुझे घर से स्कूल जाना है तो हम ऐसा भी हो सकता है कि पहले हम अपने घर से जाएं नानी घर, नानी घर से चले जाएं चाची के यहाँ, चाची के यहाँ चले जाएं चंडीगढ़, चंडीगढ़ से लौट के आ रहे हैं फिर जा रहे हैं स्कूल। पॉसिबल है यार? नहीं पॉसिबल है।
बिल्कुल पॉसिबल है, बिल्कुल पॉसिबल है। अब देखो कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब सिर्फ और सिर्फ इतना है, सिर्फ और सिर्फ बच्चों इतना है कि यार देखो हम लोग कैसे भी कहीं से भी चल करके आ सकते हैं, कहीं से भी कैसे भी करके बच्चों जा सकते हैं। ऑब्वियस सी बात है, बिल्कुल संभव है कि पहले कोई हो सकता है कोई सनकी आदमी हो पहले कि नहीं हम पहले पाकिस्तान जाएंगे, एक बम गिरा के आएंगे, उसके बाद हम स्कूल जाएंगे। भाई बिल्कुल संभव है यार, बिल्कुल पॉसिबल है, है ना। मान लो किसी खुन्नस आ गई हो पाकिस्तान वालों पे तो यार बिल्कुल कह सकता है वो। अब यार तुम सोचने वाली बात बच्चों ये है कि यार देखो दूरी और कुछ नहीं, इतना सिंपल सा मतलब ये है कि हम जिस रास्ते को तय करके आ रहे हैं, तुम चाहे कहीं से भी चले आओ, तुम कहीं से कहीं, तुम चाहे कहीं जाओ, कहीं से लौट के आओ, कोई फर्क नहीं है, बस तुम जो रास्ता तय करके आए हो उसको हम लोग बोल देंगे दूरी। अच्छा लेकिन विस्थापन क्या है बच्चों? विस्थापन है शॉर्टकट। विस्थापन क्या है? शॉर्टकट। बहुत ध्यान से बच्चों सुनना जो मैं बोल रही हूँ बेटा, विस्थापन क्या है? शॉर्टकट। अच्छा बच्चों एक बात बताओ, एक बात बताओ, सबसे छोटा रास्ता बेटा, सबसे छोटा रास्ता, सबसे छोटा रास्ता तुम्हें कौन दिख रहा है? सबसे छोटा रास्ता यही है, सबसे छोटा रास्ता। भाई देखो लंबा रास्ता तो कोई भी हो सकता है, तुम दूरी तुम चाहे तुम कहीं से भी चले जाओ, तुम कहीं से कहीं किसी भी रोड से होके आ जाओ बेटा, वो तुम्हारी क्या हो गई? डिस्टेंस हो गई। तुमने जो रास्ता तय किया वो बेटा जी क्या हो गया? दूरी हो गई। बेटा विस्थापन क्या है? शॉर्टकट, दो बिंदुओं के बीच का जो सबसे छोटा रास्ता है। अच्छा बच्चों very good very good very good. अच्छा बच्चों तुम खुद सोचो कि ऑब्वियस सी बात है बेटा कि तुम्हारे घर से स्कूल का कोई ना कोई एक शॉर्टकट रास्ता होगा, होगा कि नहीं होगा? हाँ बच्चों अब मैं जो बता रही हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है, वहां से अपने बहुत पॉइंट्स निकल के आएंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स निकल के आएंगे। अगर आपने कभी ध्यान दिया बेटा एक कोई ना कोई शॉर्टकट रास्ता तो होगा ही होगा, है ना। मतलब इतनी सारे गली कूचे होते हैं, कहीं से भी घुस करके पहुंच जाएंगे अपन लोग तो। लेकिन शॉर्टकट बच्चों क्या होगा? एक ही शॉर्टकट होगा। यानी कि जब हम किसी बेटा जब हम किसी निश्चित दिशा में चलेंगे तभी अपने को शॉर्टकट मिलेगा। अगर तुम थोड़ा सा भी टर्न हो गए तो बच्चों फिर ये ये शॉर्टकट रास्ता नहीं है, ये शॉर्टकट रास्ता नहीं है। या फिर तुम थोड़ा सा इधर मुड़ गए, ये शॉर्टकट रास्ता नहीं है। मान लो तुमने थोड़ा सा वहीं से चल दिए, ये शॉर्टकट रास्ता नहीं है। वेरी गुड बेटा, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छे। तो यानी बच्चों डिस्प्लेसमेंट क्या है बेटा? डिस्प्लेसमेंट है दो बिंदुओं के बीच का न्यूनतम रास्ता, ठीक है। जैसे आप बच्चों देख सकते हो कि बेटा ये अपना क्या है, साइकिल सवार है, ठीक है। इसको भैया इसने ओलंपिक में भाग ले रखा है, तुम्हारे तरीके फ्री नहीं बैठा है घर पे, ठीक है। हाँ बिल्कुल, देखो बच्चों ये क्या है बेटा जी, ये जो है अपना एक साइकिलिस्ट है, है ना, देश का नाम रोशन करने जा रहा है, तुम्हारे तरीके नहीं है। हिंदी में बोलो, अरे बाप रे बेटा श्रेया, इससे ज्यादा हिंदी हम क्या बोल दें बेटा, संस्कृत बोल दें हैं बच्चे, भैया हिंद, बेटा यार हिंदी ही है, शॉर्टकट को क्या बोलते हैं हिंदी में? सबसे छोटा यार हिंदी तो बोल रहे हैं, फारसी बोल रहे हैं क्या? और यार देखो थोड़ी बहुत इंग्लिश तुम लोग बोलना सीख लो, तुम्हें पता होना चाहिए कि दूरी को मतलब डिस्टेंस कहते हैं, ठीक है। नहीं तो कॉलेज जाओगे वहां पे कहोगे कि भैया, फिर वहां पर बोलो कि भैया कॉलेज से हॉस्टल की दूरी क्या है, मौज ले ली जाएगी तुम्हारी, ठीक है, समझ रहे हो। अगर वहां किसी से पूछोगे भैया यहाँ से जो है हमारे पीजी का जो यहाँ से जो बुक स्टॉल है, बुक स्टॉल की जो दूरी है वो कितनी है, मौज ले ली जाएगी, समझ रहे हो। बता रहे हैं तुम्हारा वहीं पे खड़े खड़े जो है ना वहां पे बेइज्जती हो जाएगी, है ना। इतनी तो यार इतनी इंग्लिश बोलना सीख लो कि दूरी को डिस्टेंस बोल दो, पता लगे भाई आप ऐसे बोल रहे हो, अपने दोस्त से ऐसे बोल रहे हो कि भाई आप कितनी, भाई आप किस चाल से आ रहे हैं, आप तो बहुत जल्दी आ गए हैं भाई, बेइज्जती खुला बेइज्जती होगी तुम्हारी, सच बता रही हूँ, कोई रोक नहीं सकता है भाई। पता होना चाहिए कि चाल को हम स्पीड कहते हैं, यार किस, किस स्पीड में आए हो यार, थोड़ा सा स्पीड भाई स्पीड बढ़ा लो, है ना। हद हो गई भाई। हाँ जाओ यहाँ पे आ जाओ। तो बच्चों आप देख सकते हो बेटा ये साइकिल सवार बेटा वो कहीं से भी मतलब पूरा ऐसे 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 कहीं से भी घूमते हुए आ रहा है, ठीक है। अब बच्चों देखो जो जिस रास्ते से ये आ रहा है, जिस रास्ते से ये चल के आ रहा है बेटा, जिस रास्ते से ये चल के आ रहा है उस रास्ते की जो लंबाई है, सिंपल से मतलब ये है कि वो लंबाई है दूरी यानी कि डिस्टेंस। बच्चों देखो ध्यान से देखना, ये यहाँ पर पहुंच चुका है, यानी बच्चों ये इसकी अंतिम स्थिति है। बेटा अंतिम स्थिति का मतलब क्या है, जहां पर वो पहुंच चुका है। मैम Notes कैसे मिलेगा बेटा, गीता देवी अभी तो बताए हैं कि पीडीएफ मिल जाएगा, उसको देख के बेटा जी आपको Notes बनाने होंगे, है ना। ध्यान से बच्चों देखना बेटा, ये क्या है अंतिम स्थिति। बच्चों ये क्या है प्रारंभिक स्थिति। बेटा प्रारंभिक स्थिति मतलब क्या होता है, जहां से वो चलना शुरू करा था। बच्चे क्या होगा, क्या होगा बेटा, डिस्प्लेसमेंट क्या होगा, अंतिम स्थिति माइनस प्रारंभिक स्थिति, जहां पर वो पहुंचा है माइनस जहां से उसने चलना शुरू किया था, बेटा घटा दोगे तुम्हें क्या मिल जाएगा, तुम्हें मिल जाएगा डिस्प्लेसमेंट। यहां तक की बात सभी को क्लियर है तो जल्दी से फटाफट से छोटे छोटे अंगूठे भेज दो, इसके बाद हम लोग दूरी और विस्थापन में अंतर देखेंगे। जल्दी भाई, टाइम नहीं है क्योंकि अभी तक तुमने कुछ इंपॉर्टेंट नहीं सीखा, मैं साफ बता रही हूँ बेटा, अभी तक तुमने कुछ भी इंपॉर्टेंट नहीं सीखा है। अब जो बताने जा रही हूँ वो इंपॉर्टेंट है। दूरी और विस्थापन में क्या अंतर है, ठीक है, बहुत ध्यान सुनना, पक्का समझ में आ गया? Very good, very good, very nice, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, शाबाश, क्लियर है, वेरी गुड। नहीं मैम मैं नहीं भेजूंगा बेटा, अंगूठे भेजने के पैसे थोड़े लग रहे हैं, कहूँ तो तुम्हारा अंगूठा लगा करके हम तुम्हारी जायदाद लिए ले रहे हैं, हैं? अंगूठे का मतलब इतना है कि यार तुम्हें समझ में आया कि नहीं आया। हद हो गई भाई, कसम से बहुत कंजूस लोग हो तुम लोग। आ जाओ यहाँ पर आ जाओ, देखो लाइक भी नहीं किए हैं, लाइक्स भी नहीं किए हैं, हैं?
चलो आ जाओ फटाफट से। बच्चों देखो दूरी और विस्थापन में क्या फर्क होता है। मैम आवाज बेटा ये मत बोलो, आवाज तो स्लो नहीं हो सकती है, ठीक है। हम जब पढ़ाते हैं ना तो बेटा जी बाहर, मतलब जो बाहर, बेटा जी सच बता रही हूँ कि बाहर से जो निकल रहा होगा ना उसको पता चल जाता है कि रुचि मैडम पढ़ा रही हैं। आ जाओ बेटा, दूरी और विस्थापन में क्या फर्क है, बहुत ध्यान से बच्चों सुनना। पहली चीज तो बच्चों ये देखो, डेफिनेशन तुम्हें समझ में आ गई होगी कि दो बिंदुओं का जो रास्ता है उसकी लंबाई लिख देते हैं यार, काहे कि आधे कहते हैं मैडम जी लिखवा दो पहले, छापना होगा, छोटे बच्चे हैं ना, जब मैडम बोर्ड में छापेंगे वही तो कॉपी में लिखेंगे। इतनी इंपॉर्टेंट बातें बता दी हैं, किसी ने लिखा नहीं होगा अभी, एक शब्द नहीं लिखा होगा अपनी कॉपी में। दो बिंदुओं के बीच के रास्ते की लंबाई, सही बता रहे हैं भैया, चाहे क्लास टेंथ हो चाहे Class 11, छोटे ही बच्चे रहोगे तुम लोग हैं। बेटा विस्थापन क्या है? बेटा विस्थापन है, बेटा विस्थापन क्या है? सबसे छोटा रास्ता, बस मैं इतना शॉर्टकट लिख रही हूं, सबसे छोटा रास्ता, सबसे छोटा रास्ता, ठीक है बच्चों। इसको ऐसे बोल सकते हो, अंतिम स्थिति माइनस प्रारंभिक स्थिति, अंतिम स्थिति माइनस प्रारंभिक स्थिति। बच्चों कुछ अब बातें मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट बताने जा रही हूं, उनको ध्यान से सुनना, उनको ध्यान से बच्चों सुनिएगा, बेटा ध्यान सुनिएगा, देखो ध्यान से बेटा सुनना, बहुत बच्चों ध्यान सुनना। <clears throat> हाँ फिर से सुनना बच्चों, फिर से सुनना कि जो दूरी है बेटा वो कभी भी जीरो नहीं हो सकती। मैंने क्या बोला बेटा, दूरी कभी शून्य नहीं हो सकती, कभी शून्य नहीं हो सकती, इतना लिख रही हूं शॉर्ट में। दूरी कभी जीरो नहीं हो सकती। बच्चों दूरी क्या है? दो बिंदुओं के बीच का जो रास्ता है उस रास्ते की लंबाई है, दैट्स इट। दूरी क्या है? दो बिंदुओं के बीच का जो रास्ता है उस रास्ते की लंबाई है। अब तुम सोचो कि बेटा जी उनके बीच में बिल्कुल, मतलब तुम सोचो कि बिल्कुल जीरो का मतलब क्या है, वस्तु कहीं गई नहीं, दूसरा पॉइंट कोई है ही नहीं, एक ही पॉइंट है, एक ही पॉइंट है, है ना। तो हम क्या बोलें, कभी शून्य नहीं हो सकती। बच्चों ध्यान सुनना, विस्थापन शून्य हो सकता है, हाँ हो सकता है भाई। अब बताओ, अब पूछो कैसे, पूछो एक बार कैसे, पहले पूछो कैसे, पूछो कि मैडम जी विस्थापन शून्य कैसे हो सकता, हम बताते हैं। हाँ सुनो, हम बताते हैं। हम सुबह निकले छह बजे टहलने के लिए, मतलब ये बिल्कुल जो है ना, ये सिर्फ और सिर्फ जो है एक इमेजिनेशन है, असल में ऐसा हुआ नहीं, हम डेली सोचते हैं, है ना। बच्चों मैं सुबह छह बजे टहलने निकली हूँ, वॉक पर निकली हूँ, और सवा छह बजे हम क्या हुए, घर पे आ गए हैं। छह बजे हम निकले और बेटा जी सवा छह बजे आ गए। मैं कहाँ से चली थी? मैं अपने घर से चली थी। मैं कहाँ पर आ गई हूँ? अपने घर पर आ गई हूँ। कहने का मतलब क्या है, अंतिम स्थिति और प्रारंभिक स्थिति एक ही है। इस केस में क्या होगा बच्चे, इस केस में विस्थापन जीरो होगा। जब वस्तु वहीं से चल के वहीं आ जाती है तो विस्थापन क्या होगा, शून्य होगा। अब और सुनना बच्चों, और सुनना, दूरी कैसी राशि है? अदिश राशि है। कौनो दिशा के बारे में बात नहीं करते हैं। कौनो दिशा के, मान लो अगर तुमसे हम पूछें कि भाई एक बात बताओ कि कानपुर से, मान लो तुमसे पूछो कि मैडम जी कानपुर सेंट्रल तो हम आ गए हैं, कानपुर सेंट्रल से आपके घर की डिस्टेंस कितनी है, तो हम क्या बोलेंगे कि भैया लाला तुम्हें पंद्रह किलोमीटर चल के आना पड़ेगा। अब मैंने कोई डायरेक्शन नहीं दिया कि मेरा घर पश्चिम में है, मेरा घर पूर्व में है, मेरा घर दक्षिण में है, मैंने कुछ नहीं बोला। अब अगर तुम मेरे से ये पूछो कि मैम शॉर्टकट रास्ता क्या है, तो मैं क्या कहूंगी कि पहले जो है ना वो मंदिर वाली गली है वहां पे आना, उसके बाद वहीं से देखो एक कच्ची सड़क जा रही होगी वहां चले जाना, वहां पे देखो एक नाली से दिख रही होगी, नाली को फॉलो करते हुए आ जाना, उसके बाद तुम्हें चौराहा मिलेगा, उसके बाद मंदिर मिलेगा। तो अब मैं क्या कर रही हूँ, तुम्हें एक निश्चित डायरेक्शन में चलवा रही हूँ, है ना बेटा, क्योंकि निश्चित डायरेक्शन में ही बेटा, क्योंकि निश्चित डायरेक्शन में ही चलने पर तुम्हें सबसे छोटा रास्ता मिलेगा। वेरी गुड बेटा, वेरी गुड, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। तो हम क्या बोलेंगे बच्चों, जो विस्थापन है वो सदिश राशि है। बेटा विस्थापन क्या है? सदिश राशि है। बहुत बढ़िया, शाबाश बच्चों। अब एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये मैं तुमसे बोल रही हूँ बेटा, मैं तुमसे पूछ रही हूँ, पूछ रही हूँ, एक बात बताओ, क्या विस्थापन कभी दूरी से बड़ा हो सकता है? बच्चों बहुत ध्यान सुनना, क्या विस्थापन कभी, बच्चों क्या विस्थापन कभी दूरी से बड़ा हो सकता है? यस और नो, जल्दी बस के यस और नो, सिंपल सा इतना है आंसर, सोच समझ के जवाब देना। वेरी गुड, समीर हगर कह रहे हैं असंभव, बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही कहा बच्चों, असंभव है ये, ये तो संभव ही नहीं है, पॉसिबल ही नहीं है। बिल्कुल सही कहा बच्चों, कभी भी विस्थापन दूरी से बड़ा नहीं हो सकता है, सदैव बच्चों क्या होगा, छोटा होगा। वेरी नाइस आंसर बच्चों। अगला क्वेश्चन ये लिख लेना, कॉपी में नोट कर लेना बच्चों। एक और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, क्या विस्थापन दूरी के बराबर हो सकता है? जल्दी बताओ, क्या विस्थापन और दूरी आपस में बराबर हो सकते हैं? क्या विस्थापन और दूरी आपस में बराबर हो सकते हैं? यस और नो, जल्दी। गोल्डी कह रही कि मैम हो सकता है, समीर भी कह रहे हैं मैम हो सकता है, प्रियांशु हो सकता है। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया बेटा, हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। बच्चे कब होगा, बहुत ध्यान सुनना बच्चों, कब होगा बेटा? मान लो कि ये कोई सीधी सड़क है, ठीक है बेटा, हमारी वस्तु ए पॉइंट से बी पॉइंट पे जा रही है। बच्चों बहुत ध्यान सुनना, हमारी वस्तु ए पॉइंट से बी पॉइंट तक जाती है, है ना, इस रास्ते जा रही है। बच्चों ध्यान से सुनो, ध्यान सुनो बच्चे, अगर तुम दूरी निकालोगे तो क्या होगा, इस रास्ते की बच्चों जो लंबाई है वो दूरी हो जाएगी। विस्थापन क्या होगा, यहाँ माइनस यहाँ, अंतिम स्थिति माइनस प्रारंभिक स्थिति, तुम्हें क्या मिलेगा बच्चे, तुम्हें दूरी और विस्थापन बराबर मिलेगा। तो हम क्या बोलेंगे, हम बेटा क्या बोलेंगे कि जो दूरी है बेटा वो विस्थापन के बराबर हो सकती है यदि दिशा परिवर्तित नहीं हो रही है। बेटा अगर क्या नहीं बदल रही है, दिशा नहीं बदल रही है, दिशा नहीं बदल रही है। बहुत बच्चों ध्यान सुनिएगा, बच्चों एक चीज और, एक, एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा, विस्थापन नेगेटिव हो सकता है, विस्थापन ऋणात्मक हो सकता है, दूरी कभी नेगेटिव नहीं हो सकती, ऑब्वियस सी बात है, जब जीरो नहीं हो सकती तो नेगेटिव भी नहीं हो सकती। बेटा विस्थापन, हाँ बेटा विस्थापन ऋणात्मक हो सकता है। बच्चों ध्यान से सुनना, वो कल तुम मेरे को देखो, मेरे को देखो, मेरे को देखो, मैं ऐसे चल रही हूँ, ठीक है, अब मैं क्या कर रही हूँ, अब मैं पीछे आ रही हूँ, ठीक है, मैं मुड़ के पीछे आ रही हूँ। क्या होगा जब बच्चे मैं अपने जाने की दिशा में ही लौट रही हूँ, बेटा जब मैं अपने जाने की दिशा में ही लौट रही हूँ, उस केस में क्या होगा, उस केस में बच्चे ऋणात्मक होगा, है ना बेटा, ऋणात्मक होगा। आ गया सबको समझ में? वेरी गुड समीर हैकर, बहुत बढ़िया बच्चे, बहुत ही बढ़िया। आ जाओ बच्चों, एक और, एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो दोनों में कॉमन है, दूरी का एसआई मात्रक भी मीटर होता है बच्चों, विस्थापन का भी एसआई मात्रक मीटर होता है। अच्छा इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, दूरी बच्चों क्या है, दूरी जो है दो बिंदुओं के बीच के रास्ते की लंबाई है, विस्थापन क्या है, सबसे छोटे रास्ते की लंबाई। लेकिन दोनों का जो विमीय सूत्र है बच्चों क्या होता है, वो दोनों का ही एल होता है, क्योंकि हमने देखा था जो डायमेंशनल फॉर्मूला है, जो डायमेंशनल फॉर्मूला था, जो विमीय सूत्र था, वो इन सारी चीजों से परे था। वो कह रहा भैया अगर दूरी होगी तो हम एल ही होंगे, अगर लंबाई कहीं लिखी होगी तो हम एल ही होंगे, हमें फर्क नहीं पड़ता, लंबी दूरी है, छोटी दूरी है, 50 मीटर की दूरी है, 1000 किलोमीटर की दूरी है, हमें कौनो फर्क नहीं पड़ता है, है ना, याद रहेगा। वेरी नाइस, बहुत ही अच्छे, बहुत ही अच्छे, वेरी गुड, बहुत ही अच्छे, बहुत ही अच्छे। बच्चों यहां से अपना खत्म होता है, है ना, यहां से बच्चों अपना खत्म होता है, वेरी गुड। हाँ अब जरा बच्चों फटाफट से इसका जवाब दो बेटा, फटाफट से जल्दी जरा जवाब देना, अभी से तुम लोग आंसर दे चुके हो कमेंट सेक्शन में। एक बार फिर से, विस्थापन के लिए निम्न में से कौन सा सही है? कह रहा है यह शून्य नहीं हो सकता, यह शून्य नहीं हो सकता, जल्दी बताओ सही या गलत, फटाफट से फिर आगे बढ़ते हैं, जल्दी बताओ सही या गलत, सही या गलत। बेटा विस्थापन के लिए निम्न में से कौन सही है? यह शून्य नहीं हो सकता। अरे ए, अरे यार सही गलत बताना है, तुम लोगों को आदत पड़ गई यार ए बी ए बी करने की। सही या गलत है बेटा ये बताना है, ट्रू या फॉल्स। अरे यार ट्रू और फॉल्स लिख दो, सही गलत लिख दो जिसमें तुम जो है सुटेबल हो। वेरी गुड, बिल्कुल सही का बच्चों गलत लिखा है, क्योंकि बच्चों विस्थापन हो सकता है जीरो। इसका परिमाण वस्तु के द्वारा तय की गई दूरी से अधिक होगा। क्या विस्थापन की वैल्यू, बेटा परिमाण का मतलब होता है वैल्यू, क्या वस्तु का विस्थापन कभी दूरी से ज्यादा हो सकता है क्या? हाँ बच्चे, क्या जो है, क्या विस्थापन की वैल्यू कभी दूरी से ज्यादा हो सकती है? यस और नो। कभी नहीं हो सकती भैया, हैं? ऐसे हल्के में लिए हो क्या दूरी को?
ऐसे ऐसे कहूँ जो है ऐरा गैरा बड़ा हो जाएगा। दूरी गई भाई अपन बाप है। चलो आगे बढ़ेंगे। आ, बच्चों एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट देखो बच्चों, ये तुम्हारे लिए चैलेंजर क्वेश्चन है क्योंकि मैंने तुम्हें समझा दिया है, तो आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर खुद से होमवर्क में करेंगे। स्क्रीनशॉट ले लो अगर लेना है तो, आसान है, इसको अपनी भाषा में लिखना। बच्चों जब इस क्वेश्चन को अपने आंसर अपने खुद से लिखोगे ना तो तुम्हें पता चलेगा कि एग्जाम, एग्जाम में कैसे आंसर देना होता है। ठीक है, बहुत ही अच्छे। एक गाड़ी का ओडोमीटर क्या मापता है बच्चों? किसी भी गाड़ी में ओडोमीटर लगा होता है, कभी तुमने बाइक वाइक देखी हो तो बेटा उसमें एक मीटर सा लगा रहता है। बेटा वो मीटर क्या बताता है कि वस्तु ने कितनी दूरी तय करी है। बच्चों यहां तक किसी को दिक्कत है क्या? इसके बाद एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट बच्चों बता हुआ है, दूरी और विस्थापन में है। इसको हल्के मत लो यार बेटा, हल्के में नहीं लेने का, नहीं तो बेटा जी गड़बड़ हो जाएगा, बहुत गड़बड़ हो जाएगा। ये अपने आप में ही बहुत ही बड़ा टॉपिक है, वृत्ताकार गति। बहुत मुझे ध्यान सुनना, यहां तक क्लियर हो गया? हाँ यहां तक क्लियर हो गया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छे। बेटा अब जरा ध्यान सुनना बच्चों, बहुत ध्यान सुनना बेटा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसलिए बच्चों मैं इसको मिस नहीं कर सकती। देखो बच्चों, हाँ हाँ परफेक्ट, देख रहे हो सर्कल, तुम्हारा कंपास तो नहीं बनेगा इतना सुंदर कंपास जो है सर्कल, देख रहे हो गोला कितना बढ़िया। हम्म चलो ध्यान से देखो बच्चों, ध्यान से देखो। ये बच्चों क्या है बेटा, ये हमारी वस्तु है जो वृत्ताकार गति कर रही है। बेटा वृत्ताकार बेटा गति का मतलब क्या होता है कि जब भी वस्तु किसी वृत्ताकार मार्ग पर चल रही होती है, लेट सपोज बच्चों एक पार्क है, एक बेटा जी वृत्ताकार पार्क है और तुम उसमें क्या कर रहे हो, जॉगिंग कर रहे हो, है ना, तुम क्या कर रहे हो बेटा, जॉगिंग कर रहे हो। या बच्चों लेट सपोज बेटा ये 400 मीटर का बच्चों क्या है, एक जो है पार्क है जिसमें कोई एथलीट क्या कर रहा है बेटा, दौड़ रहा है, कोई एथलीट दौड़ रहा है। बच्चों ध्यान सुनना, जब वस्तु वृत्ताकार मार्ग पर चलती है तो वस्तु के द्वारा जो तय की गई बेटा दूरी होगी वो क्या हो जाएगी। बहुत ध्यान से देखो बेटा, बहुत ध्यान से देखो, हमारी बेटा जो वस्तु है या फिर जो बेटा इंसान है वो कहाँ चल रहा है बच्चों, इस देखो ना कहाँ पर चल रहा है, यहाँ पर चल रहा है बेटा। ये क्या है, क्या ये वृत्त की परिधि नहीं है? क्या ये वृत्त की परिधि नहीं है बेटा? क्या ये वृत्त की परिधि नहीं है? वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। तो हम क्या बोलेंगे बच्चों, बेटा जी इस केस में वस्तु के द्वारा जो तय की गई दूरी होगी वो बेटा किसके बराबर होगी, वृत्त की परिधि के बराबर होगी, टू पाई आर. इसकी बेटा वैल्यू क्या होती है, two pi R. Very good बच्चों, वेरी गुड। यहां पर ध्यान देना, मैं तुमसे क्वेश्चन पूछूंगी, मैं तुमसे क्वेश्चन पूछूंगी बच्चों। लेट सपोज ये स्टार्टिंग पॉइंट है, ठीक है बेटा, ये कोई एथलीट है, ये दौड़ना शुरू कर रहा है, ठीक है बेटा, दौड़ना शुरू कर रहा है, ये इसी पॉइंट पर लौट के आ गया। ये बताओ इसका विस्थापन क्या होगा, जल्दी से विस्थापन क्या होगा? हाँ आसान है, जल्दी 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 फटाफट से। उसके बेटा अपने को बेटा चाल भी समझना है, चाल और वेग भी समझना है, चाल और वेग भी समझना है।
बेटा विस्थापन पूछ रही हूँ बच्चे, दूरी नहीं पूछ रही। विस्थापन क्या होता है? अंतिम स्थिति माइनस प्रारंभिक स्थिति। वस्तु जहाँ पर पहुँची है माइनस वस्तु जहाँ से उसने चलना शुरू किया था। बेटा जी हमारी वस्तु यहीं पहुँची और यहीं पर इसने चलना शुरू किया था। हम क्या बोलेंगे, हम क्या बोलेंगे बच्चे? दूरी तो हो जाएगी टू पाई आर, पर विस्थापन क्या होगा? जीरो होगा। विस्थापन क्या होगा? जीरो होगा। अच्छा सुनना सुनना, तुम्हारे लिए एक और क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन तुम्हारे लिए। बच्चों यहाँ से इसने स्टार्ट किया और बेटा ये एथलीट यहाँ पर पहुँचा, इससे बी पॉइंट पर पहुँचा, इससे बी पॉइंट पर पहुँचा है। अब ये बताओ एथलीट के द्वारा तय की गई दूरी, इस बच्चों केस टू में, केस टू में दूरी और विस्थापन क्या हो जाएँगे? जल्दी बेटा, केस टू में दूरी और विस्थापन की वैल्यू क्या हो जाएगी? इस केस में, इस केस में दूरी और विस्थापन की वैल्यू क्या होगी? दूरी और बेटा विस्थापन की वैल्यू क्या होगी? वेरी गुड, शाबाश, वेरी गुड। इक्वल नहीं होगा बेटा, इक्वल नहीं होगा, गल, गलत बात, गलत बात, इक्वल नहीं होगा। वेरी गुड बेटा, बिल्कुल सही कहा बेटा। दूरी क्या होगी? देखो बच्चों ये अब क्या है? अर्धवृत्त है बेटा, क्या है? अर्धवृत्त है। तो बच्चों में क्या बोलेंगे बेटा? सिंपल से two pi r by two कर दो बेटा, क्या बच जाएगा? पाई आर बचेगा। विस्थापन क्या होगा बच्चों? विस्थापन क्या था? शॉर्टकट रास्ता था, यहाँ से यहाँ तक का पहुँचने का बच्चों सबसे छोटा रास्ता कौन है बेटा? सबसे छोटा रास्ता ये है ना, सबसे छोटा रास्ता यही है बेटा। ये किसके बराबर है बच्चे? ये और कुछ नहीं बल्कि बच्चे क्या है, और कुछ नहीं बल्कि बेटा व्यास है। और व्यास क्या होता है? दो गुणे त्रिज्या होता है, टू आर हो जाएगा। वेरी गुड। हाँ अच्छा बच्चों ये बताओ, क्या यहाँ तक किसी को डाउट है? मजा आ रहा है पढ़ने में? पढ़ने मजा आ रहा है? हाँ पढ़ने मजा आ रहा है? हाँ पढ़ने मजा आ रहा है? पक्का मजा आ रहा है? वेरी गुड बच्चों। देखो यार, तो मैं तुमसे एक ही बात बोलूँगी बच्चों, याद रखना कि कभी भी किसी का भी ना मेहनत करने मन नहीं लगता। तुम्हें क्या लगता है कि मैम एकदम से, बच्चों देखो ऑब्वियस सी बात है कि हमेशा ऐसा नहीं होता, पर बच्चे कभी-कभी ऐसा हो जाता है कि यार क्लास करने का मन नहीं करता। अब बच्चों मैं तुमसे झूठ नहीं बोलूंगी, अ, मतलब बेटा पिछले चार दिनों से ऐसा हो रहा है कि मैं रात में तीन चार बजे के आसपास जो है सो रही हूँ, है ना बच्चों। रात क्योंकि तबीयत थोड़ी सी थोड़ी सी डाउन चल रही है, ठीक है, थोड़ी सी बेटा जी प्रॉब्लम्स चल रही हैं, हेल्थ, बेटा जी हेल्थ इश्यूज चल रहे हैं, तो मैं रात में डेली तीन चार बजे सोती हूँ और बेटा सुबह मुझे नौ बजे ऑफिस पहुंचना होता है, तो मैं सुबह सात बजे उठ जाती हूँ, ठीक है। ऑब्वियस सी बात है कि एक दिन आ जाऊंगी टाइम से, दो दिन आ जाऊंगी, बेटा जी कभी कभी मन नहीं करता क्लास करने का। बेटा क्लास में क्या है, मेहनत है, तुम लोगों को पढ़ाना मेहनत ही तो है, हमेशा मन नहीं करता, पर बच्चों मेहनत करनी पड़ती है, है ना। उसी प्रकार से बच्चे, उसी प्रकार से मैं सोचते बच्चे यार वेट कर रहे होंगे, है ना। बच्चे उसी प्रकार से कभी भी ऐसा नहीं होगा कि तुम्हारा पढ़ने में मन करे, कभी बेटा ऐसा नहीं होगा कि पढ़ने का मन करे। जब भी तुम पढ़ने के बैठोगे कभी तुम्हें भूख लगेगी, कभी प्यास लगेगी, कभी किसी दूसरे दोस्त की बात याद आ रही होगी, कभी लग रहा होगा यार ठीक है कल पढ़ लेंगे, कभी लग रहा होगा यार ठीक है ना यार फिर सो लेते हैं थोड़ी देर, थोड़ी देर फोन चला लेते हैं। हर दिन बच्चे ये हो रहा होता है, हर दिन ये होता है और तुम नए नहीं हो बेटा, नए नहीं हो तुम, सबके साथ यही होता है। पर बच्चे बुलंदी पर वो पहुंच जाता है जो बच्चे मेहनत करता है। बहाने तुम्हारे पास हजार होंगे, हजार बहाने तुम्हें हर दिन मिलेंगे क्लास को ना देखने के, हजार बहाने तुम्हें मिलेंगे हर दिन पढ़ाई ना करने के। पर बच्चे पढ़ने के लिए ना एक बहाना, अगर तुम्हारे अंदर अगर एक छोटी सी अगर इच्छा है ना पढ़ने की, तो तुम पढ़ सकते हो, समझ रहे हो। अगर छोटी सी तुम्हारे अंदर अगर इच्छा है ना बेटा जी, तो बेटा जी तुम डेली पढ़ सकते हो, इस बात को ध्यान रखना। और बच्चों बस एक लास्ट लाइन और बोलूंगी, एक लास्ट लाइन बोलूंगी, सुन लो, थोड़ा सा ज्ञान, थोड़ा सा ज्ञान ले लो, ये शायद है, शायद ये बातें शायद तुम पर कुछ असर डाल पाए, शायद थोड़ा सा। एक बेटा छोटी सी बात बोलूंगी कि यार हम कुछ भी करें, है ना, अगर बेटा जी हम मान लो सक्सेसफुल ना हो पाए, बेटा हम सक्सेसफुल ना हो पाए ये हमारे हाथ में नहीं है। बेटा हम सक्सेसफुल ना हो पाए या फिर सक्सेसफुल हम मतलब हम ये कह रहे हैं कि भाई क्या बोलते हैं कि हम टॉपर बने या ना बने, हमसे आईआईटी क्रैक हो या ना हो, या हम जो है एम्स पहुंचे या ना पहुंचे, ये हमारे हाथ में नहीं है। पर हम मेहनत ही ना करें, यार ये तो गलत बात है ना। मेहनत करना तो हमारे हाथ में है, मेहनत करना तुम्हारे हाथ में। सपने तो कोई बड़ा देख सकता है कि यार हम भी तो सोचे हमें प्रधानमंत्री बनना है, सपने तो कोई भी देख सकता है, पर सपनों को पूरा करने के लिए ना बेटा जी डबल मेहनत करनी पड़ती है, तो इस बात को ध्यान रखना। हाँ जी बच्चे आगे बढ़ेंगे बेटा, लास्ट टॉपिक पढ़ेंगे, है ना। क्लास को भी एंड नहीं करना, इतना ज्ञान तुम्हें इसलिए ही दिया था कि पांच मिनट तुम लोग क्लास को और सुन पाओ, थोड़ा सा पावर कम हो जाती है ना, थोड़ी सी एनर्जी कम हो जाती है बच्चे, इसलिए तुम्हें इतना ज्ञान दिया था। तो इस ज्ञान की वैल्यू बच्चे तभी होगी जब तुम इस लेक्चर को पूरा कंप्लीट करोगे, है ना। बच्चे अब हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं चाल क्या होता है, वेग क्या होता है, क्या चाल है क्या वेग है। बहुत ध्यान से बच्चे सुनना। गति की दर का मापन, आपने बच्चों देखा होगा ना, जैसे कि आप लोग अभी आईपीएल वगैरह देख रहे होगे तो आप लोग कहते हो अरे वाह धोनी ने तो छक्का लगा दिया, और कमेंट्री वाले बोल रहे होते हैं कि जो गेंद की जो स्पीड थी वो 90 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से थी, अभी तक की हाईएस्ट स्पीड वाली जो है हमारी छक्का लगा है 220 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हमारी क्लास जा रही थी, है ना, मतलब हमारी गेंद जा रही थी। तो बच्चों ये स्पीड है क्या? ये 220 किलोमीटर, 135 किलोमीटर प्रति घंटा या फिर 130 किलोमीटर प्रति घंटा, ये है क्या? ये है क्या? ये क्या है?
आपने बच्चों देखा होगा कि हमेशा जो है ना रोड पे ऐसे साइन बोर्ड लगे रहते हैं कि 50 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से ही चलना है या फिर 40 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से ही चलना है। तो ये आखिरकार है क्या, या हम ये कैसे बता सकते हैं, हम बच्चों कैसे बता सकते हैं? तो बच्चों बहुत ध्यान सुनना बेटा, इसका सिंपल सा मतलब ये है, सिंपल सा मतलब ये है कि किसी निश्चित टाइम में हमारी वस्तु ने कितनी दूरी तय करी है। किसी निश्चित जो है समय अंतराल में, किसी निश्चित समय में हमारी वस्तु ने कितनी दूरी तय करी है। बच्चों बहुत ध्यान से, मैं तो एग्जाम्पल समझा रही हूँ, उसके बाद ये नोट कर लेना, जो मैं बोलूंगी वही यहाँ पर लिखा हुआ है। बच्चों बहुत ध्यान सुनना, अगर मान लो लिखा हुआ है कि किसी भी, किसी वस्तु की जो चाल है वो 100 मीटर प्रति सेकंड है। अगर ये लिखा हुआ है किसी वस्तु की जो चाल है वो 100 मीटर प्रति सेकंड है, इसका तात्पर्य क्या है बच्चे? इसका तात्पर्य बेटा, इसका तात्पर्य ये है, इसका तात्पर्य बच्चे ये है कि एक सेकंड में हमारी वस्तु 100 मीटर दूरी तय कर सकती है। एक, एक सेकंड में हमारी वस्तु 100 मीटर बेटा दूरी तय कर सकती है, तय कर रही होगी। अगर बेटा तुम बोल रहे हो 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हम जो है गाड़ी चला रहे थे, इसका बेटा मतलब क्या हुआ? इसका बच्चे मतलब ये हुआ कि तुम एक घंटे में 40 किलोमीटर दूरी तय कर सकते हो। एक घंटे में 40 किलोमीटर दूरी तय कर सकते हो। बेटा सिंपल सा कहने का तात्पर्य क्या है कि कोई भी वस्तु कितनी तेज चल रही है, स्पीड इज ऑल अबाउट कि वस्तु कितना तेज गति कर रही है। सोचो एक बेटा सपोज करो, तुम सपोज करो कि दो लोग हैं, ठीक है, और सभी को बेटा जी मान लो बेटा जी एक इंसान है जो एक सेकंड में बेटा एक सेकंड में 200 मीटर चल रहा है, एक इंसान है जो एक सेकंड में 100 मीटर चल रहा है। तेज कौन चल रहा है? तेज कौन चल रहा है, ए या बी? बताओ, सोच के बताओ। मैंने डेफिनेशन नहीं दिया अभी तुम्हें, डेफिनेशन नहीं दिया, कल समझाया है। दो इंसान हैं, तुम लोग एक, एक सेकंड में देख रहे हो, एक व्यक्ति है एक सेकंड में 100 मीटर चल ले रहा है, एक व्यक्ति है एक सेकंड में 200 मीटर चल ले रहा है। तेज कौन चल रहा है? ऑब्वियस सी बात है 200 मीटर प्रति सेकंड वाला। इसका मतलब क्या है बच्चों, स्पीड इज ऑल अबाउट कि व-, जो वस्तु है वो कितना तेज गति कर रही है, कितना तेज गति कर रही है। वेरी गुड। यानी कि बच्चों जब तुम 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार चल रहे हो, तुम एक घंटे में 40 किलोमीटर चल सकते हो। 80 किलोमीटर बेटा प्रति घंटे की रफ्तार बेटा मतलब क्या है कि एक घंटे में 80 किलोमीटर दूरी तय कर सकते हो। बेटा जी एक घंटे में 100 किलोमीटर दूरी तय कर सकते हो। यानी बच्चों स्पीड हमें यह बताती है कि कोई भी वस्तु कितना तेज चल रही है।
मैम पढ़ने को तो सब पढ़ाते हैं, लेकिन आप जैसा समझाना दूसरे की बस की बात नहीं है। ओके ओके, कोई बात नहीं बच्चे, ठीक है, मैं अपना पूरा ट्राई कर रही हूँ, पूरा हंड्रेड परसेंट दे रही हूँ कि यार तुम लोगों को इतना टफ ना लगे सब कुछ। और बस आप लोग यार बेटा देखो, मैं आप लोगों से ईमानदारी चाहती हूँ, अगर तुम मेरे से ईमानदारी चाहते हो तो बेटा उसके लिए तुम्हें डबल ईमानदार बनना पड़ेगा। और याद रखना कि जो सबसे अच्छा बेस्ट टीचर होता है ना, याद रखना कि बेस्ट टीचर वो टी, उसकी नॉलेज नहीं बनाती है, उसके स्टूडेंट बनाते हैं। अगर आप में पढ़ने की ललक होगी, मैं और अच्छा कंटेंट लेके आऊंगी। आप में पढ़ने की ललक होगी, मैं एक घंटा खड़े होके पढ़ाऊंगी। आप में पढ़ने की ललक होगी, यार मैं तुम्हें सब कुछ प्रोवाइड करूंगी, है ना। बस यार तुम्हें तुम्हें बेस्ट बनना पड़ेगा। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हें बेस्ट कंटेंट मिले तो यार तुम्हें बेस्ट बनना पड़ेगा, समझ रहे हो। आगे बढ़ेंगे बच्चे। हाँ जरा बेटा वेलोसिटी को देख लो, वेग को देख लो। बेटा अभी देखो चाल और वेग में आ, कुछ बातें हैं जो तुम्हें समझानी है, वो मैं समझा दूंगी, डोंट वरी। जब अगली क्लास होगी तो बेटा मैं पहले समझा दूंगी, डोंट वरी। बेटा देखो चाल और वेग में मुख्य फर्क क्या है। बेटा वेग का मतलब ये है कि इसमें क्या हो गई, निश्चित दिशा में चाल, निश्चित दिशा में चाल, निश्चित दिशा में चाल। यानी कि अगर मैं तुमसे बोलूं कि यार मैं 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जा रही हूं, तो ये क्या है बच्चों, ये मेरी स्पीड है। बेटा ये क्या है, मेरी स्पीड है। अगर मैं तुमसे बोलूं कि 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से मैं पूर्व दिशा में जा रही हूं, ईस्ट में जा रही हूं, ये बच्चे मेरी क्या होगी बेटा, ये मेरी जो है ना क्या होगी बेटा जी, वेलोसिटी होगी, वेग होगा। बच्चों याद रखना चाल बराबर क्या होता है बच्चों, चाल बराबर होता है दूरी बटे समय। एकांक समय में वस्तु द्वारा तय की गई दूरी होती है चाल, ठीक है, वेरी गुड बेटा। बेटा वेग क्या होगा बच्चे, वेग होता है कि भाई वस्तु ने कितना विस्थापन तय किया है। देखो बच्चों चूंकि यहाँ पर दिशा की बेटा बारे में बात आ रही है, बच्चों निश्चित दिशा में तय की गई दूरी। बेटा जब हम किसी निश्चित दिशा में कोई डिस्टेंस तय कर रहे हैं, इसका मतलब कि वो विस्थापन है, सिंपल सी बात है, बहुत ही बढ़िया। तो बच्चों चाल होता है दूरी बटे समय, बेटा वेग होता है विस्थापन बटे समय। चूंकि बच्चों दूरी नेगेटिव नहीं हो सकती, इसलिए बच्चों कभी भी चाल ऋणात्मक नहीं हो सकती, दूरी जीरो नहीं हो सकती, इसलिए कभी स्पीड जीरो नहीं हो सकती। मान लो मैं बोलूं कि यार मैं, मेरी स्पीड जीरो है, इसका मतलब क्या है, मैं चल ही नहीं रही हूं। बेटा वेलोसिटी जीरो हो सकती है, अगर वस्तु का विस्थापन जीरो हो गया बेटा वस्तु का वेग भी शून्य हो जाएगा, है ना। बच्चे ध्यान रखना, वेग कैसी राशि है, सदिश राशि है। बेटा वेग कैसे, बेटा एकांक का मतलब होता है एक समय में, एक मान लो अगर तुम बोल रहे हो एकांक जो है समय मतलब एक सेकंड, एक सेकंड होता है, ठीक है।
बच्चे देखो, चूंकि विस्थापन सदिश राशि है इसलिए बच्चों वेग भी क्या होती है, सदिश राशि है। बच्चों दूरी अदिश राशि है इसलिए क्या है, चाल भी अदिश राशि है। एक बार फटाफट से बेटा इसको नोट कर लो, एक बार जल्दी से नोट कर लो, जल्दी से नोट कर लो, नोट कर लो उसको फटाफट से। और एक्सेलरेशन को, त्वरण को। बच्चों त्वरण बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है बेटा, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बट यकीन मानो कि त्वरण को समझना ही जो है ना आपके जो है ना कह सकते हैं आपको बहुत ही कंफ्यूज कर देता है, बड़ी प्रॉब्लम आती है आपको इसमें। हाँ बिल्कुल। सो स्टार्ट करते हैं। अगर एक्सेलरेशन को समझना चाहते हो तो सबसे पहले समझो कि आखिरकार एक समान वेग क्या होता है और असमान वेग क्या होता है। बच्चे एक समान और असमान का मतलब क्या होता है? देखो बच्चों, सबसे पहले हम चलते हैं एक समान गति और असमान गति पर चलते हैं कि आखिरकार एक समान गति का मतलब क्या होता है और असमान गति का मतलब क्या होता है। ठीक है। अच्छा बच्चों समझो जरा ध्यान समझना, पहले यहाँ पे डेफिनेशन लिख रही हूँ, डेफिनेशन लिख रही हूँ बेटा। डेफिनेशन मैं दो वर्ड्स की डेफिनेशन लिखूंगी, दो वर्ड्स की बेटा जी डेफिनेशन लिखूंगी। चलो बेटा पहले एक समान गति और असमान गति को समझेंगे। बच्चों एक समान गति क्या होती है, एक समान बेटा गति क्या होती है, ध्यान से देखना, मैं एक छो-, छोटी सी बात लिख रही हूँ कि जब वस्तु समान समयांतराल में समान दूरी तय करती है, समान समयांतराल में समान दूरी क्या कर रही है, समान समयांतराल में समान दूरी तय करती है, तो हम क्या कहेंगे कि वस्तु एक समान गति कर रही है, है ना। बच्चे असमान गति क्या होती है, जब वस्तु समान समयांतराल में अलग-अलग दूरी तय कर रही हो, समान समयांतराल में अलग-अलग दूरियां तय कर रही हो, अलग-अलग दूरियां तय कर रही हो। ठीक है बच्चों, अब मैं आपसे पूछती हूँ, आपको बताना है बेटा, एक बार खरगोश और कछुए में क्या हुई, क्या हुई थी, जल्दी बताओ। एक बार खरगोश और कछुए में क्या हुई थी, रेस हुई थी, है ना। एक बार खरगोश और कछुए में क्या हुई थी, रेस हुई। अब बच्चों हुआ क्या, हुआ क्या, हुआ क्या, हम लोग बच्चों हर जो है दो सेकंड में चेक कर रहे हैं, हम हर दो सेकंड में देखने वाले हैं कि खरगोश कितना चल रहा है और जो है कछुआ कितना गति कर रहा है। बच्चों हुआ कुछ यूं कि जो खरगोश था, जो खरगोश था बेटा, वो पहले दो सेकंड में चार मीटर चला। खरगोश पहले दो सेकंड में चार मीटर चला। जो हमारा कछुआ था बेटा, जो कछुआ था बेटा, वो मात्र एक मीटर ही चल पाया। ऑब्वियस सी बात है, कछुआ है तो स्लो चलेगा, है ना। वेरी गुड। अब बच्चों ध्यान देना बेटा, हमने क्या करा, फिर से बेटा जी दो सेकंड बाद चेक किया, है ना बेटा। हमने अगले बेटा जी फिर क्या किया, दो सेकंड बाद चेक किया। जब हमने वापस से दो सेकंड बाद चेक किया तो बच्चों खरगोश बेटा इस बार चल चुका था दस मीटर और बेटा कछुआ चला था दो मीटर। यानी कि कहने का मतलब क्या हुआ बेटा, कहने का मतलब ये हुआ कि जब हमने दो सेकंड बाद देखा दो सेकेंड बाद देखा बेटा अगले दो सेकेंड में खरगोश ने कितना चला, दस में चार के बेटा कितना, छह मीटर। और बेटा कछुए ने कितना चला, मात्र एक मीटर। हमने बच्चों दो सेकेंड बाद वापस से चेक किया, इस बार खरगोश चला था बारह मीटर, यानी बच्चों क्या हुआ, अगले दो सेकेंड में चला दो मीटर। बेटा हमने कछुए के बेटा जी चेक किया तो कछुआ फिर से सिर्फ और सिर्फ एक मीटर ही चला था। वेरी गुड। हाँ, यानी कि बच्चों, यानी कि जो खरगोश क्या कर रहा है, कभी दो सेकेंड में ज्यादा चल रहा है, कभी दो सेकेंड में बिल्कुल रुक रहा है, है ना। कभी दो सेकेंड में ज्यादा चल रहा है, कभी दो सेकेंड में कम चल रहा है, कभी तो दो सेकेंड में चार मीटर चलता है, कभी दो सेकेंड में छह मीटर चलता है, कभी दो मीटर चलता है। पर जो कछुआ है बेटा, जो कछुआ है वो हर बार एक मीटर से ही चल रहा है, एक मीटर से ही चल रहा है। तो आप बताओ कौन एक समान गति कर रहा है, कौन असमान गति कर रहा है? जल्दी जल्दी जल्दी। वेरी गुड बेटा, असमान गति कर रहा है खरगोश, क्योंकि वो कभी ज्यादा चल रहा है, कभी कम चल रहा है, कभी ज्यादा चल रहा है, कभी कम चल रहा है। तो हम क्या बोलेंगे, खरगोश असमान गति कर रहा है। बट कछुआ बेटा क्या कर रहा है, एक समान गति कर रहा है, एक समान गति कर रहा है। बच्चों अब आप मुझे ये बताओ कि तुम कछुआ बनोगे या खरगोश? हाँ, तुम कछुआ बनोगे या खरगोश बनोगे? जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी, फटाफट से बताओ, फटाफट से बेटा जल्दी बताओ, तुम कछुआ बनोगे या खरगोश बनोगे? कछुआ या खरगोश, फटाफट से बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। कछुआ या खरगोश, जल्दी बताओ जल्दी से। हम्म, क्या बनोगे? टॉर्टोइज बनोगे? टॉर्टोइज बनोगे? नहीं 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 नहीं, कछुआ बनने का जमाना नहीं है यार। हम सब खरगोश बनेंगे, पर कौन सा खरगोश बनेंगे? जो सोता नहीं है, हम वो वाला खरगोश बनेंगे यार। हम सोएँगे ही नहीं, हम इस बार सोएँगे नहीं। ऐसा नहीं कि क्लास टेंथ में बहुत पढ़ रहे थे, इलेवेंथ में आते ही सो गए, इलेवेंथ में देखा अरे यार आईपीएल आ रहा है, जाओ यार, आज इलेवेंथ क्लास नहीं लेंगे ना। अगर बोर्ड एग्जाम होता, क्या बोर्ड एग्जाम में तुम ऐसा कर रहे थे? नहीं कर रहे थे। तो यानी कि बच्चों हम बनेंगे टॉर्टोइज नहीं बनेंगे, हम रैबिट ही बनेंगे, पर वो वाला रैबिट बनेंगे जो रास्ते में सोएगा नहीं। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छे, बहुत ही अच्छे। आगे बढ़ेंगे बच्चों, ध्यान सुनना बिल्कुल। अब बच्चों ध्यान से देखना, ये तो हमने बता दिया कि जो हमारा खरगोश है वो क्या कर रहा है बेटा जी, सॉरी कछुआ उल्टा हो गया, दोनों का उल्टा हो गया, नाम नाम जो है ना उल्टा हो गया। ये हमारा खरगोश है, और ये कछुआ है, ठीक है। अच्छा बच्चों एक बात बताओ, एक बात बताओ, हमने ये तो बता दिया कि जो कछुआ है वो एक समान गति कर रहा है, खरगोश असमान गति कर रहा है, ये तो हमने बता दिया है ना, डन बता दिया। अब बच्चों हम क्या करने वाले हैं, वेग निकालने वाले हैं। बेटा क्या निकालने वाले हैं, वेग निकालने वाले हैं, वेलोसिटी। अब बच्चों हमें ये देखनी है, हमें ये देखना है कि जो खरगोश है उसकी वेलोसिटी क्या चेंज हो रही है या फिर जो कछुआ है उसकी वेलोसिटी में क्या चेंज आ रहा है, ठीक है। बहुत ध्यान से बच्चों सुनना, वेरी गुड, बहुत ध्यान से देखना बेटा। वेलोसिटी क्या होती है बेटा, वेग बराबर होता है विस्थापन बटे समय, ठीक है। बच्चों ध्यान से देखो बेटा, बहुत ध्यान से देखना बेटा। पहला बच्चों पहले के लिए निकालो, चार बटे दो, दो दूनी चार, यानी बच्चों हम क्या कहेंगे, पहले बेटा ये कितने से चल रहा था, दो मीटर प्रति सेकंड से चल रहा था, टू मीटर प्रति सेकंड से चल रहा था। बच्चों अगले दो सेकंड बेटा देखो कितना हो जाएगा, दस में चार गए छह, छह बटे बेटा जी क्या हो जाएगा दो, दो तिहाई छह। बेटा अब क्या हुआ, इसका वेग बदल करके तीन मीटर प्रति सेकंड हो गया है ना। बच्चों बहुत ध्यान से सुनना बेटा, क्या हो रहा है, पहले दो सेकंड में चल रहा है दो मीटर प्रति सेकंड, अगले दो सेकंड में चल रहा है तीन मीटर प्रति सेकंड। अब बच्चों ध्यान से देखना, अगले दो सेकंड बच्चों देखो क्या होगा बेटा, ये हो जाएगा बारह माइनस बेटा दस, दस बेटा क्या होगा बेटा दो बटे दो, यानी बच्चों अगले बेटा जी दो, दो सेकंड में क्या हुआ, अब ये चल रहा है एक मीटर प्रति सेकंड से, वेरी गुड। अब बच्चों ध्यान से देखना, अगले बेटा दो सेकंड में क्या हो रहा है, पांच दो तीन, थ्री बाई टू यानी कि वन पॉइंट फाइव मीटर प्रति सेकंड। तो आप बच्चों अगर एक चीज यहाँ पर देख पा रहे हो, हाँ बच्चों अगर आप यहाँ पर एक चीज देख पा रहे हो, तो जो खरगोश है वो लगातार क्या कर रहा है, अपनी वेलोसिटी को चेंज कर रहा है। यानी जब वस्तु, बिल्कुल, यानी बच्चों जब हमारी वस्तु क्या कर रही होगी बेटा, जब हमारी वस्तु असमान वेग से चल रही, असमान गति कर रही होगी, तो वस्तु का बेटा जी वेग भी क्या होगा, बदल रहा होगा। ऑब्वियस सी बात है बच्चों, वेग बराबर होता है विस्थापन बटे समय। जब वस्तु समान समय अंतराल पे अलग-अलग दूरियां तय कर रही है तो बच्चों क्या होगा भाई, वेग भी बदल जाएगा। क्या ये बात सबको समझ में आ रही है? यानी कि हम कह सकते हैं, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि जो असमान वेग है बेटा, जो असमान वेग है वो कब मिलेगा, जब वस्तु असमान गति कर रही होगी। कह सकते हैं जब वस्तु असमान गति कर रही होगी तभी क्या होगा, असमान वेग मिलेगा। और बच्चों जब वस्तु असमान वेग से चल रही होगी बेटा तभी क्या होगा, तभी बेटा जी पिक्चर में एक्सेलरेशन आएगा। क्या आएगा, एक्सेलरेशन आएगा।
मैम आज जल्दी छुट्टी दे दे, मैच देखना है आईपीएल का। बेटा बिल्कुल दे दूँगी छुट्टी, 7:35 पे क्लास को एंड कर दूँगी, पर आपको बेटा जी बिल्कुल क्लास के एंड तक लगे रहना पड़ेगा। अगर क्लास के एंड तक नहीं रहोगे तो बेटा फिर गड़बड़ है, है ना। हाँ पक्का छोड़ दूँगी, जल्दी छोड़ दूँगी, आ जाओ। हाँ बिल्कुल आ जाओ बेटा, जरा ध्यान से देखना बेटा। अगर तुम सेम चीज कछुए के लिए निकालो तो आ जाओ इसके लिए देख लेते हैं बच्चों क्या इसका वेग बदल रहा है। देखो बेटा वेग बराबर क्या होता है, विस्थापन बटे समय। बच्चों कितना आ गया, यहाँ से बच्चों आ गया 0.5 मीटर प्रति सेकंड। बच्चे अगले के लिए निकालो सेम 0.5 मीटर प्रति सेकंड। यानी बच्चों हम क्या कह रहे हैं, जो हमारा कछुआ है वो एक ही गति से चल रहा है, एक ही वेग से चल रहा है। कहने का मतलब क्या है बेटा, कहने का मतलब ये है कि जब कोई वस्तु असमान गति कर रही होगी तभी वस्तु में क्या होगा, असमान वेग होगा। आगे बात समझ में? तो ये समझ में आया कि एक समान वेग और असमान वेग कब आएगा? जल्दी बताओ जल्दी से। ये क्लियर हो गया? हाँ जी बच्चे, फ्राइडे को भी क्लास चलेगी बेटा, फ्राइडे को भी क्लास होगी, वेंसडे को भी क्लास होगी, वेंसडे एंड फ्राइडे बेटा दोनों को ही क्लास होगी, डोंट वरी। आ गया समझ में कि जब वस्तु एक समान गति कर रही होगी तो वस्तु का वेग भी एक समान होगा, वेग बदल नहीं रहा होगा। जब वस्तु असमान गति कर रही होगी तभी क्या होगा, वस्तु का वेग भी बदल रहा होगा। चलो अब बच्चों बारी है एक्सेलरेशन की, त्वरण कहां पर आया? जिस टाइम पर आप बेटा इसको समझ रहे थे, असमान बेटा गति को समझ रहे थे, असल में तो एक्सेलरेशन तभी आ चुका था। हाँ जरा ध्यान से बच्चों देखना, जरा बच्चों ध्यान से देखना, ध्यान से देखना बच्चों। लेकिन उसके पहले बेटा, उसके पहले जरा आपको जो है कहानी देखनी होगी बेटा, कहानी देखनी होगी दो दोस्तों की। बेटा आपको कहानी देखनी होगी, बेटा आपको कहानी देखनी होगी दो दोस्तों की, एक है बंटी और एक है बबली, एक है बंटी और एक है बबली। आहा बेटा ध्यान से देखना, जरा ध्यान से देखो, बहुत ध्यान से देखना। बंटी और बबली कहानी से तुम्हें बहुत कुछ सीखने को मिलेगा बेटा, बहुत ही कुछ सीखने को मिलेगा। बंटी और बबली दो दोस्त थे, दोनों साथ रहते थे, सारा सारा दिन साथ साथ मैच देखते थे। तुमको लगता था कि अरे यार बहुत ही बढ़िया बात है ना। बंटी को लग रहा, लग रहा था कि यार बबली तो मेरे साथ ही रहता है, मैं जब आईपीएल देख रहा हूँ तो ये भी आईपीएल देख रहा है, जब मैं बाहर बर्गर खाने जा रहा हूँ तो ये भी बर्गर खाने जा रहा है। बिल्कुल बेटा जीएफ बीएफ नहीं बन गए, दोनों लड़के हैं बेटा, जीएफ बीएफ नहीं बन रहे, तुम्हारी जिंदगी में एक ही चीज बची है जीएफ बीएफ, इसके आगे बढ़ो, है ना। बहुत ध्यान से बच्चों देखना। हुआ ये कि जब रिजल्ट आया बेटा, जब रिजल्ट आया तो बेटा जी बंटी जो था उसके पैरों के तले जमीन खिसक गई, क्योंकि बच्चे बंटी के नंबर आए थे सौ में से दस, बबली के बेटा जो नंबर आए थे वो आए थे नब्बे बेटा, सौ में से नब्बे। बेटा तुम्हारे अगल बगल भी बंटी बबली हैं, तुम्हें लग रहा है कि अरे वाह दुनिया तो मैच देख रही है, लेकिन देख लो यहाँ पर कुछ लोग पढ़ रहे होंगे, कुछ लोग आज के दिन भी क्लास कर रहे होंगे, कुछ लोग लगातार पढ़ रहे होंगे, है ना। तुम्हारे आसपास भी बेटा बंटी बबली हैं। बिल्कुल बच्चों हुआ क्या, हुआ क्या बेटा, अब जो है ना बंटी को लगा कि यार मान लेते बबली के बीस नंबर आते, मान लो तीस भी आ जाते, मान लेता मैं, लेकिन इसके नब्बे नंबर आए हैं, सरासर धोखा हुआ है, सरासर धोखा हुआ है। उसमें बच्चों पता है कि इंतकाम लेने का सबसे जो बड़ा एक सबसे कह सकते हैं जो सबसे बड़ा हथियार है वो है पढ़ाई। तो भैया जो है बंटी ने क्या करा, बंटी जो है इस टाइम पर रात दिन पढ़ रहा था, रात और दिन पढ़ रहा था। बबली को ओवर कॉन्फिडेंस हो चुका था। बबली सोच रहा था कि जब बंटी मेरे साथ था तब मेरे पास न, तब मेरे नब्बे नंबर आ गए, अब तो ये भी साथ नहीं है, मैं टॉप कर जाऊंगा। बेटा बिल्कुल उल्टा हो गया। तभी कहते हैं गुरूर नहीं करना चाहिए बेटा, घमंड तो रावण का भी नहीं चला था, फिर तो हम इंसान हैं, है ना। बच्चों हुआ ये बेटा जो अगली बार बेटा आपने सुना भी होगा कि मेहनत बच्चों क्या होती है, रंग लाती है। और यस बंटी की भी जो बेटा जो मेहनत थी वो रंग लाई। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। यानी बच्चों क्या हुआ बेटा, जो बंटी के मार्क्स थे, देखो बेटा बंटी के मार्क्स बच्चे इस बार बढ़ गए और बबली के बेटा मार्क्स क्या हुए, घट गए। तो बच्चों सबसे पहली चीज तो बेटा जी ये है, जिस तरह से ये मार्क्स घट और बढ़ सकते हैं सेम उसी प्रकार से बेटा जी जो एक्सेलरेशन है बेटा जी देखो सेम उसी प्रकार से जो एक्सेलरेशन है वो बढ़ेगा और घटेगा भी, है ना। एक्सेलरेशन बेटा जी क्या होगा बेटा, एक्सेलरेशन बेसिकली वेग बढ़ता और घटता है, है ना। अब जरा बच्चों देखते हैं कि एक्सेलरेशन क्या है, ठीक है। बच्चे एक केस में है बेटा जी त्वरण और बच्चे एक केस में है मंदन, ठीक है। ध्यान से देखना, ध्यान से बच्चों समझना बिल्कुल। अब जरा बच्चों देखो, मैं आपको बेसिकली यही एग्जाम्पल देती हूँ क्योंकि एग्जाम्पल सबसे मुझे लगता है सबसे अच्छा एग्जाम्पल है। अगर आप बच्चों ध्यान से देख पा रहे हो तो शेर क्या कर रहा है ना, बहुत ही स्लो स्लो धीमे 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 आता है, बट एकदम से झपट्टा मारता है ना। बच्चों असल में क्या हो रहा है, असल में बच्चे हो क्या रहा है यहाँ, बच्चों ध्यान से देखो, शेर की चाल को ध्यान से देखो, है ना। शेर की बेटा देखो चाल और बेटा जी शेर की चाल को ध्यान से देखो तो आप बेटा देख सकते हो कि इसने क्या करा, एकदम से बेटा जी समय के साथ क्या हुआ, एकदम से बेटा जी समय के साथ जो है इसके वेग में परिवर्तन हो गया। पहले तो स्लो चल रहा था, फिर बेटा एकदम से तेज हो गया। बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड बेटा। लायन क्लेवर नहीं है, क्लेवर तो बेटा जी मोर है, देख रहे हो, है ना, कैसे मोर जो है मोरनी को रिझाने के लिए डांस कर रहा था, पर उसने एकदम से चौकन्ना था वो, देख लो ध्यान से, बहुत ही बढ़िया। हाँ जी, तो बच्चों इसका मतलब क्या है बेटा, त्वरण की डेफिनेशन क्या होती है बेटा, इसे बोलते हैं वेग परिवर्तन की दर।
वेग परिवर्तन की दर। यानी कि यदि समय के साथ वेग बदला, समय के साथ वेग बदला तो हम क्या बोलेंगे कि भैया जो है वस्तु में आ चुका है त्वरण, वस्तु में क्या आ चुका है, एक्सेलरेशन आ चुका है। बच्चों जरा, जरा पीछे एग्जाम्पल में चलते हैं, पीछे एग्जाम्पल में चलते हैं जरा। चलो बच्चों खरगोश के, खरगोश के पास चलते, चलते हैं। अब ये बताओ तुम्हारा काम है कि कछुए में एक्सेलरेशन था या खरगोश में एक्सेलरेशन था, जल्दी बताओ। हाँ, कछुए में एक्सेलरेशन था या खरगोश में, जल्दी जल्दी जल्दी। राम जी कह रहे मैम नाचूं क्या? बेटा जी तुम मोर थोड़ी हो, हैं, तुम तो लड़के हो, वैसे तो बेसिकली आजकल लड़के भी नाच रहे हैं, है ना, लेकिन आप देख लो वही तुम क्या हो, तुम मोर हो तो नाच लो, मोरनी हो तो मत नाचो। बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड, वेरी नाइस, बिल्कुल सही कहा बच्चे, बिल्कुल सही कहा, बिल्कुल सही कहा। हम क्या बोलेंगे कि खरगोश में क्या है, एक्सेलरेशन आ रहा है। कहां से आ रहा है? क्योंकि ये समय के साथ क्या कर रहा है, वेग बदल रहा है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया बेटा। कछुआ लगातार एक ही स्पीड से चल रहा है, हम क्या बोलेंगे बेटा, हम बोलेंगे बेटा जो कछुआ है इसमें कोई भी एक्सेलरेशन नहीं है, शून्य त्वरण। अब बेटा तुम्हारे लिए एक बहुत ही जोरदार, शानदार, बेहतरीन क्वेश्चन है, तो एक बार पहले कमेंट करके बता दो कि क्या तुम लोग तैयार हो। जल्दी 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 एक बार बता दो कि अब जो मैं बताने वाली हूं क्या उसके लिए तैयार हो। जल्दी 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 बेटा, तुम्हारे लिए एक चैलेंजर क्वेश्चन है, एक चैलेंजर क्वेश्चन है। हम्म, very good very good very good. ध्यान से देखो बच्चों, तो ये है एक एथलीट। बेटा ये क्या है, एक एथलीट है। और जो ये एथलीट है बेटा, बेटा जो ये एथलीट है ये बच्चों मान लो 100 मीटर प्रति सेकेंड की रफ्तार से चक्कर लगा रहा है। 100 मीटर प्रति रफ्तार से, 100 मीटर प्रति सेकेंड की रफ्तार से बेटा जी वृत्ताकार पार्क में चक्कर लगा रहा है। तो ये बताओ क्या इसमें एक्सेलरेशन है या नहीं है, जल्दी बताओ क्या इसमें एक्सेलरेशन है या नहीं है। बेटा इस गति में त्वरण होगा या नहीं होगा, यस और नो? इम्पॉसिबल, देख लो तुमसे ही पूछा है। नहीं होगा, नहीं होगा, सोच समझ लो, नहीं होगा कि होगा, होगा कि नहीं होगा, होगा या नहीं होगा, नहीं होगा। अच्छा क्यों नहीं होगा, क्यों नहीं होगा?
क्यों नहीं होगा? तुम कहोगे मैम इसलिए नहीं होगा, इसलिए नहीं होगा क्योंकि किसी भी पॉइंट पे ये लड़का यहाँ पहुँच गया तब भी 100 मीटर प्रति सेकंड से ही चल रहा है, दौड़ रहा है। यहाँ पहुँचा तब भी 100 मीटर प्रति सेकंड से ही चल रहा है, यहाँ पे तब भी 100 से ही, यहाँ पर तब भी 100 से ही, इसलिए इसमें एक्सेलरेशन नहीं होगा। क्या बोलो जनता, क्या बोल रही है, हाँ कि ना? जल्दी बताओ, जनता क्या बोल रही है, हाँ या ना? हाँ या ना? बिल्कुल सही कहा कि मैम एक समान गति में त्वरण जीरो होता है, चूँकि लड़का एक समान गति से जो है एक समान वेग से दौड़ रहा है, इसलिए जो है इसमें एक्सेलरेशन नहीं होगा। और इसीलिए कहते हैं, इसीलिए कहते हैं जो भेड़ चाल चलते हैं वो कभी जिंदगी में सक्सेसफुल नहीं हो पाते हैं। दुनिया कह रही हो कि बेटा ये चाँद है, अगर तुम्हें लग रहा है सूरज है तो बेटा दुनिया को देख के नहीं बोलना है ना यार, दुनिया तो यहाँ पे है ही पागल। दुनिया कह रही है कि मैडम जी एक समान गति से चल रहा है, लेकिन दुनिया की, दुनिया की तो आँखें बंद हैं, है ना। दुनिया को ये नहीं दिख रहा है कि यहाँ पर इसकी दौड़ने की दिशा इधर है, यहाँ पर इस पॉइंट पर इसकी दौड़ने की दिशा इधर है, इस पॉइंट पर दिशा इधर है, इस पॉइंट पर इधर, इधर दिशा इधर है, इस पॉइंट पर इधर, लगातार लगातार दिशा बदल रही है। अरे गधों सुन लो, लगातार क्या हो रहा है, दिशा बदल रही। किसकी दिशा बदल रही है? गति की दिशा बदल रही है मेरे लाल, गति की दिशा बदल रही है। बच्चों ध्यान सुनना, चूँकि गति की दिशा बदल रही है, हमें पता है, हमें पता है कि बच्चों तो वेग होता है बेटा, वेग में परिमाण और दिशा दोनों होते हैं ना बेटा, परिमाण दिशा दोनों होते हैं। चूँकि बेटा दिशा बदल रहा है तो हम क्या बोलेंगे, वस्तु का वेग भी बदल रहा है, वस्तु का वेग भी बदल रहा है। अगर दिशा बदली तो भी वेग बदलेगा बेटा, अगर परिमाण बदलेगा तो भी वेग बदलेगा। चूँकि यहाँ पर परिमाण तो नहीं बदल रहा है, बिल्कुल सही कहा, सौ से ही दौड़ पड़ा है, दौड़े पड़ा है, दौड़े पड़ा है, दौड़े पड़ा है, कोई रुक ही नहीं रहा है। लेकिन लाल देखो यहाँ पर दिशा तो बदल रही है ना भाई, भाई दिशा बदल रही तो हम क्या बोलेंगे कि वस्तु जो है एक समान गति से त्वरित है, क्या कह सकते हैं, एक समान त्वरित गति कर रही है, एक समान त्वरित गति कर, या कह सकते हैं कि इसमें क्या है, एक समान त्वरण है। अरे भैया समझ आया कि नहीं आया? सूर्य के चारों ओर हमारी पृथ्वी क्या कर रही है, चक्कर लगाए जा रही है, लगाए जा रही है, लगाए जा रही है। याद रखना एक समान त्वरित गति है, एक समान त्वरित गति है। बोलो हाँ कि ना? अश्मिता सिंह, ओ हेलो, मैंने स्पीड के लिए लिखा था। ओ my गॉड, मुझे कैसे पता चलेगा कि आपने स्पीड के लिए लिखा था, मैंने तो एक्सेलरेशन पूछा था। चलो चलो कोई बात नहीं, आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे। चलो नेक्स्ट बच्चों तो बारी है बेटा, देखो जरा ध्यान सुनना बेटा, जिस तरह से देखो अब ऑब्वियसली बच्चों बात है कि यार वेग बढ़ भी सकता है, वेग घट भी सकता है ना बेटा, वेग बढ़ भी सकता है और वेग घट भी सकता है। यहाँ तक बोले तो क्लियर हो गया।
यहाँ तक क्लियर हो गया? इरशाद मैम आईपीएल का टाइम हो गया बेटा, तू एक काम कर बेटा, तू निकल। अच्छा एक बात बताओ, अगर मान लो तुम, मान लो बच्चों लेट सपोज कि तुम्हारा विवाह है, मान लो तुम्हारा शुभ विवाह है, ठीक है, मान लो तुम्हारी शादी का दिन है, ठीक है, और मान लो उस टाइम पर हो, मान लो क्या पता यार, अपने को क्या पता फ्यूचर किसने देखा है, है ना बच्चों। मान लो कि उसी दिन जो है आईपीएल, मैं कह रही हूँ वर्ल्ड कप का फाइनल मैच आ रहा हो, क्या करोगे? शादी छोड़ के भाग जाओगे? दुल्हन से क्या बोलोगे कि रुको हम आते हैं, पहले मैच देख के आएंगे उसके बाद आके वरमाला पहनाएंगे, ऐसा करोगे? हैं? ऐसा करोगे? नहीं करोगे ना यार, ऑब्वियसली नहीं करोगे। उसी प्रकार से यार पढ़ लो पांच दस मिनट और, पांच दस मिनट बेटा और पढ़ लो। हम्म, चलो आ जाओ यहाँ पर फटाफट से। वो कह रहा है कि हाँ मैम हम कर भी देंगे बेटा, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बेटा। हम बेटा तुम्हारा, तुम्हारा नाम जो है ना हम यहाँ पे लेना चाहते नहीं है, पर हम जो है उम्मीद करते हैं कि तुम्हारी लड़की जो, जो होने वाली वाइफ हो उसके बारे में पता हो, है ना, ताकि शादी की डेट आगे आगे पीछे थोड़ा करवा ले, फिक्स करवा ले। चलो आगे आ जाओ, हाँ आगे आ जाओ बच्चों, जरा ध्यान से देखो। अब ऑब्वियस सी बात है कि जब हम लेट हो रहे होते हैं बेटा, देखो यहाँ पर दो केस हैं बेटा, दो केस हैं। एक तुम क्या हो रहे हो, स्कूल के लिए लेट हो रहे हो, है ना, ऑब्वियस सी बात है, स्कूल आईपीएल के लिए, आईपीएल के लिए लेट नहीं होगे, लेकिन स्कूल के लिए हम लेट हो जाते हैं, क्योंकि जब तक मम्मी चप्पल मारेगी नहीं दो तब तक हम बिस्तर छोड़ेंगे नहीं। स्कूल के लिए लेट हो रहे हैं, सकते नहीं हो रहे हैं, है ना, तुम्हारा डेली का ये स्कूल के लिए क्या हो रहा है, लेट हो रहे हो। और बच्चों हुआ क्या, एक बार बेटा जी क्या हुआ, मैं इस, दूसरा केस बच्चों क्या है, तुम आ रहे थे, तुम आ रहे थे, ठीक है, तुम आ रहे थे और बेटा जी क्या हुआ, मार्केट वाली रोड से गुजरना है तुम्हें, ठीक है बच्चों। लेट सपोज सब्जी मंडी के रास्ते से होके निकलना है बच्चा, फील करना, अगर फील करो तो समझ में आ जाएगा। सब्जी मंडी के रास्ते से होकर जाना है, रास्ते से होकर जाना है, ठीक है बच्चा, फील करना, फील करो, फील करो, फील करो बेटा। स्कूल के लिए जब तुम लेट हो रहे होगे क्या करते हो? हाँ शुरू करो बेटा, शुरू करो, सोचो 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 कि यार तुम किससे जा रहे हो, बाइक से जा रहे हो, तुम क्या कर रहे होगे, तुम क्या कर रहे होगे, लगातार अपनी स्पीड बढ़ा रहे होगे, है ना बच्चों। मान लो कि दस बज के एक मिनट पे तुम्हारी बाइक की स्पीड है चालीस किलोमीटर प्रति घंटा, दस बज के दो मिनट पे क्या हुआ, तुम्हारी जो स्पीड थी पचास किलोमीटर प्रति घंटा हो गई, अस्सी किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से सामने कोई भी आ जाए उड़ा देंगे, है ना, इस स्पीड से चल रहे हो, मतलब गाड़ी मतलब जो लेट नहीं होने चाहिए ना, बेइज्जती नहीं होनी चाहिए, कोई हमें डंडा जो है मारते हुए देख ना ले ना, हम उठक बैठक नहीं लगा सकते हैं, रास्ते में हम चाहे किसी को भी उड़ा दें, सल्लू भाई बन जाएंगे हम, हम उड़ा देंगे, जो रास्ते में आएगा उसको उड़ा देंगे, है ना। अब जब तुम ध्यान से देखो इस टाइम पर क्या हो रहा है बेटा जी, इस टाइम पर तुम देख सकते हो कि लगातार तुम्हारा वेग क्या हो रहा है, बदल रहा है, लगातार बेटा वेग आपका बदल रहा है। यानी बच्चों क्या हुआ, यानी कि आप देख सकते हो बच्चों वेग यहाँ पर बदल तो रहा है, पर बच्चे वेग बढ़ रहा है। तो जब हम वेग बढ़ाते हैं, जब बच्चे वेग बढ़ाते हैं तब क्या होता है? धनात्मक त्वरण होता है। जब बच्चों वस्तु का वेग बढ़ता है तो क्या होगा? धनात्मक त्वरण। ए बराबर v minus U upon T, अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग अपॉन समय। बहुत बढ़िया, वेरी नाइस, बहुत ही बढ़िया। चलो आ जाओ। मैम मैं तो साइकिल से जाती हूँ। बेटा तुम्हारी बात नहीं कर रहे बेटा, तुम्हारे अलावा भी यहाँ पर हैं कुछ लोग, है ना। चलो बहुत बढ़िया, आ जाओ। मानसी सही से समझी, हाँ बेटा बहुत बढ़िया, वेरी गुड, आ जाओ। अब बेटा जरा यहाँ पर देखो, अब जब तुम सब्जी मंडी से जा रहे हो तो तुम्हें तो पता है, लेकिन जो जो गैया है उसको नहीं पता है कि तुम आ रहे हो, है ना। इंसानों को मान लो पता चल जाता है कि ठीक है कोई इंसान निकल रहा है भाई ना निकले, लेकिन गाय माता कौन समझाए, गाय माता उन्हें कुछ नहीं आता। तो अब हुआ क्या बच्चे, मान लो मान लो तुम आ रहे थे 40 मीटर प्रति सेकेंड की रफ्तार से, किलोमीटर लिखो, मीटर से तो नहीं चलोगे तुम ऑब्वियसली। मान लो तुम 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आ रहे थे, एकदम से तुम्हारे सामने क्या हुआ, गाय माता प्रकट हो गई। क्या करोगे, क्या करोगे बताओ? अब उनको तो नहीं उड़ा दोगे, है ना, काहे कि उनको उड़ाओगे तो खुद हनुमान बन जाओगे, तो उनको तो उड़ाओगे नहीं, तो तुम क्या करोगे, एकदम से ब्रेक लगाओगे, है ना। वेरी नाइस, बिल्कुल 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 बिल्कुल। बच्चों क्या करोगे, ब्रेक लगाओगे। बच्चे जब तुम ब्रेक लगाओगे बेटा उस टाइम पर क्या होगा बेटा जी, तुम्हारा वेग बच्चों लेट सपोज एकदम से जीरो हो गया, है ना बेटा, मान लो एकदम से जीरो हो गया, या बच्चों लेट सपोज कि हमारा बेटा वेग क्या हुआ, कम हो गया, थर्टी, हमने धीरे धीरे वेग लगाया, पहले तीस हुआ फिर बीस हुआ, है ना। अब बच्चों क्या हो रहा है, वेग घट रहा है। तो याद रखना कि जब वस्तु का वेग घटता है तो क्या होगा, ऋणात्मक त्वरण होगा, जिसे हम कहते हैं मंदन। क्या कहते हैं, मंदन। मंदन को अंग्रेजी में बोलते हैं रिटार्डेशन। क्या बोलते हैं, रिटार्डेशन। क्या बोलते हैं, रिटार्डेशन। बहुत ही बढ़िया, यहां तक सबको समझ में आ गया, पक्का समझ में आ गया। अब बच्चों, हाँ अब बेटा ध्यान सुनना, ध्यान सुनना बिल्कुल। <clears throat> यार बच्चों देखो, अब यहाँ पर तुम्हें इतना तो समझ में आ गया है कि a बराबर v minus U upon T होता है, इतना तो समझ में आ गया होगा। अच्छा बच्चों एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट, एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट पता है क्या बच्चों, वेग बताओ कैसी राशि है, सदिश राशि है या अदिश राशि है, जल्दी बताओ, सदिश है या अदिश है? वैसे तो यहाँ पे लिख ही दिया है बच्चे, वेग कैसी राशि है, सदिश राशि है, बिल्कुल सही कहा बच्चे। वेग कैसी राशि, सॉरी त्वरण कैसी राशि है, सदिश राशि है। बेटा त्वरण सदिश क्यों है, क्योंकि बच्चे जो त्वरण है वो वेग पर निर्भर कर रही है और वेग कैसी राशि है, सदिश राशि है। क्योंकि वेलोसिटी क्या है बच्चों, अपनी सदिश राशि है, वेक्टर क्वांटिटी है, इसलिए क्या होगा, हमारी जो आ, हमारा बेटा जी जो वस्तु होगी जो एक्सेलरेशन होगा वो क्या है, सदिश राशि है। बच्चों क्या जो एक्सेलरेशन है क्या शून्य हो सकता है? तो यस, शून्य हो सकता है। अगर वस्तु एक समान वेग से चल रही होगी तो वस्तु में एक्सेलरेशन क्या होगा, जीरो होगा बेटा। वेरी गुड बेटा, एक्सेलरेशन क्या होगा, जीरो होगा। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छे, बहुत ही अच्छे। चलो आ जाओ। इसके बाद बच्चे एक बात बताओ, क्या एक्सेलरेशन नेगेटिव हो सकता है? तो हाँ जी, नेगेटिव हो सकता है। वस्तु का बेटा जी समय के साथ वेग घट रहा होगा, एक्सेलरेशन बच्चों क्या होगा, नेगेटिव आएगा, नेगेटिव आएगा। वेरी गुड, बहुत ही अच्छे, बहुत ही बढ़िया। बच्चों लास्ट बेटा पॉइंट, इसका विमीय सूत्र बता दो, जल्दी बताओ इसका विमीय सूत्र क्या होता है बेटा, इसका विमीय सूत्र क्या होता है, जल्दी बताओ। विमीय सूत्र बच्चों क्या होता है बेटा, विमीय सूत्र क्या होता है, कोई बता सकता है बच्चे विमीय सूत्र क्या होगा, जल्दी बताओ। अगर मैं आपसे पूछूं कि एक्सेलरेशन का विमीय सूत्र क्या है तो क्या बताओगे आप? एल टी माइनस का टू, वेरी नाइस, बिल्कुल सही कहा बच्चों। ध्यान से देखो बेटा, वेग का बेटा जो है बेटा विमीय सूत्र क्या होता है, एल टी की पावर माइनस वन होता है बच्चों। वेग परिवर्तन की दर बेटा, यानी कि बच्चों एक टी और आ जाएगा, ये टी ऊपर पहुंचेगा, एल टी की पावर माइनस का टू आ जाएगा। ये हो गया विमीय सूत्र। अगर कैलकुलस फॉर्म में लिखना हो बच्चों, अगर हमें कैलकुलस फॉर्म में इसका बेटा जी कैलकुलस फॉर्म में अगर हमें क्या लिखना है, इसका फॉर्मूला लिखना हो तो क्या लिखेंगे, differentiation of v with respect to time. यानी बच्चों अगर हम समय के सापेक्ष, समय के सापेक्ष अगर बेटा क्या करें, वेग का अवकलन कर दें तो हमें क्या मिल जाएगा, त्वरण मिल जाएगा। यानी बच्चों ये क्या हुआ, कैलकुलस फॉर्म में हो गया, ठीक है। ए बराबर dv अपॉन dt। बेटा ये मान लो कि ये क्वेश्चन बहुत ही आसान और बहुत इंपॉर्टेंट है कि वेग किस पर निर्भर करता है, क्योंकि जब हम बात करते हैं एक्सेलरेशन की तो वेग के बारे में आपको पता होना बहुत ही जरूरी है। तो वेग किस पर निर्भर करता है, परिमाण पर निर्भर करता है, दिशा पर निर्भर करता है, उपर्युक्त दोनों पर, या इनमें से कोई नहीं। बेटा आपकी स्क्रीन पर पोल आने वाला है तो जल्दी से फटाफट से आंसर देना है, और जब तक पोल नहीं आ रहा है तब तक बेटा जी आप कॉमेंट सेक्शन में भी आंसर कर सकते हैं। वेरी गुड, वेरी गुड, शाबाश, बिल्कुल सही कहा बच्चे, बिल्कुल सही कहा, शाबाश। यही उम्मीद भी थी तुम लोगों से। यार बच्चे जो वेग है वो दोनों पर निर्भर करता है, वेग एक सदिश राशि है, दिशा पर भी निर्भर करता है, परिमाण पर भी। अगर दिशा बदलेगी तो भी वेग बदलेगा, परिमाण बदलेगा तो भी वेग की वैल्यू बदल जाएगी। आगे बढ़ेंगे बच्चे, सेकंड क्वेश्चन। सब लोग देखना क्या तुम्हारे सारे क्वेश्चन सही निकल रहे हैं या नहीं निकल रहे हैं। बच्चे एकांक समय में वेग में परिवर्तन क्या कहलाता है? एकांक समय में वेग में परिवर्तन क्या कहलाता है? शाबाश, वेरी गुड। सबको आंसर करना है, सबको यार भागना नहीं है। हम क्लास 11 को भी फोर डालेंगे भाई, बस एक बार तू हिम्मत तो बांध, पीछे मत हटो, तुम्हें आएगा। बहुत ही बढ़िया।
वेरी गुड, बिल्कुल सही कहा बच्चों, बिल्कुल सही कहा। तो बेटा जी एकांक समय में वेग में परिवर्तन त्वरण कहलाता है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या एक्सेलरेशन शून्य हो सकता है? जल्दी, क्या एक्सेलरेशन शून्य हो सकता है? क्या त्वरण की वैल्यू जीरो हो सकती है कभी? जल्दी। हाँ बेटा देखो, इंग्लिश में ही वर्ड्स याद होने चाहिए, क्योंकि बच्चे बहुत बार ऐसा होगा कि आप लोग जब कॉलेज वगैरह में जाओगे वहां पर भी आप फिजिक्स पढ़ोगे तो बेटा वहां पर जो है ना मेनली आप इंग्लिश में ही पढ़ोगे, तो आपको ये टर्म, टर्मिनोलॉजीज आपको पता होनी चाहिए कि त्वरण को एक्सेलरेशन कहते हैं। बहुत ही बढ़िया, शाबाश बच्चों, बिल्कुल सही कहा कि भाई एक्सेलरेशन शून्य हो सकता है अगर वस्तु बेटा जी क्या चल रही हो, एक समान गति कर रही हो, यानी कि बच्चों समान समय अंतराल में बेटा समान दूरी तय कर रही होगी तो क्या होगा, वस्तु में वेग एक समान होगा। अगर वस्तु एक समान वेग से चल रही होगी तो त्वरण क्या होगा, शून्य होगा। बहुत ही अच्छे, आगे बढ़ेंगे बच्चों, अगला प्रश्न, क्या त्वरण ऋणात्मक हो सकता है? हाँ, क्या त्वरण ऋणात्मक हो सकता है? हाँ, ना, या फिर कुछ कहा नहीं जा सकता, इनमें से कोई नहीं। रीजन भी पता होना चाहिए। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड, शाबाश। तो बच्चों एक्सेलरेशन ऋणात्मक हो सकता है। बेटा कब ऋणात्मक होगा? जब जब हम ब्रेक मारेंगे, यानी कि बच्चों जब भी वस्तु क्या कर रही होगी, समय के साथ अपना वेग घटा रही होगी। जब जब वस्तु में समय के साथ वेग घट रहा होगा तब तब बच्चों क्या होगा, उसमें मंदन होगा। ऋणात्मक को क्या कहते हैं, मंदन कहते हैं। बहुत ही बढ़िया, आगे बढ़ेंगे बच्चों। यदि सड़क पर चलती हुई कार नियत रूप से अपना वेग परिवर्तित कर रही हो तो हम क्या बोलेंगे, वेग एक समान है, दूरी एक समान है, त्वरण एक समान है, या फिर चाल एक समान है। बच्चों ये प्रश्न दिमाग लगाने वाला है, ध्यान सुनना। बेटा मंदन को इंग्लिश में बोलते हैं रिटार्डेशन। वेरी गुड, शाबाश बेटा। बेटा मंदन को बोलते हैं शुभ, शबनम। हाँ बेटा रिटार्डेशन बोलते हैं। वेरी गुड। हाँ बच्चों इसके बाद जो है मैं तुम्हें एक ऐसी बात बताने वाली हूँ जो उन बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है या उन बच्चों का भविष्य बदल सकती है जो बच्चे सच में पढ़ना चाहते हैं, जो बच्चे सच में पढ़ना चाहते हैं। एक बार ये क्वेश्चंस करने के बाद बच्चों हम मैं आपको वो बात बताऊंगी, है ना बेटा। ये मान लेना कि मैं जो बात बोलने वाली हूँ ना आज की क्लास में, वो उसके लिए इंपॉर्टेंट है जो बच्चा सच में कुछ बनना चाहता है, कुछ करना चाहता है, मेहनत करना चाहता है। वेरी गुड बच्चों, अगर सड़क पर चलती हुई कार नियत रूप से अपना वेग परिवर्तित कर रही हो, यानी बच्चों पहले वो चल रही हो 10 मीटर पर सेकेंड से, फिर वो क्या करे बेटा, अपना वेग बदल ले, 2 सेकेंड में 20 मीटर पर सेकेंड कर ले, फिर बेटा जी 30 मीटर पर सेकेंड से चलने लगे, फिर 40। देखो वेग तो बदल रहा है पर निश्चित रूप से बदल रहा है। जब वस्तु का वेग निश्चित रूप से बदलता है तो बच्चों वस्तु में क्या होता है बेटा, त्वरण एक समान होता है।
वेग तो बदल ही रहा है ना यार, लेकिन जब जब वस्तु में एक समान रूप से वेग बदलता है, हम क्या बोलेंगे? वस्तु में एक्सेलरेशन होगा एक समान। बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ेंगे बच्चों, अगर कोई वस्तु एक समान गति से चल रही है तो कौन सा स्टेटमेंट सही है? उसमें त्वरण एक समान है, त्वरण असमान है, त्वरण शून्य है, गति परिवर्तित होगी या निश्चित समय के पश्चात होगी? जल्दी बताओ बच्चों। आपको मैं इसके पहले वाली जो क्लास थी बेटा उसमें एक्सेलरेशन पढ़ा चुकी थी, बस यही एक रीजन है बेटा कि मैं आपको ये Questions करवा रही हूँ एक्सेलरेशन वाले। जल्दी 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 फटाफट से। वेरी नाइस बेटा, देखो इस प्रश्न को बहुत ध्यान सुना। वेरी गुड बेटा माही त्यागी, बहुत ही शाबाश बेटा। हाँ बेटा राजदेव, मैं एक बार और समझाऊँगी, ये उन बच्चों के लिए था जिन्होंने पुरानी क्लासेस देख रखी थी। बहुत ही बढ़िया। जब कोई वस्तु एक समान गति से चल रही है बेटा क्या होगा? एक्सेलरेशन शून्य होगा ना। वस्तु एक समान गति कर रही है तो क्या होगा? वस्तु एक समान वेग से चल रही होगी। जब वेग बदलेगा ही नहीं तो एक्सेलरेशन क्या होगा? शून्य होगा। आगे बढ़ेंगे बच्चों, चलती हुई कार अगर या चलती हुई कोई वस्तु विरामावस्था में आ जाए तो उसका अंतिम वेग क्या होगा? जल्दी बताओ। हाँ, चलती हुई कार अगर या चलती हुई वस्तु विरामावस्था में आ जाए तो बेटा उसका अंतिम वेग क्या होगा? जल्दी फटाफट से, फटाफट से। बहुत ही बढ़िया, शाबाश, बिल्कुल सही कहा बच्चों। देखो अगर वस्तु विरामावस्था में आ जाएगी तो उसका अंतिम वेग क्या होगा बेटा? अंतिम वेग को v से दर्शाते हैं, ये जीरो होगा अगर वस्तु रुक गई है, है ना। बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ेंगे बच्चों, किस अवस्था में किसी वस्तु के औसत वेग का परिमाण औसत चाल के बराबर होता है? औसत वेग का परिमाण औसत चाल के बराबर होता है। जल्दी बताओ फटाफट से। और एक बात बताओ कि तुम लोग आते जाते क्यों रहते हो? पढ़ना है पढ़ो, नहीं पढ़ना है तो चले ही जाओ। ये आने जाने का मतलब क्या है? यहाँ पे कुछ क्या डांस चल रहा है क्या? ये गाने सुनने की आप बात चल रही है कि हाँ दो मिनट में अच्छा लगा तो ठीक है, नहीं तो हम चले जाएँगे। बेटा ये क्लास चल रही है और क्लास में शांति से बैठ के पढ़ना होता है, और शांति से बैठ के नहीं सुन सकते हो तो क्लास में आओ ही नहीं, सिंपल सी बात है। खुद को तसल्ली मत दो कि नहीं हम आए थे, हमने क्लास करी है, तुमने क्लास नहीं करी। दो मिनट, हर दो मिनट बाद क्लास में आ रहे हो, ये क्लास देखना नहीं है, सीरियस होके बैठ के पढ़ना होता है, ठीक है। और फिर तुम लोग कहते हो कि नहीं मैम हमारा पढ़ने मन नहीं लगता या हमारे नंबर नहीं आते, है ना। तुम ही रीजन हो बेटा उसका, कोई और नहीं है। किस अवस्था में किसी वस्तु के औसत वेग का परिमाण औसत चाल के बराबर होता है? याद रखना, औसत वेग और बेटा औसत चाल बराबर कब होंगे? जब वस्तु कहाँ चल रही होगी बेटा? किसी सरल रेखा में एक ही दिशा में चल रही होगी। बेटा वेग और चाल में सिर्फ और सिर्फ दिशा का बेटा जी डिफरेंस होता है। अगर दिशा बदल जाएगी तो वेग बदल जाएगा। बहुत ही बढ़िया। हम क्या कहेंगे? जब वस्तु सीधी रेखा में चल रही हो, एक ही दिशा में चल रही हो। बहुत ही अच्छे। किसी वस्तु की स्थिति अगर समय के साथ नहीं बदल रही है तो उसे क्या बोलेंगे बेटा?
वेरी गुड। हाँ बेटा, इसके बाद बस मैं आपको बताने वाली हूँ कि आज के लिए, आज की क्लास में क्या इंपॉर्टेंट अनाउंस करने वाली हूँ। हाँ बहुत ही इंपॉर्टेंट बेटा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सो, किसी वस्तु की अगर स्थिति जो है समय के साथ नहीं बदल रही है तो बच्चों इसका मतलब साफ साफ है बेटा वस्तु क्या है, रुकी हुई है। वेग का मान बेटा, वेग का मान हो सकता है जीरो हो सकता है, ऋणात्मक हो सकता है, धनात्मक हो सकता है, या इनमें से सभी। जल्दी बताओ फटाफट से, फटाफट से, फटाफट से। हाँ बेटा, वेग का मान क्या हो सकता है? वेग का मान क्या हो सकता है? शून्य हो सकता है, ऋणात्मक हो सकता है, धनात्मक हो सकता है, या इनमें सभी। बेटा वेरी गुड बच्चे, वेरी गुड। बेटा वेग होता क्या है? तो वेग और कुछ नहीं बल्कि विस्थापन की दर होती है। बेटा विस्थापन की दर यानी कि हम कह सकते हैं एकांक समय में वस्तु में जो विस्थापन तय किया है उसे बोलते हैं बच्चे वेग। बेटा वेग बराबर क्या होता है? विस्थापन बटे समय होता है। विस्थापन क्या है बच्चों? सदिश राशि है। विस्थापन जीरो हो सकता है, विस्थापन निगेटिव हो सकता है। और बच्चों आप एक बात बताओ, अगर विस्थापन निगेटिव हुआ तो वेग भी निगेटिव होगा। बेटा विस्थापन अगर बेटा जी जीरो हुआ, शून्य हुआ तो वेग भी शून्य हो जाएगा। तो हम क्या बोलेंगे? इनमें से सभी बेटा पॉजिटिव तो आपको पता ही है, ठीक है। बहुत ही अच्छा बेटा, स्टार्ट कर रही हूं मैं, हाँ स्टार्ट कर रही हूं मैं बच्चों। अब आप लोगों को जल्दी से कमेंट करके एक चीज बतानी, फटाफट, टाइम नहीं अपने पास इतना। कमेंट करके आपको इतना बताना है कि तुम में से कितने बच्चे जेई या NEET के लिए बहुत ही सीरियस होकर पढ़ाई कर रहे हैं। जेई या NEET के लिए कितने बच्चे बहुत ही सीरियस होकर पढ़ाई कर रहे हैं, जल्दी बताओ। जेई या NEET के लिए बेटा handsome boy, okay bye friends bye. बेटा अभी तो क्लास स्टार्ट हुई है। तुम में से कितने बच्चे जेई या NEET की प्रिपरेशन, अगर जेई की प्रिपरेशन कर रहे हो कमेंट में लिखना जे डबल ई, अगर NEET की प्रिपरेशन कर रहे हो कमेंट में लिखना NEET. जल्दी, बहुत ही इंपॉर्टेंट। हाँ <clears throat> जे डबल ई, हाँ NEET, ओके बहुत ही बढ़िया, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, ओके। सो बच्चों मेरी बात को बहुत बेटा बहुत गौर फरमाना, जेई और NEET में जिस तरह का कंपटीशन है उस कंपटीशन को देखते हुए अपन एक चीज बेटा जी डिसाइड करिए, मतलब मेरे दिमाग में एक आइडिया आया हुआ है। मैं देखो पहली चीज तो ये है कि इस क्लास में मान लो 200 बच्चे हैं, बेटा जरूरी नहीं है कि 200 में से 200 बच्चा पढ़ना चाहता हो, ठीक है, यहाँ पर दिख भी जाता है 200 में से मुश्किल से मुझे लगता है कि 60 या 70 बच्चा ऐसा होता है जो बहुत ही ज्यादा सीरियस होता है पढ़ने के लिए, जो मेहनत करने के लिए तैयार होता है। बातें सुनना सबको अच्छा लगता है, हाँ सपने देखना सबको अच्छा लगता है, पर मेहनत करना सबको अच्छा नहीं लगता। मुझे पता है कि 200 में से 60 या केवल 60 या मैंने ज्यादा नंबर बोल दिया है, साठ या सत्तर बच्चा ही ऐसा होगा जो सच में मेहनत करना चाहता है। और अगर इन साठ या सत्तर बच्चों के साथ मेहनत कर दी जाए, अगर इन साठ या सत्तर बच्चों को अलग से क्लास लेके पढ़ा दिया जाए तो शायद ये बच्चे रैंक निकाल देंगे। सो बच्चों, मैं आपको पहले ही बता दूं कि मैं स्टार्ट करने वाली हूं एक एक्स्ट्रा बैच, वो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट होगा, कोई पैसे नहीं होंगे, एक रुपए फीस नहीं लगेगी, एक रुपए भी बेटा जी आपके जो है फीस नहीं लगेगी। और जो ये साठ या सत्तर बच्चे हैं, इनमें से मैं नंबर और कम करूंगी ऑब्वियसली। जैसे सुपर थर्टी का नाम सुना ना, बस ऐसे मान लो कि मैं सुपर थर्टी या सुपर फिफ्टी जो है एक क्लास चलाऊंगी सिंपल। आपको देखो, अब इस सुपर थर्टी या सुपर फिफ्टी जितने बच्चे होंगे ये वही बच्चे होंगे। इसका अगर तुम्हें इस तीस या पचास बच्चों का हिस्सा बनना है, पहली चीज तो ये कि जिन बच्चों ने होमवर्क में सबसे ज्यादा क्वेश्चन सही करे होंगे, आप सबको पता है बेटा लिंक में होमवर्क दिया रहता है, जैसे ही आप वो होमवर्क अटेम्प्ट करते हो हमारे पास डेटा आ जाता है कि कितने बच्चे ने दस क्वेश्चन सही करे हैं, किसने जो है सारे सारे क्वेश्चन सही किए हैं। तो बेटा जो हर क्लास में होमवर्क बिल्कुल सही करेगा, पहली चीज तो ये उन बच्चों का, उन बच्चों को हम लोग सेपरेट करके उनका एक अलग टेस्ट लेंगे। फिर से सुनना, उन जो है बेटा जो बच्चे हर दिन होमवर्क कर रहे होंगे और होमवर्क में जो पूरा होमवर्क सही कर रहे होंगे ना, पूरा होमवर्क बिल्कुल करेक्ट कर रहे होंगे, उनका अलग से टेस्ट लिया जाएगा। पहले ही बता दूं, टेस्ट बहुत अच्छे लेवल का होगा। अगर जे या NEET की प्रिपरेशन करनी है तो ऑब्वियस सी बात है बेटा जो टेस्ट होगा वो उसी लेवल का होगा। अब उन टेस्ट में जो बच्चा, जो बच्चा उस टेस्ट को क्रैक कर लेगा वो बच्चा इसका हिस्सा बन जाएगा। और रेगुलर इन बच्चों का टेस्ट लिया जाएगा, क्लासेस से भी टेस्ट लिया जाएगा। तो बेसिकली जो हर दिन अच्छा करेगा वो इस बैच का हिस्सा बन सकता है, ठीक है। तो बच्चों ये बैच मैं अनाउंस करूंगी, बेसिकली जो टेस्ट है वो मैं अनाउंस करूंगी एक हफ्ते बाद। तो बेसिकली अभी एक हफ्ते का डेटा मैं उठा के देखूंगी कि कौन बच्चे ऐसे हैं जो हर दिन होमवर्क बिल्कुल सही कर रहे हैं। नंबर ऑफ होमवर्क के क्वेश्चन मैं बढ़ा दूंगी, हर दिन बेटा कम से कम मैं दस क्वेश्चन आपको दूंगी, जो दस में से मान लो नौ क्वेश्चन बेटा मिनिमम नौ का टारगेट है, और होमवर्क में मैं वही क्वेश्चन देती हूँ जो क्लास में पढ़ाती हूँ। तो जो बच्चा हर दिन एक हफ्ते तक नौ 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 क्वेश्चन सही कर रहा होगा उसका मैं अलग से टेस्ट लूंगी, और उस टेस्ट का जो बच्चा टॉपर निकलेगा, जो टॉप ट्वेंटी टॉप थर्टी बच्चे निकलेंगे, उनकी स्पेशल क्लासेस लगेंगी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। अब एक बात बताओ, खुश हो? करो, करने के लिए तैयार हो? तैयार हो करने के लिए? पक्का करने के लिए तैयार हो? पक्का?
वेरी गुड, शाबाश, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। सो स्टार्ट करते हैं, ये तभी कर पाओगे तो बेटा तुम पढ़ोगी शांति से, ठीक है। चलो बहुत ही बढ़िया। हाँ अब स्टार्ट करते हैं। हाँ बिल्कुल बेटा आज से ही स्टार्ट है, स्टार्ट करते हैं। बहुत ध्यान सुनना, बहुत ध्यान से बच्चों सुनना। एक्सेलरेशन होता क्या है? तो बच्चों मैंने आपको कहानी सुनाई थी बेटा बंटी और बबली की। तो वहां पर मैंने क्या बोला कि भाई जो बंटी है उसके मार्क्स बेटा जी क्या होते हैं, जो अगला सेमेस्टर होता है उसमें बढ़ जाते हैं। जो बेटा बबली होता है उसके मार्क्स क्या होते हैं, घट जाते हैं। तो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था कि जैसे मार्क्स पढ़ने से बढ़ सकते हैं या मार्क्स बिना पढ़े घट सकते हैं, उसी प्रकार से बच्चों त्वरण क्या है, बढ़ भी सकता है, मतलब जो बेसिकली वेग है वो बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है। वेग कब बढ़ेगा बेटा? जब मान लो हम कोई फोर्स लगाएंगे। अभी आपके आगे आप लोग पढ़ोगे अपना जो है आ, जो अपने लॉज ऑफ मोशन है उसमें आप लोग पढ़ोगे कि जैसे हम लोग फोर्स लगाते हैं, फोर्स के कारण क्या होगा, वेग में परिवर्तन होता है। तो हमें बेसिकली इतना ध्यान रखना है कि अगर वेग बढ़ेगा, अगर वेग बढ़ेगा तो क्या होगा बेटा जी, तो धनात्मक एक्सेलरेशन आएगा। वेग घटेगा तो बच्चों क्या होगा, ऋणात्मक एक्सेलरेशन आएगा। तो बच्चों यहाँ पर मैं आपको एग्जांपल दिया था कि अगर आप तुम ध्यान से देखो तो जो ये टाइगर है बेटा जिसने क्या किया, एकदम से वेग बढ़ाया है ना। तो बच्चे बेसिकली जो है, बेसिकली जो बेटा एक्सेलरेशन है, अब ये क्वेश्चन सॉल्व करवाऊंगी लेकिन उसके पहले जरा समझ लो बच्चों, त्वरण और कुछ नहीं बल्कि क्या है, वेग में परिवर्तन की दर है, है ना, वेग में परिवर्तन की दर। यानी कि अगर समय के साथ, समय के साथ वेग बदल रहा है तो क्या होगा, हम क्या बोलेंगे कि भाई जो है हमारी वस्तु में क्या है, एक्सेलरेशन है। लेट सपोज कि आप लोग चल रहे थे 30 मीटर पर सेकेंड से, है ना, 30 मीटर पर सेकेंड से चल रहे थे, दो सेकेंड बाद क्या हुआ, दो सेकेंड के बाद बेटा आपका जो वेग है बेटा वो बदल कितना हो गया, 40 मीटर पर सेकेंड हो गया। समय के साथ वेग बदला तो हम क्या बोलेंगे, वस्तु में त्वरण है। बेटा वस्तु में क्या है, त्वरण है। अब बच्चों ध्यान सुना, फॉर्मूला क्या होता है, तो a बराबर होता है v minus u upon t। बेटा क्या होता है, a बराबर v minus u upon t। V क्या है, अंतिम वेग है बेटा, u क्या है, प्रारंभिक वेग है बेटा, t क्या है, समय है। मैंने आपको बताया था कि जो वेग है वो बढ़ भी सकता है और घट भी सकता है। तो जब बच्चों वेग घटेगा तो हम क्या बोलेंगे, वस्तु में ऋणात्मक त्वरण है, है ना। बाकी आपको पता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर बेटा जी क्या होता है भाई, इसका जो है मात्रक होता है, इसकी विमा हम लोग जानते हैं एल टी की पावर माइनस का टू, ये हम जो हमारा जो है विमीय सूत्र होता है, ठीक है। और बच्चों अगर हमें अवकलन के फॉर्म में लिखना हो तो इसको हम इस तरह से बेटा लिख सकते हैं, इस तरह से। अगर हम वेग का समय के सापेक्ष क्या कर दें, अवकलन कर दें, तो हमें क्या मिल जाएगा बेटा, तात्क्षणिक त्वरण मिल जाएगा बेटा। तात्क्षणिक बेटा मतलब क्या है, तात्क्षणिक बेटा मतलब सिंपल सा है कि हमें उसी मोमेंट का, बहुत ध्यान सुनना बेटा, उसी मोमेंट का हमें एक्सेलरेशन पता चल जाएगा। क्या करना होगा बेटा, वेग का हमें क्या करना होगा, अवकलन करना होगा। अब जरा बच्चों इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन बहुत आसान है, है ना। सब लोग शांति से एक बार क्वेश्चन को पढ़ेंगे। आरजू मैम I am ज्यादा लेट हो गई। बेटा जब लेट, आपको पता है क्लास सात बजे स्टार्ट होती है तो सीरियस क्यों नहीं होते हो क्लास के लिए, फिर बोलते हो समझ नहीं आया। सात बजे के बाद आओगे कोई मतलब नहीं है बेटा, मैं बता रही कोई मतलब नहीं है क्लास का। चलो ध्यान सुनना, हाँ तो बच्चों ध्यान सुनना, प्रश्न क्या कह रहा है। सो हमारा क्वेश्चन ये कह रहा है कि एक वस्तु 16 मीटर की दूरी 4 सेकंड में तय करती है, पुनः 16 मीटर की दूरी 2 सेकंड में तय करती है, तो वस्तु की औसत चाल क्या होगी। बच्चों जल्दी से कमेंट सेक्शन में फॉर्मूला लिखो, हाँ जल्दी फटाफट से। ये कौन सा लेसन है मैम? बेटा सेकेंड चैप्टर चल रहा है, motion in a straight line. जल्दी, मैं मोटी नोटिफिकेशन ही नहीं मिली बेटा। सात बजे क्लास होती है हमारी, मंडे को होती है, वेंसडे को होती है, फ्राइडे को होती है, दिन ध्यान रखो ना। बहुत ही अच्छे, आ जाओ, वेरी गुड। तो बच्चों औसत चाल का, औसत चाल का फॉर्मूला क्या होता है? वस्तु द्वारा तय की गई कुल दूरी, वस्तु द्वारा तय की गई कुल दूरी बटे उस दूरी को तय करने में लगा कुल समय। फिर से सुनना, तय की गई कुल दूरी बटे उस दूरी को तय करने में लगा कुल समय। बहुत ही सिंपल सा फॉर्मूला है, जो वैल्यू रखी है उसको अप्लाई कर दो। बेटा कुल दूरी क्या है, देखो पहले 16 मीटर चली, बाद में भी वो 16 मीटर ही चली है, तो 16 प्लस 16। बेटा कुल समय क्या है, देखो पहले 16 मीटर दूरी वो चली है 4 सेकंड में, तो 4 लिख दो। बेटा बाद की 16 मीटर दूरी किसमें चली है, 2 सेकंड में चली है, तो यहाँ से क्या हो जाएगा बत्तीस बटे छह। ठीक है, simple, very good very good. बत्तीस बटे छह मीटर पर सेकंड औसत चाल है बेटा, ये आ जाएगा। सही है, सबसे सॉल्व हो गया, very good. 5.34, very good, बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ेंगे बच्चों, ये क्वेश्चन बहुत आसान था बेटा। इस प्रश्न को सब लोग पढ़ेंगे ध्यान से, इस प्रश्न को सब लोग ध्यान से पढ़ेंगे, ठीक है। Very good very good very good. हाँ बच्चों क्वेश्चन कह रहा है कि उषा, बहुत ध्यान सुनना, ये वो क्वेश्चन है जिसमें तुमसे औसत चाल और औसत वेग पूछा गया है, ठीक है। देखो कह रहा है उषा 90 मीटर लंबे तालाब में, तो बच्चों ये मान लो कोई तालाब है, लेट सपोज बच्चों ये क्या है, तालाब है। तालाब बच्चों कैसा है, 90 मीटर लंबा है, ठीक है। अब कह रहा है कि जो उषा है वो कह रहा है कि 90 मीटर लंबे तालाब में तैरती है, एक सिरे से दूसरे सिरे तक सरल रेखीय पथ पर चल रही है बच्चों, बिल्कुल सीधा सीधा जा रही है और वापस आती है। देखो ध्यान सुनना, कह रहा है पहले वो एक सिरे से दूसरे सिरे गई है और फिर लौट के आई है। पहले वो गई है फिर वो लौट के आई है। कह रहा है कि इस प्रकार से उसने 180 मीटर की दूरी तय करी। देखो ये ना भी देता तो हम ज्ञात कर लेते। 90 मीटर गई है, 90 मीटर आई है। बेटा जाने में 90, आने में 90, बेटा टोटल कितना हो गया? 180 मीटर की दूरी। अब कह रहा है कि एक मिनट में तय करती है। जो बेटा इसको ये पूरी दूरी तय करने में जो बेटा टाइम लगा है वो क्या है? एक मिनट का टाइम है। प्रश्न कह रहा है औसत चाल और औसत वेग ज्ञात करो। बहुत ही बढ़िया बच्चों, औसत चाल क्या होती है बेटा? औसत चाल होती है कुल दूरी बटे उस दूरी को तय करने में लगा समय। बेटा सब लोग सॉल्व करना, नहीं सॉल्व करोगे बेटा नहीं आएगी फिजिक्स, पहले ही बता रही हूँ। इलेवेंथ की फिजिक्स ऐसी नहीं है कि तुम याद कर लो, याद नहीं, याद करोगे बेटा याद ही करते रह जाओगे, कभी नहीं आएगी फिजिक्स, पहले ही बता रही हूँ। मैथ्स लगेगी, चाहे तुम भले बायोलॉजी तुमने सब्जेक्ट लेके रखा हो, बेटा बेसिक मैथमेटिक्स तुम्हें आनी चाहिए, नहीं तो बेटा जी फिजिक्स में नैया पार नहीं होगी। और NEET हो चाहे जेई, बिना फिजिक्स केमिस्ट्री के क्रैक नहीं हो सकता है, मैं पहले ही बता दूं। चाहे मैथ बहुत अच्छी आती हो, चाहे बायो बहुत अच्छी आती हो, अगर फिजिक्स केमिस्ट्री नहीं कर पाओगे बेटा एक को कुछ नहीं, मतलब कुछ होगा ही नहीं, तुम ये मान लो। बेटा कुल दूरी कितनी है? दो, कुल दूरी 180 है बेटा, समय एक मिनट है। बहुत ध्यान से बच्चे सुनना। देखो बेटा दूरी मीटर में है तो हम लोग क्या करेंगे, समय को सेकंड में चेंज करेंगे। एक मिनट में 60 सेकेंड होते हैं बेटा, कितना आ गया? छह तिक अठारह। औसत चाल कितनी आ गई? 3 मीटर पर सेकंड आ गई। अब बच्चों प्रश्न कह रहा है औसत वेग निकालो। बच्चों औसत वेग क्या होता है बेटा? तो औसत बेटा वेग बराबर होता है कुल विस्थापन बटे समय। जल्दी से कमेंट करके बताओ कि विस्थापन कितना है बेटा। कुल विस्थापन क्या है? विस्थापन क्या है? विस्थापन क्या होता है? अंतिम स्थिति माइनस प्रारंभिक स्थिति। हमारी वस्तु, मान लो बच्चों हमारी जो उषा है वो इस पॉइंट से गई है, यहां से गई है, यहां पर आएगी तभी तो एक चक्कर कंप्लीट हुआ। वेरी गुड। चूंकि बच्चों वो जहां से चली थी वहीं पर आ गई, विस्थापन क्या हो गया? शून्य हो गया, विस्थापन जीरो हो गया बेटा। अपॉन बेटा टाइम करो बेटा पूरा क्या हो जाएगा? जीरो आ जाएगा। हम क्या बोलेंगे? जीरो मीटर पर सेकेंड। किसी को दिक्कत? वेरी गुड, शाबाश, बहुत ही बढ़िया। किसी को टफ लग रहा है? नहीं लग रहा? वेरी गुड, शाबाश, बहुत ही बढ़िया।
वेरी गुड वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ेंगे, सबको यहाँ तक क्लियर हो गया, पक्का क्लियर हो गया, वेरी गुड। आगे बढ़ेंगे बच्चों, अब जरा इस प्रश्न को सॉल्व करते हैं, इसमें एक्सेलरेशन निकालना है। हाँ वेरी गुड बच्चे, इस क्वेश्चन का अपने को एक्सेलरेशन निकालना है। देखो प्रश्न क्या कह रहा है। वेरी गुड, सबसे सॉल्व होगा यार, एक बार तुम लोग कॉपी पे पेन चलाओ तो थोड़ा सा जो है ना मक्कारी को दूर हटा करके दिमाग में बिठा के यार ठीक है मैं पढ़ूँगा ही पढ़ूँगा, पढ़ना ही पड़ेगा, कोई ऑप्शन ही नहीं है। एक बार ये बोल दोगे ना अपने आप पेन चलेगा कॉपी में। एक बार खुद से बोल के तो देखो, खुद को प्रिपेयर तो करो पढ़ने के लिए। बेटा वो प्रश्न कह रहा है, एक बस की गति पांच सेकेंड में अस्सी से घटकर साठ हो जाती है, यानी पहले बस अस्सी से चल रही थी, यानी बच्चे पहले बस अस्सी से चल रही थी, फिर बेटा क्या हुआ, पांच सेकेंड बाद उसका वेग घट के साठ हो गया। बेटा समय के साथ वेग घटा है, हमें पता है यहाँ पर बेटा क्या होगा, यहाँ पर बच्चे जो है एक्सेलरेशन क्या होगा, निगेटिव होगा, ऋणात्मक त्वरण होगा। ठीक है, बहुत ही बढ़िया। आ जाओ आ जाओ आ जाओ। देखो बच्चों समय कितना दिया है, पांच सेकेंड का दिया है, अस्सी किलोमीटर प्रति सेकंड। बेटा ये क्या है, प्रारंभिक वेग है, कितना, अस्सी दिया हुआ है, कितना दिया है, किलोमीटर प्रति घंटा दिया हुआ है। कह रहा है घटकर साठ किलोमीटर प्रति घंटा हो जाता है। बच्चों अंतिम वेग कितना दिया है, सिक्सटी किलोमीटर पर आवर। अब कह रहा है कि भैया बस का त्वरण ज्ञात करो, ए बराबर क्या करोगे, v minus U upon T करोगे। लेकिन बच्चों बहुत ध्यान से करना, बहुत ध्यान, अरे नहीं देखो ये देखो, शाबाश, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। यहाँ पर देखो, देखो कुछ बच्चों ने क्या किया है। अरे मैडम जी अभी हम निकालते हैं आंसर, v है कितना, साठ है, u है अस्सी बटे पांच। मैडम जी अभी निकालते हैं हम आंसर, पांच चौको बीस, मैम चार किलोमीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। कितने बच्चे बोल रहे हैं आंसर है, कितने बोल रहे हैं फोर मीटर पर सेकंड आंसर है, फोर मीटर पर सेकंड स्क्वायर। हाँ कितने बच्चे बोल रहे हैं, जितने ये बोल रहे हैं ना सब गलत बोल रहे हो। अरे मूर्खों, यहाँ पर देखो ना ये किलोमीटर प्रति घंटा है, समय सेकंड में दिया है, कुछ भी कर दोगे क्या है? एक बात बताओ, एक हजार किलोमीटर में क्या तुम दस मीटर जोड़ सकते हो? हैं, एक हजार किलोमीटर में दस मीटर जुड़ जाएगा? यही तो गलतियां होती हैं तुमसे, यही छोटी छोटी गलतियां तुम लोग करके आओगे। बहुत बढ़िया, शाबाश मैम। अभी देखो हमारी स्पीड आपसे ज्यादा तेज है। वेरी गुड, शाबाश बच्चे, यही करके आना, यही गलती, यही गलती तुम्हें डुबवाएगी। हाँ अब हम करेंगे क्या बेटा जी, किलोमीटर प्रति घंटे को बेटा मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए पांच बेटा जी गुणा करते हैं पांच बटे अठारह का। बेटा क्या करेंगे, इंटू फाइव बाई एटीन करेंगे। तो यू बेटा लिख दो अस्सी गुणे पांच बटे अठारह कर दो। बेटा वी कितना है, साठ गुणे पांच बटे अठारह कर दो। सॉल्व कर लोगे, सॉल्व हो जाएगा। नहीं सॉल्व करना, अगर ऐसे नहीं करना है तो समय को तुम घंटे में चेंज कर लो, तो अभी तुम्हारा आंसर आ जाएगा। सॉल्व कर लोगे? अब सॉल्व कर लोगे, कैलकुलेशन आराम से घर पे बैठे कर लेना और इसका आंसर मुझे कमेंट करके बताना कि कितना आ रहा है, ठीक है। इसका आंसर मुझे कमेंट करके बताना। बहुत ही बढ़िया, very good very good very good. आगे बढ़ेंगे बच्चों। बेटा ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान सुनना। वेरी गुड, हाँ सब लोग सॉल्व कर लेना। वेरी गुड बच्चे, इस प्रश्न को सब लोग पढ़ेंगे, एक बार पहले इस प्रश्न को पढ़ो। हाँ जल्दी जल्दी फटाफट से। हाँ बच्चे पहले ध्यान से पढ़ो इसको, क्वेश्चन को। मैम अवकलन करना सिखा दीजिए बेटा, मैं करा दूंगी, करा दूंगी, डोंट वरी, वेरी गुड करा दूंगी। बच्चों ध्यान सुनो, प्रश्न को पहले ध्यान से पढ़ो तभी सॉल्व होगा। क्वेश्चन कह रहा है कि विरामावस्था से बंटी अपनी साइकिल को चलाना शुरू करता है, यानी बच्चों पहले बंटी रुका हुआ था और फिर वो चलना शुरू करता है, ठीक है। यहाँ बच्चों देखो, ये इस क्वेश्चन को सॉल्व करने बेटा जी हमें जो है दो केस बनाने पड़ेंगे, दो स्थितियां हमें दी हुई हैं, पहले ही बता रही हूँ। प्रश्न को पढ़ोगे तभी समझ में आएगा। प्रश्न कह रहा है कि विरामा, यानी बच्चों पहले वो रुका हुआ था, फिर वो साइकिल चलाना शुरू करता है। तो कह रहा है कि विरामावस्था से बंटी अपनी साइकिल को चलाना शुरू करता है और 20 सेकंड में 5 मीटर पर सेकंड का वेग प्राप्त कर लेता है। तो बच्चों यहां पर लिखेंगे जब वो चलाना शुरू करता है, चलाना शुरू करता है। फिर कह रहा है कि वो इस प्रकार से ब्रेक लगाता है कि साइकिल का वेग अगले पांच सेकंड में कम होकर के तीन मीटर पर सेकंड हो जाता है। दोनों स्थितियों में क्या करना है बेटा जी, एक्सेलरेशन की गणना करनी है। तो यानी बच्चों जब वो जो है साइकिल चलाना शुरू कर रहा है तब हमें एक्सेलरेशन निकालना है, जब बच्चों वो क्या कर रहा है, ब्रेक लगा रहा है, तब हमें एक्सेलरेशन को निकालना है। तो यहां पर हम लोग लिखेंगे दोनों स्थितियां, ब्रेक लगाने के बाद का एक्सेलरेशन निकालेंगे और साइकिल चलाने के बेटा जी बाद का एक्सेलरेशन निकालेंगे। पहली स्थिति में ध्यान से देखो बेटा, नहीं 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 बेटा अभिषेक, यहाँ पर ना आपको इक्वेशन, इक्वेशन नहीं लगानी है। हम्म, बेटा u बराबर v बराबर u प्लस एटी नहीं, सिंपल एक्सेलरेशन का ही सूत्र लग जाएगा, a बराबर v minus u upon t, उससे ही होगा। ध्यान सुनो बेटा, कह रहा है विरामावस्था से, बेटा इसका मतलब बच्चों तो पहले केस में क्या है, प्रारंभिक वेग शून्य है, बेटा क्या है, u बराबर जीरो है, चलाना शुरू करता है और 20 सेकेंड, यानी बच्चों समय कितना है, 20 सेकेंड में 5 मीटर पर सेकेंड का वेग प्राप्त करता है। अंतिम वेग कितना है, 5 मीटर पर सेकेंड। पहले तो ये समझ में आ गया।
ये समझ में आ गया? हाँ वही है बेटा, मुझे पता है, मुझे पता है। वेरी गुड बच्चों, लेकिन आपको मैंने अभी इक्वेशन ऑफ मोशन नहीं पढ़ाया तो इसलिए मैंने कहा कि उसको इग्नोर करो, है ना। आ जाओ, वेरी गुड बच्चे, वेरी गुड। यहाँ पर आगे अब बच्चों हम क्या करेंगे, पहले केस में सिंपल सा फॉर्मूला लगा दो, ए बराबर v minus u upon T. v कितना है, पांच है, u कितना है बेटा, शून्य है, t कितना है, ट्वेंटी है। बेटा a बराबर क्या होगा, पांच बटे बीस हो जाएगा, पांच एकम पांच, पांच चौको बीस, बेटा कितना आ जाएगा, zero point two five metre पर सेकेंड स्क्वायर। क्या यहां तक किसी को दिक्कत, क्या किसी को दिक्कत? वेरी गुड, आ गया बेटा। चार मीटर पर सेकेंड कैसे आ रहा है, चार मीटर पर सेकेंड कैसे आ जाएगा? हाँ अरे भैया बीस बटे पांच नहीं है, पांच बटे बीस होगा, पांच बटे बीस होगा भाई। Very good, zero point two five metre पर सेकेंड स्क्वायर। उसने चलना शुरू किया, जब कोई वस्तु विरामावस्था से चलना शुरू करती है प्रारंभिक वेग क्या होता है, शून्य होता है। अंतिम वेग कह रहा है कि बेटा जी बीस सेकेंड में उसका वेग कितना हो गया है बेटा, पांच मीटर पर सेकेंड हो गया है। एक्सेलरेशन क्या होगा, v minus u upon T. v कितना है, पांच है, u कितना है, जीरो है बेटा, t क्या है अपना, बीस है। सॉल्व करेंगे हमारा आंसर आ जाएगा। बहुत बढ़िया। क्लास कौन सी बेटा, हिमांशु हो जा, क्लास इलेवेंथ की चल रही है, अगर इलेवेंथ के हो तो रुको, अगर नहीं हो तो बेटा जी आप जा सकते हैं। बेटा जरा ध्यान सुनना, इसमें बहुत ध्यान देना क्योंकि यहां पर तुम लोग घबराओगे, है ना। सुनो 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 बच्चों, ध्यान सुनना, यहां पर अंतिम और प्रारंभिक वेग बहुत ध्यान से लेना पड़ेगा। तो प्रश्न कह रहा है कि बंटी ने साइकिल को चलाना शुरू किया जब वो पांच मीटर पर सेकेंड का वेग प्राप्त कर चुका था। बेटा जब उसका वेग पांच मीटर पर सेकेंड हो चुका था बेटा, तब हम लोग क्या करेंगे बेटा, जब उसका वेग पांच मीटर पर सेकेंड हो चुका था तभी हमने ब्रेक लगाया। कहने का मतलब क्या है कि जिस टाइम हम ब्रेक लगा रहे थे उस टाइम पर बेटा उसका प्रारंभिक वेग क्या होगा, तब बच्चे उसका प्रारंभिक वेग पांच मीटर पर सेकेंड लेंगे। जब वो इतना वेग प्राप्त कर चुका था तब उसने ब्रेक लगाया है। वेरी गुड बेटा, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छी, शाबाश। यार बेटा एक बात बताओ, अब है मैम प्लीज बताइए कि हम यहाँ पर v बराबर u प्लस एटी नहीं लगा सकते हैं। अरे एक बात बताओ, हमें एक्सेलरेशन जब निकालना है तुम अगर वो इक्वेशन लोगे तब भी तो तुम a ऐसे ही निकालोगे ना। अरे यार v बराबर u प्लस एटी करोगे, निकालना अपने को एक्सेलरेशन है बेटा क्या होगा, यही बेटा जी आ जाएगा। बेटा आएगा तो यही ना, आएगा तो यही ना, हाँ आएगा तो यही ना, सिंपल सी बात है। पता नहीं क्यों इतना एक्स्ट्रा दिमाग लगाना है।
चलो बहुत ही बढ़िया। अब बच्चों हुआ क्या, कह रहा है कि उसका जो वेग है वो तीन मीटर पर सेकंड में। सेकेंड केस में बच्चों टाइम क्या लेंगे बेटा, सेकेंड केस में जो टाइम लेंगे वो कह रहा है साइकिल का वेग अगले पाँच सेकंड में, अगले पाँच सेकंड में बेटा टी कितना है, पाँच सेकंड होगा, और बेटा वी कितना होगा, वी होगा तीन मीटर पर सेकंड। क्या ये बात समझ में आ गई? वेरी गुड वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शाबाश। अब बच्चों क्या करेंगे, a बराबर v minus u upon t। ये मत सोचना कि v छोटा है u बड़ा है तो लाओ हम u minus v upon t कर दें, गलत हो जाएगा। फॉर्मूला यही है, अंतिम माइनस प्रारंभिक वेग बटे समय। बहुत ही बढ़िया। अंतिम वेग बच्चों कितना है, तीन है, प्रारंभिक वेग बेटा कितना है, पांच है, समय कितना है बेटा, पांच है। कितना आ जाएगा बेटा, पांच में तीन के बेटा माइनस का दो बटे पांच। सॉल्व करोगे बेटा यहां से आ जाएगा माइनस का जीरो दशमलव चार मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। बेटा निगेटिव साइन तुमसे क्या कहना चाहता है? वेरी गुड बेटा, निगेटिव साइन तुमसे क्या कहना चाहता है बेटा, पांचों को बीस ही तो होगा तो जीरो पॉइंट फोर नहीं आ जाएगा? क्या करो बेटा, जीरो पॉइंट फोर आएगा ना बेटा, क्या कर रहे हो तुम लोग? हाँ बहुत ही बढ़िया बेटा। निगेटिव साइन तुमसे क्या कहना चाहता है? निगेटिव साइन तुमसे ये कहना चाहता है कि भैया वस्तु में क्या है, मंदन है। और तुम्हें थोड़ी देर पहले हम यही बताए थे कि जब ब्रेक लगाओगे वस्तु का वेग जब जब घटेगा तब तब बच्चों क्या होगा, वस्तु में मंदन होगा। क्या ये बात क्लियर होगी सभी को? वेरी गुड। कितने बच्चों सच सच बताना, कितने लोगों ने मेरे साथ साथ ही क्वेश्चन सॉल्व किया है? हाँ, जितने लोगों ने साथ साथ सॉल्व किया है सब यस बोलेंगे जल्दी। Very good very good very good. एक बार जल्दी से उसके बाद मैं स्टार्ट करने वाली हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, एक समान एक्सेलरेशन और असमान त्वरण क्या होता है। वेरी गुड। और अगली क्लास बच्चों जो हमारी होगी फ्राइडे को, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास होगी अभी तक की। मैं ग्राफ पढ़ाने वाली हूँ, पहले ही बता रही हूँ। क्लास इतनी इंपॉर्टेंट है कि जिसने मिस कर दिया उसको इस चैप्टर में ये मानो तुमने कुछ पढ़ा ही नहीं है। वेरी गुड वेरी गुड, बहुत बढ़िया, शाबाश। चलो बहुत ही अच्छे, शाबाश, ऐसे ही करते रहो, ऐसे ही करते रहो। जब तुम क्वेश्चन को बेटा खुद सॉल्व करोगे ना, तब अंदर से बेटा तुम्हें जो है ना कॉन्फिडेंस आएगा। मैं यहाँ पर कितने भी न्यूमेरिकल लगा तो कभी कॉन्फिडेंस नहीं आ सकता, जब तक तुम खुद से सॉल्व नहीं करोगे कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। जो साथ में सॉल्व नहीं कर पाए हैं क्लास के बाद अकेले बैठ के टाइम लेके सॉल्व कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है, पर खुद से जरूर करना है सॉल्व। वेरी गुड, शाबाश। आगे बढ़ेंगे बच्चों, आगे बढ़ेंगे। अब बेटा स्टार्ट करते हैं एक्सेलरेशन को, और एक समान त्वरण बेटा असमान त्वरण को पढ़ेंगे। बच्चों देखो सबसे ज्यादा बेटा कंफ्यूजन होती है कि जब कोई वस्तु क्या कर रही हो बेटा, वृत्तीय गति कर रही होती है। अगर आपको याद हो बेटा, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। जब बच्चों भी हम लोग आगे बढ़ेंगे, समतल में गति पढ़ेंगे, तब भी बच्चों आपको पढ़ना पड़ेगा वृत्तीय गति को, और वहां पर हम लोग अभिकेंद्र त्वरण के बारे में पढ़ रहे होंगे, स्पर्शी त्वरण के बारे में पढ़ रहे होंगे, बहुत सारे एक्सेलरेशन आ रहे होंगे। तो बच्चों आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए, ये आपको बहुत काम देगा आगे। बेटा ध्यान सुनना, जब भी कोई वस्तु वृत्तीय गति कर रही होती, फिर से सुनना बच्चों, वृत्तीय गति का मतलब क्या होता है कि कोई वस्तु वृत्ताकार पथ में गति कर रही हो। अब बेटा एक बात बताओ बेटा, मान लो कि हर्ष क्या कर रहा है, इस सर्कुलर पथ पर, इस सर्कुलर बेटा रास्ते पर क्या कर रहा है, दौड़ रहा है। अब अगर मैं आपसे बोलूं कि जो राहुल है वो 220 मीटर पर सेकेंड की रफ्तार से दौड़ रहा है, यहां पर भी 220, यहां पर भी 220, यहां पर भी 220, यहां पर भी 220, मतलब पूरे रास्ते भर वो 220 मीटर पर सेकेंड से ही दौड़ रहा है। तो मुझे ये बताओ कि क्या, क्या बेटा राहुल एक्सेलरेशन, क्या राहुल की गति में एक्सेलरेशन है या नहीं है? जल्दी कमेंट करो, राहुल की गति में एक्सेलरेशन होगा या नहीं होगा? जल्दी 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 फटाफट से, हाँ जल्दी। राहुल की गति में एक्सेलरेशन होगा या नहीं होगा? होगा या नहीं? बेटा मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है पूरी फिजिक्स में बेटा, जब तक तुम पढ़ोगे ना बेटा ये कॉन्सेप्ट आप मान लो कि ऑलमोस्ट जब मैकेनिक्स सॉल्व कर रहे होगे वहां पे आएगा ही आएगा। नो एक्सेलरेशन, जीरो होगा। कंफ्यूज है सब बच्चे, एक साथ आंसर नहीं दे रहे हैं, अभी भी नो और यस में कंफ्यूज हो। अब देखो आप में से कुछ बच्चों के दिमाग में यह आ सकता है कि मैम ने बोला कि अगर वस्तु के वेग में परिवर्तन होगा तभी एक्सेलरेशन आएगा। अब आप कहोगे यहाँ पर भी 220, यहाँ पर भी 220, यहाँ पर भी 220, 220 से ही चल रहा है, वस्तु का वेग तो बदल ही नहीं रहा, मतलब कि एक्सेलरेशन नहीं होगा। पर बच्चों आप इधर ये सोचो, ये सोचो कि जब बेटा राहुल इस बिंदु पर था, बेटा इसकी गति की दिशा इधर थी। वृत्तीय गति में गति की दिशा कैसे निकालते हैं, उस बिंदु पर स्पर्श रेखा खींच दो। आप लोगों ने बेटा सुना होगा, अगर मैं एक मान लो रस्सी, रस्सी में एक पत्थर को बांध दूं और मैं उसको गोल गोल घुमाऊं, और अगर बेटा मैं अचानक से, अचानक से बेटा मैं उस रस्सी को छोड़ूं, पत्थर कैसा जाएगा बताओ, पत्थर कैसा जाएगा? जल्दी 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 फटाफट से, पत्थर कैसा जाएगा? अगर मैं पत्थर को चलते चलते से घुमाते घुमाते छोड़ दूं, पत्थर कैसा जाएगा? कैसा जाएगा? वेरी गुड, शाबाश, बहुत ही बढ़िया अंशिका, वेरी गुड, बिल्कुल सीधे रेखा में जाएगा। वेरी गुड सुरभि, वेरी गुड बेटा, गोल गोल नहीं बेटा, प्रीति गोल नहीं जाएगा, सरल रेखा में जाएगा। वेरी गुड बेटा, सरल रेखा में जाएगा। वेरी गुड। और किस दिश-, किस दिशा में जाएगा बेटा? जिस देखो जो उस, जो अगर हम लोग जिस पॉइंट पर छोड़ेंगे उस पॉइंट पर अगर हम स्पर्श रेखा खींचेंगे वो जिस दिशा में होगी उस दिशा में पत्थर जाएगा। बच्चों देखो हम क्या कर देखें यहाँ पर इस पॉइंट पर स्पर्श रेखा खींची, टेंजेंट खींची, यानी बच्चों इसका दिशा क्या है, गतिक दिशा इस पॉइंट, इधर इस दिशा में है, यहाँ पर इस दिशा में है, इस पॉइंट पर इस दिशा में है, इस पॉइंट पर इस दिशा में, इस पॉइंट पर, यानी हम क्या बोलेंगे, जब कोई वस्तु, बहुत बच्चों ध्यान सुनना, मेरी आवाज का, कान में जा रही है ना, सुनो सुनो सुनो, कॉपी पे नोट लगा के लिख लेना, बाद में बेटा जी स्टार लगा के लिख लेना। जब भी वस्तु वृत्तीय गति कर रही होती है बेटा, हर बिंदु पर गति की दिशा बदल रही होती है। चूंकि गति की दिशा बदल रही है इसलिए क्या होगा बेटा, वेग बदल रहा होगा। क्योंकि बच्चों वेग क्या है, सदिश राशि है। अगर दिशा बदली तो भी वेग बदलेगा, परिमाण बदलेगा तो भी वेग बदलेगा। हम क्या बोलेंगे, चूंकि दिशा बदल रही है बेटा, इसका सिंपल सा तात्पर्य है कि वस्तु का वेग भी बदल रहा है। चूंकि बच्चों वस्तु का वेग बदल रहा है इसलिए हम क्या बोलेंगे कि वस्तु में त्वरण होगा। ये बेटा कैसी गति है, त्वरित गति है। कैसी गति है बेटा, त्वरित गति है। वेरी गुड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब आप लोग मुझे कमेंट में लिख के बताना, मैं अलग-अलग क्वेश्चन पूछ रही हूं। पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की गति, क्या, क्या चंद्रमा की गति में एक्सेलरेशन है? यस और नो, जल्दी जल्दी फटाफट से, टाइम नहीं है बेटा। पृथ्वी के चारों ओर चंद्रमा की गति, क्या एक्सेलरेशन है, क्या एक्सेलरेशन है, है या नहीं है? वेरी गुड, शाबाश शाबाश शबनम, वेरी गुड, शाबाश बेटा, वेरी गुड तिवारी, प्रज्ञा, शाबाश बेटा। सूर्य के चारों ओर ग्रहों की गति, सूर्य के चारों ओर ग्रहों की गति, very good Gautam, very good, बिल्कुल सही कहा बेटा, very good, yes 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 बेटा जी क्या है बेटा, उसमें एक्सेलरेशन है, शाबाश, ये हुई ना बात। अब बच्चों सुनना सुनना सुनना, तुमसे पूछेगा, तुमसे पूछेगा कि ये बताओ, ये बताओ कि जब कोई वस्तु वृत्तीय गति कर रही है तो उसमें त्वरण, क्या उसमें त्वरण एक समान है या नहीं है? तुमसे पूछेगा क्या त्वरण बदल रहा है, तुम बताओ बच्चों, क्या त्वरण बदल रहा है, क्या त्वरण बदल रहा है, जल्दी बताओ, क्या त्वरण बदल रहा है? यस और नो, सोच के बताओ खुद से, जो तुम्हारे दिमाग में आ रहा है वो बताओ सोच के, क्या त्वरण बदल रहा है? यस और नो? नहीं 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 नहीं।
कोई नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, मुझे पता है कि तुम लोग गलत जवाब दोगे इसलिए पूछा है, पता है मुझे गलत जवाब दोगे, आई नो वेरी वेल। बेटा अब सुनना मेरी बात को, मैं जो बोलने वाली हूँ। बच्चों त्वरण खुद भी क्या है? सदिश राशि है। बेटा त्वरण खुद भी क्या है? सदिश राशि है। बेटा त्वरण खुद भी क्या है? सदिश राशि है। बच्चों चूंकि त्वरण वेग पर निर्भर करता है, अगर देखो इस दिशा में बेटा जी वेग बदल रहा है तो देखो बच्चों, हम वैसे मैं आपको बता दूं कि जब कोई वस्तु वृत्तीय गति करती है उसमें दो एक्सेलरेशन होते हैं। बेटा एक एक्सेलरेशन होता है जिस दिशा में बेटा जी वो गति कर रहा होगा और एक एक्सेलरेशन होता है केंद्र की ओर। ये मैं आपको आगे पढ़ाऊंगी, पर अभी जान लो कि जब भी कोई वस्तु बेटा क्या कर रही होगी, वृत्तीय गति करती है, उसमें दो तरह के एक्सेलरेशन होते हैं। एक एक्सेलरेशन जिस जिस दिशा में हमने टेंजेंट खींचा है, जो गति की दिशा है, उसमें एक्सेलरेशन होगा बेटा, एक एक्सेलरेशन केंद्र की ओर होगा। अब जरा ध्यान से देखो, यहाँ पर एक्सेलरेशन की दिशा ये है, इस पॉइंट पर इस दिशा में एक्सेलरेशन, इस पॉइंट पर इस दिशा में। बेटा क्या हो रहा है, लगातार दिशा बदल रही है, लगातार दिशा बदल रही है, इसलिए क्या होगा, एक्सेलरेशन भी चेंज होगा। शाबाश, वेरी गुड, ये हुई ना बात, शाबाश, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, शानदार, very good, very good, very good, very good, ये हुई ना बात। बस बस बस, इसी तरह से पढ़ते रहो बेटा। देखो ये सारे जो पॉइंट्स है ना, क्लास खत्म होने के बाद जब तुम Notes बनाओगे, ये पॉइंट्स अपनी कॉपी पे लिखना, स्टार बना के लिखना। वेरी गुड बेटा। कृष्णा कह रहे हैं मैम मेरे पापा भी क्लास देख रहे हैं। वेरी गुड बेटा, शाबाश। अंकल को मेरा नमस्कार कहना, और बस ऐसे ही पढ़ते रहो, माँ बाप का नाम रोशन करते रहो। बहुत आस लगाए बैठे हैं तुमसे, है ना, सबके माँ बाप अपने बच्चों से बहुत आस लगाते हैं। दुनिया में सबको निराश करना, पर अपने माँ बाप को निराश मत करना, कभी दुखी नहीं होगे, कभी असफलता हाथ नहीं लगाएगी, इस बात को ध्यान रखना। वेरी गुड बच्चों, आगे बढ़ेंगे। अब बेटा देखो, आपने ये तो समझ लिया, ठीक है, ये तो समझ लिया है। अच्छा बच्चों यहाँ पर ध्यान सुनना, एक समान असमान बेटा एक्सेलरेशन को समझो, जल्दी से खत्म करते हैं, बाकी बेटा मैं और डिटेल में पढ़ा दूंगी, डोंट वरी। जब ग्राफ पढ़ेंगे ना तब भी बेटा वहां पर पढ़ रहे होंगे। वेरी गुड, हाँ मैम हम आपको भी निराश नहीं करेंगे बेटा शबनम, बस यही चाहिए और कुछ नहीं चाहिए। वेरी गुड बच्चे, रियली लव यू। बेटा ध्यान सुनना, हम पढ़ने वाले हैं, ध्यान सुनना बच्चे, एक समान त्वरण असमान त्वरण। बच्चों देखो मैं आपको एक छोटी सी बात बोलूंगी, उससे समझ जाओगे। देखो बच्चों बहुत बहुत ही छोटी सी बात है, बहुत ही छोटी सी बात है। जब वस्तु का वेग, जब वस्तु का वेग निश्चित समयांतराल में, निश्चित समयांतराल में निश्चित रूप से बदल रहा हो, और रूप से बदल रहा हो, रहा हो, जब वस्तु का वेग, वस्तु का वेग निश्चित समयांतराल में, निश्चित समयांतराल में अनिश्चित रूप से बदल रहा हो या असमान रूप से बदल रहा हो, असमान रूप से बदल रहा हो। अब इसका मतलब क्या है बेटा, एक एग्जाम्पल दूंगी समझ में आ जाएगा, बाकी एग्जाम्पल से ही समझाऊंगी दिमाग में बैठ जाएगा। बेटा बस दो मिनट और सुन लो, फिर क्लास को खत्म करेंगे। बस दो मिनट और सुन लो, बस कल दो मिनट बेटा, नहीं तो आज की क्लास का जो टॉपिक है बेटा वही खत्म नहीं होगा, है ना। बस दो मिनट। मैंने क्या बोला, जब वस्तु का वेग निश्चित समय अंतराल में निश्चित रूप से बदल रहा हो। लेट सपोज बच्चों आप खाली रोड पे जा रहे हो, बहुत ध्यान से बेटा सुनना, सपोज करो कि आप खाली रोड पे जा रहे हो और आप क्या कर रहे हो बेटा, आप हर दो मिनट बाद सुनना, हर दो मिनट बाद पहले आप चल रहे थे दस से, फिर बेटा क्या किया, दो मिनट बाद आपने अपनी चाल को बदला बेटा, ट्वेंटी से आप बढ़ने, आप ट्वेंटी से चलने लगे बेटा, फिर दो मिनट बाद आपने क्या किया, तीस से चले, अगले दो मिनट बाद बेटा चालीस से चले। आपका वेग बदल रहा है, वेग बदल रहा है, लेकिन निश्चित रूप से बदल रहा है। हर बार दस से ही बदल रहा है, हर बार दस से ही बदल रहा है। यानी बच्चों हम लोग जब निश्चित समयांतराल में निश्चित रूप से वेग बदलते हैं तो क्या होगा बेटा, एक समान त्वरण होगा, एक समान त्वरण होगा। बेटा हमारे कोर्स में एक समान त्वरण है, हमारे कोर्स में एक समान एक्सेलरेशन है। बच्चों सपोज करो अब हम क्या कर रहे हैं, हर दो मिनट बाद, पहले मान लो हम साठ से चल रहे थे, फिर एकदम से हमने क्या करा, अस्सी से गाड़ी को भगा दिया, ठीक है। अगले बेटा दो मिनट बाद क्या किया हमने, ब्रेक लगाया, हमारी गाड़ी रुक गई। अब क्या हुआ, निश्चित समय अंतराल में बेटा क्या हो रहा है, अनिश्चित रूप से वेग बदल रहा है। कभी तुम एकदम से बढ़ा दे रहे हो, कभी एकदम से घटा दे रहे हो। क्या होगा बेटा, असमान एक्सेलरेशन होगा, असमान एक्सेलरेशन होगा। बच्चों जब देखो एग्जाम्पल देखो, एग्जाम्पल देखो, मान लो खाली रोड पे बेटा आप चल रहे हो ना, हर दो मिनट बाद अपना वेग दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ कर रहे हो, क्या है, एक समान एक्सेलरेशन है। बच्चों हमारे भारत में ऑटो चालक की गति, जरा सोचो बेटा, जो हमारी नॉर्मल डेली लाइफ है उसमें बच्चों हम लोग असमान त्वरण से ही चल रहे होते हैं। भाई मान लो खाली रोड मिल गई, हम सत्तर से चल रहे हैं, अचानक से रास्ते में भीड़ आ गई, हमने चाल को कम किया, मान लो हम चालीस से आ गए, फिर खाली रोड बेटा मान लो मिल गई, हमने क्या करा बेटा, फिर बढ़ा दिया, अस्सी से बेटा चलने लगे, एकदम से जाम आ गया, हमने गाड़ी को रोक दिया। बेटा क्या है, असमान त्वरण है। कि पृथ्वी के चारों ओर जो चंद्रमा की गति है वो किस प्रकार की गति है, जल्दी बताओ बेटा फटाफट से। हाँ जी जल्दी जल्दी फटाफट से बेटा जल्दी। इसके इस प्रश्न का उत्तर क्या है? मैम जौनपुर की कोई वीडियो क्यों नहीं अपलोड हुई है? बेटा लाडो हो जाएगी बच्चे। हाँ बिल्कुल बेटा स्टार्ट करो, फटाफट से स्टार्ट करो।
वेरी गुड संजीव भारती कह रहे हैं option number C, very nice. Option number देखो, इस क्वेश्चन के ना दो आंसर सही हो सकते हैं, पहले बता रही हूँ, इस क्वेश्चन के दो आंसर सही हो सकते हैं। हाँ, इस क्वेश्चन के दो आंसर सही हो सकते हैं। अब देखो यहाँ पर बच्चे बोल भी यही रहे हैं, कुछ बच्चे बोल रहे हैं ऑप्शन नंबर ए और कुछ बोल रहे हैं आवर्ती गति। बच्चों जरा दोनों का मतलब समझना, दोनों का ही मतलब समझिएगा। त्वरित गति का मतलब क्या होता है? जिसमें एक्सेलरेशन होता है, जिसमें त्वरण होता है। अब बच्चों चूंकि हमें पता है कि हमारी जो पृथ्वी है वो क्या कर रही है बेटा जी, जो चंद्रमा है वो क्या कर रहा है, पृथ्वी के चारों ओर गोल गोल चक्कर लगा रहा है, एक वृत्तीय गति कर रहा है। अब बेटा होगा क्या, हमें पता है कि जब भी कोई वस्तु वृत्तीय गति करती है तो बेटा क्या होती है, उसकी जो गति की दिशा है वो निरंतर बदल रही होती है। चूंकि गति की दिशा निरंतर बदल रही है इसलिए बच्चे क्या होगा, उसमें वेग बदल रहा होगा, वेग परिवर्तित होगा, मतलब कि एक्सेलरेशन होगा। वेरी गुड बच्चों, ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही है। अच्छा आवर्ती गति क्यों है बेटा? आवर्ती गति का मतलब होता है एक निश्चित टाइम पीरियड के बाद फिर से वही चीज होना। तो कोई इस चीज को बता सकता है कि ऐसा आंसर क्या होगा? हाँ तुम बताओ, इसका, इसको हम लोग आवर्ती गति क्यों कह रहे हैं? कोई, कोई छोटा सा, मतलब कोई भी अगर आंसर दे पाए तो। आवर्त गति क्यों कह रहे हैं या कैसे हो सकता है आवर्त गति? सोचो। दोलन गति नहीं, दोलन गति में क्या होता है, मूल बिंदु के ही बेटा जी क्या होता है, बेटा जी मूल बिंदु के जो है अनुदिश हमारी वस्तु गति कर रही होती है, कभी आगे है ना, कभी उसके पीछे जो है सरल रेखा गति कर रही होती है, मूल बिंदु के दोनों ओर। कांट एक्सप्लेन, गोले में, गोले में घूम, जो है गोले में घूम रही है तो इसलिए आवर्त गति हो गई। ए पगला गए हो का? नहीं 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 नहीं, घेरे में घूम रही है मतलब क्या है? Very good, it's crazy boy, A point से चलकर फिर से, फिर से इसी पर ही आ जाता है। वेरी गुड, बिल्कुल सही कहा। अगर बच्चों मैं यहाँ पर आपको एग्जाम्पल लेके समझाऊं, जरा सोचो हमारी पृथ्वी बच्चों 24 घंटे बाद है ना, एक दिन कंप्लीट होता है 24 घंटे। हम कहने का मतलब क्या है, हमारी पृथ्वी 24 घंटा में जो है एक चक्कर कंप्लीट कर लेती है। तो लेट सपोज इस पॉइंट से उसने चक्कर कंप्लीट किया तो वापस से क्या होगा कि निश्चित टाइम बाद ये इसी पॉइंट पर आकर के आ, आ चुका होगा। फिर एक निश्चित टाइम बाद उतने टाइम पर जो है यहाँ पर आ गया होगा, वापस से कुछ टाइम बाद इसी पॉइंट पर आ गया होगा। तो हम क्या बोलेंगे, वेरी नाइस, बहुत ही अच्छे से, इसलिए हम इसको आवर्त गति भी कह सकते हैं, एक एग्जाम्पल हो सकता है। कार रेस में दौड़ती हुई कार किस प्रकार की गति का उदाहरण है, जल्दी बताओ। एक समान एक्सेलरेशन का, असमान एक्सेलरेशन का, या फिर एक समान वेग या फिर असमान वेग का, जल्दी बताओ फटाफट से।
हाँ बहुत ही बढ़िया, बिल्कुल यार बच्चों देखो सोचना तो तुम्हें पड़ेगा ही पड़ेगा, है ना, जब तक थोड़ा सा सोचोगे नहीं खुद से तब तक नहीं होगा। Very good, option number B जितने बच्चे बोल रहे हैं बिल्कुल सही बोल रहे हैं। असमान त्वरण, बेटा असमान एक्सेलरेशन क्यों होगा, जरा सोचो कि हमारी वस्तु बेटा देखो अब रेस है तो मतलब क्या होगा, कभी वस्तु अपनी जो है गाड़ी को तेज भगा रही हो, कभी और तेज भगा रही होगी, कभी एकदम से स्लो भी कर रही होगी। तो बच्चों हम क्या बोलेंगे, वस्तु का जो वेग है वो लगातार क्या होगा, बदल रहा होगा, असमान रूप से बदल रहा है, तो हम क्या बोलेंगे, वस्तु में असमान एक्सेलरेशन है। टूटे फूटे सड़क से गुजरती हुई बस किस प्रकार की गति है, जल्दी बताओ बेटा। बेटा कैश आज टेस्ट नहीं हो रहा है बच्चे, आज टेस्ट नहीं हो रहा है, सिर्फ और सिर्फ ये कुछ आ, कह सकते हैं टॉपिक का रिवीजन करने के लिए क्वेश्चंस हैं, उसके बाद हम लोग सीधे जो है नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। तो बस बेसिकली जो है बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड बच्चों। टूटे फूटे सड़क पर तो बेटा क्या होगा, हमारी जो बस है उसका वेग लगातार बदल रहा होगा, तो हम क्या कहेंगे, यहाँ पर भी असमान एक्सेलरेशन ही होगा। वृत्तीय पथ पर दौड़ता हुआ, वृत्तीय पथ पर दौड़ता हुआ एक एथलीट किस प्रकार की गति का उदाहरण है, जल्दी बताओ किस प्रकार की गति का उदाहरण है, त्वरित गति, विस्थापित गति, आवर्त गति या इनमें से कोई नहीं, जल्दी बताओ फटाफट से जल्दी। वृत्तीय गत, ग, वृत्तीय पथ पर नहीं बेटा, इसके लिए ऑप्शन ए हमारा सही होगा, त्वरित गति, क्योंकि हमें नहीं पता कि जो एथलीट है, जरूरी थोड़ी है कि मान लो दस चक्कर लगा रहा हो तो बिल्कुल प्रत्येक टाइम पर, प्रत्येक निश्चित टाइम बाद ही उसी पॉइंट पर आ रहा हो, ऐसा नहीं होगा। याद रखना चंद्रमा पृथ्वी के लिए क्या है भैया, वो निश्चित टाइम बाद उसी पॉइंट पर आ रहे होंगे। अगर मान लो हम लोग चंद्रमा को ऑब्जर्व कर रहे हैं इस पॉइंट से, तो वापस से कुछ टाइम बाद इसी पॉइंट गुजर रहा होगा, वापस से मतलब कि टाइम एक फिक्स टाइम के बाद क्या हो रहा होगा बेटा जी, उस पॉइंट के आगे गुजर रहा होगा, ठीक है। लेकिन एथलीट के लिए वो चीज पॉसिबल नहीं है, एथलीट के लिए चीज पॉसिबल नहीं है। उसके लिए हाँ ये पॉसिबल है कि वो अपना जो वेग है वो लगातार बदल रहा होगा। अब चूंकि वेग बदल रहा होगा तो ऑब्वियस सी बात है कि जो है उसमें क्या होगा, एक्सेलरेशन होगा। बहुत ही बढ़िया। चलो, एक वस्तु आधा रास्ता v1 वेग से तय करता है और अगला आधा रास्ता v2 वेग से तय करता है, तो औसत वेग क्या होगा, जल्दी बताओ, जल्दी फटाफट से। बेटा एक वस्तु आधा रास्ता v1 वेग से तय करता है, अगला जो आधा रास्ता है वो v2 वेग से तय करता है, तो बताइए औसत वेग क्या होगा। फॉर्मूला है ये सीधा सीधा। Very good very good very good, option number C v1 plus v2 upon two. बहुत ही बढ़िया, शाबाश बच्चों। ये लास्ट लास्ट नहीं, एक और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है बेटा, ये प्रश्न बहुत ही अच्छा है। इस बच्चे का ये इस क्वेश्चन का जवाब जो ही बच्चा दे देगा, ये मान लो कि उसने बहुत ही अच्छे से पढ़ा होगा। तो क्वेश्चन कह रहा है एक कण एक आर त्रिज्या के अर्धवृत्तीय पथ का पूरा चक्कर लगा लेता है, कण के द्वारा चला गया विस्थापन का अनुपात, दूरी और विस्थापन का अनुपात क्या होगा, जल्दी, दूरी और विस्थापन का अनुपात क्या होगा, जल्दी बताओ।
बेटा ये क्वेश्चन का जवाब सब तो नहीं दे सकते, मुझे इतना पता है। अगर दोगे तो तुक्का मारोगे, क्या होगा? हाँ जरा सुनना बच्चों, एक कण है, लेट सपोज बच्चों त्रिज्या क्या है उसकी आर है, ठीक है। इस आर त्रिज्या के वृत्तीय अर्धवृत्तीय पथ पर क्या कर रहा है बेटा, पूरा चक्कर लगा रहा है। तो कह रहा है कण के द्वारा चली गई दूरी, बच्चों इस केस में दूरी क्या होगी बेटा, इस केस में दूरी होगी पाई आर, है ना। एक कंप्लीट सर्कल होता तो चली गई दूरी क्या होती, टू पाई आर होती। अब चूंकि आधा सर्कल है तो हम क्या बोलेंगे, दूरी है पाई आर. अब कह रहा है कि विस्थापन, बेटा विस्थापन क्या होगा, तो चूंकि वस्तु हमारी अर्धवृत्तीय है ना, इसमें अर्धवृत्ताकार पथ पे चली है, विस्थापन क्या होगा बेटा, ये विस्थापन होगा। विस्थापन होगा किसका बेटा, टू आर के बराबर होगा, है ना। अब कह रहा है दूरी और विस्थापन का अनुपात, बेटा दूरी बेटा जी कितनी है, दूरी है पाई आर, विस्थापन कितना है बेटा, विस्थापन है टू आर, तो यहां से आर आर कट जाएगा और आंसर आ जाएगा पाई बाई टू। तो हमारा ऑप्शन नंबर टू सही होगा, option number two, very nice, बिल्कुल सही कहा प्रमोद कुमार, बहुत ही बढ़िया। रीता शुक्ला शाबाश, पाई बाई टू। बच्चों जिसने सॉल्व किया होगा वही इसका आंसर निकाल पाएगा, बाकी अगर नहीं किया तो तुक्का लगा कर ही कि तुमने आंसर दिया होगा। बहुत ही अच्छे, आगे बढ़ेंगे बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन। तो प्रश्न कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि एक कण आर त्रिज्या के वृत्त की परिधि पर वी चाल से घूमता है, आधे तथा पूरे आवर्त काल के बाद इसका विस्थापन क्या होगा। देखो कह रहा है कि एक कण आर त्रिज्या के वृत्त की परिधि पर वी चाल से चल रहा है, तो आधे और पूरे आवर्त काल के बाद इसका विस्थापन क्या होगा। बच्चों जरा सोचो, जरा सोचो कि हमारे जो है कण ने लेट सपोज इस पॉइंट से चलना शुरू किया, ठीक है बेटा, लेट सपोज कि आधा बेटा जी, आधे आवर्तकाल, आधे आधे तथा पूरे आवर्तकाल के बाद बेटा इसका मतलब क्या है कि आधे टाइम के बाद क्या होगा भैया, उसने आधी दूरी ही तय कर पाई होगी, और इस टाइम पर बेटा उसका विस्थापन क्या होगा, इस टाइम पर बेटा उसका विस्थापन होगा टू आर. बात समझ में आ रही है भाई? आपने क्या करा, आधा, वेरी नाइस, बिल्कुल सही कहा समीर हैकर ने सबसे पहले सही आंसर दे दिया है, वेरी नाइस समीर हैकर, बहुत ही अच्छा। ऑप्शन नंबर बी बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं, शाबाश, बहुत ही बढ़िया। अब जरा सोचो बच्चों, पूरे टाइम ये कह रहा है कि आधे और पूरे आवर्तकाल के बाद, पूरे आवर्तकाल का मतलब क्या है कि भाई आवर्तकाल क्या होता है, एक चक्कर को कंप्लीट करने में लगा समय। तो बेटा एक आवर्तकाल का मतलब क्या है कि भाई उसने पूरा एक कंप्लीट चक्कर लगा लिया है, और पूरे चक्कर के बाद बेटा क्या होगा, एक पूरे चक्कर के बाद जो बेटा जी हम कह सकते हैं जो उसका विस्थापन होगा वो क्या होगा, जीरो होगा। तो हम क्या बोलेंगे, टू आर कॉमा शून्य। बहुत ही बढ़िया, शाबाश। ऑप्शन नंबर बी क्या होगा हमारा, सही होगा, वेरी नाइस।
हम्म बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ जाए बच्चों, स्टार्ट कर रहे हैं ग्राफी निरूपण को। तो क्या सब लोग तैयार हो? एक बार जल्दी से कमेंट सेक्शन बता दो कि क्या सारे के सारे बच्चे तैयार हैं। एक बार जल्दी से बता दीजिए कि क्या सारे के सारे बच्चे तैयार हैं, क्या सभी बच्चे तैयार हैं? एक बार जल्दी से कमेंट सेक्शन में बताओ। वेरी नाइस, बहुत ही बढ़िया बच्चों। याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, शुरू से नहीं पढ़ोगे, मैं पहले ही बता रही हूँ, कुछ समझ नहीं आएगा, बीच में छोड़ के चले जाओगे कुछ समझ नहीं आएगा, ठीक है बेटा। पेशेंस के साथ सुनना पड़ेगा, मन लगाना पड़ेगा, ठीक है। थोड़ा सा बोरिंग लग सकता है पर अपने को सीखना तो पड़ेगा ना यार, ऑब्वियस सी बात है। चलो सो स्टार्ट करते हैं बच्चों। बिल्कुल बेटा यूनिक बटरफ्लाई बिल्कुल कॉपी पे लिखना होगा, ऑब्वियस सी बात है कॉपी पे लिखना होगा। बच्चों देखो ग्राफ को समझने के पहले आपको स्लोप निकालना आना चाहिए, है ना बेटा। इसे हम लोग देखो बेसिकली बेटा जी तो हिंदी में क्या बोलते हैं, प्रवणता भी बोलते हैं। बेटा आपको स्लोप निकालना आना चाहिए, ठीक है, आपको स्लोप निकालना आना चाहिए। प्रवणता को बेटा इंग्लिश में बोलते हैं स्लोप। अब बहुत ध्यान सुनना बच्चों, अगर मान लो हमारा ग्राफ कुछ इस तरह से है बेटा, आपको पता होना चाहिए ये एक्स एक्सिस है बेटा, ये वाई एक्सिस है, ठीक है, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ठीक है। अब बच्चों ध्यान सुनना, अगर ग्राफ बच्चों लेट सपोज ऐसे आ गया, ठीक है बेटा, लेट सपोज ग्राफ ऐसे आया, ठीक बच्चों, ये क्या है, ये थीटा है, ठीक है बेटा। थीटा मतलब क्या है, हम कह सकते हैं कि हमारी वस्तु जो है जितने जितने एंगल से विस्थापित हुई है, जितने एंगल से उसने जो है दूरी तय करी है बेसिकली, ठीक है, जितना उसने एंगल से भाई उसने विस्थापन किया बेसिकली। अभी आप आगे पढ़ोगे चलकर इसको, तो बच्चों देखो ध्यान सुनना बेटा, ध्यान सुनना। तो ऐसे केस में बेटा प्रवणता क्या होती है, तो बच्चों ऐसे केस में अगर हमें प्रवणता निकालनी हो, देखो लेट सपोज बच्चों, लेट सपोज में क्या करनी बेटा, प्रवणता निकालनी है इस तरह के ग्राफ की। बेटा ये मान लो कि दूरी क्या है, ये वाई दूरी है, ये मान लो एक्स दूरी है। तो बेटा देखो प्रवणता और कुछ नहीं बल्कि क्या होता है, टैन थीटा होता है। बेटा क्या होता है, टैन थीटा होता है। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया। तो बच्चों क्या होगा, बहुत ही बढ़िया बेटा क्या होगा, तो अगर ऐसा अगर ग्राफ बन रहा है तो बच्चों जो टेन थीटा होगा बेटा वो क्या होगा, वाई बाई एक्स होगा। आपने बेटा सुना तो होगा ना, लाल बटे कक्का आपने सुना होगा, लाल बटे कक्का, लंब बटे कर्ण होता है साइन का, बेटा आधार बटे कर्ण होता है कॉस का, और लंब बटा आधार होता है टेन का। बच्चों लंब ये है, आधार ये है, वाई बाई एक्स आ गया। बहुत ही बढ़िया, बहुत शानदार, बहुत ही शानदार, बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ जाएं, आगे बढ़ जाएं, पक्का आगे बढ़ जाएं, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड बच्चों। बहुत ध्यान सुनना, बहुत ध्यान सुनना। लेट सपोज बच्चों ग्राफ हमारा इस तरह का है, है ना, ये मान लो एक्स, ये वाई, ठीक है बच्चों। लेट सपोज कि ग्राफ क्या है हमारा, कुछ इस तरह सा है, ठीक है। अब इस केस में प्रवणता क्या होगी, अब इस केस में प्रवणता क्या होगी, इस केस में हम लोग स्लोप को कैसे निकालेंगे, ठीक है, इस केस में हमें स्लोप कैसे निकालना होगा। अच्छा बच्चों एक मा, एक मान लो बात बताओ, लेट सपोज बच्चों देखो थीटा क्या होता है बेटा, याद रखना थीटा बच्चों हमेशा जो है दो आ, कह सकते हैं रेखाओं के बीच में बनता है, ठीक है बच्चों। ये मान लो बेटा एंगल थीटा है, ठीक है। अब अगर मैं इसी नीचे वाली भुजा के समानांतर एक और बेटा रेखा खींच दूं, ठीक है, तो एक बात जरा बताना कि क्या ये एंगल भी थीटा नहीं होगा, क्या ये एंगल थीटा नहीं होगा? होगा थीटा कि नहीं होगा बताओ। इन्हें हम लोग मैथ्स में पढ़ भी चुके हैं, इन्हें बेटा बोलते हैं संगत कोण, ठीक है। तो आप बताओ क्या ये एंगल थीटा नहीं होगा? बिल्कुल होगा। तो जरा बच्चों ध्यान से सुनना, इसी तरह से अगर कहीं ग्राफ हमें ऐसा मिल रहा है, ठीक है, तो बच्चों को पहले तो ऐसे है ना, इसको ऐसे आगे बढ़ा लो, ठीक है, इसको ऐसे थोड़ा सा आगे बढ़ा लेंगे, बहुत तो ध्यान से देखना, ठीक है। अगर इधर वाला एंगल थीटा है तो बच्चों क्या होगा, ये वाला एंगल भी क्या होगा, थीटा होगा, ये वाला एंगल बेटा क्या होगा, थीटा होगा। बहुत ही अच्छे। अब बच्चों हमें निकालना है कि इस केस में y और x क्या है, इस केस में लंब और आधार क्या होंगे। तो बच्चों tan थीटा तो यहाँ भी रहेगा। अब बहुत ध्यान से बच्चों सुनना, बहुत ध्यान से सुनना। लेट सपोज बच्चों ये दूरी क्या है, ये दूरी है x1, ये दूरी क्या है x1 है, यहां से यहां तक बच्चों दूरी क्या है, ये है x2। यहां तक समझ में आ रहा है? बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड, शाबाश बच्चों। जरा ध्यान से देखना, मान लो ये दूरी बच्चों क्या है, तो ये दूरी है y1, और बेटा ये पूरी दूरी कितनी है बेटा, ये दूरी है y2, ठीक है, ये है y2। तो अगर बच्चों ये y1 है, ये पूरा y2 है, तो बेटा ये दूरी क्या होगी, क्या ये दूरी बेटा, क्या ये दूरी y2 माइनस वाई वन नहीं होगी? बताओ क्या हम इसको y2 माइनस वाई वन नहीं लिख सकते हैं? लिख सकते हैं y। वेरी गुड समीर हैकर, शाबाश बेटा, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। बच्चों अगर ये दूरी x1 है, ये पूरी दूरी x2 है, तो बेटा ये दूरी क्या होगी, क्या ये x2 माइनस एक्स वन नहीं होगी? होगी, बहुत ही बढ़िया। इस केस में बेटा प्रवणता क्या आ जाएगी, इस केस में बच्चों स्लोप आएगा y2 minus y one upon x two minus x one. बहुत ही बढ़िया, लंब बटे आधार, लंब इस केस में क्या है y2 माइनस वाई वन, आधार क्या है x2 माइनस एक्स वन। क्या ये बात सबको समझ में आ गई? बताओ आ गई कि नहीं आ गई? बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, पक्का समझ में आ गई?
वेरी गुड वेरी गुड। देखो बेटा बातें मत करो, बातें करो कुछ समझ नहीं आएगा। ये टॉपिक ऐसा नहीं है कि रटने वाला हो, ये टॉपिक है समझने वाला, बिल्कुल समझना पड़ेगा, बहुत ध्यान समझना पड़ेगा। अगर पढ़ोगे तो ही पढ़ाऊंगी, अदरवाइज स्किप कर दूंगी और फिर तुम लोग चिल्लाते हो कि मैम आप कंप्लीट नहीं पढ़ा रहे हो, आप यूट्यूब पे जो है ना टफ टफ टॉपिक नहीं पढ़ा रहे हो, कैसे पढ़ाऊंगी? जब पढ़ने वाली जनता होगी तभी तो पढ़ाऊंगी ना, जिसको पढ़ना ही नहीं है। तुम लोगों को आसान आसान से क्वेश्चन कराओ बड़ा मन लगता है, जरा सा टफ पढ़ा दो तो पढ़ने मन नहीं लगता है। तो भाई टीचर क्या सोच, जिसको पढ़ना ही नहीं उसको क्या पढ़ाना, समझ रहे हो? फिर तो मैं वही करूंगी। चलो बहुत ही बढ़िया, आगे बढ़ेंगे बेटा, हाँ आगे बढ़ेंगे। अब जरा बच्चों सपोज करो कि ग्राफ अगर ऐसे आ गया, बेटा ये लास्ट पॉइंट बता रही हूं, लेट्स सपोज बच्चों ग्राफ ऐसा आ गया, ग्राफ ऐसा आ गया। अब मान लो ग्राफ ऐसा आ गया, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, यहां पर थीटा देखो, ये थीटा अलग होगा, इस पॉइंट बेटा थीटा अलग होगा, इस बेटा पॉइंट बेटा क्या होगा बेटा थीटा अलग होगा, इस पॉइंट बेटा थीटा अलग होगा। तो यहां पर तो हर पॉइंट पर क्या हो रहा है, थीटा बदल रहा है। अब सुनना जरा बेटा, क्या हो रहा है, थीटा बदल रहा है, थीटा बदल रहा है। अब क्या करना होगा, अगर ऐसा ग्राफ है तो फिर प्रवणता कैसे निकालेंगे, फिर प्रवणता हम कैसे निकालेंगे? तो बच्चों बहुत ध्यान सुनना, अगर ऐसा केस है, मैं दो के लिए बता देती हूं आपको। मान लो अगर ऐसा केस है तो बच्चों हम लोग क्या करते हैं, क्या करते हैं, वेरी गुड समीर हैकर, क्या बात है बेटा, वेरी गुड वंशिका, बहुत कुछ बच्चों को पता भी है, वेरी गुड। अवकलन करते हैं या फिर बच्चों स्पर्श रेखा भी खींचते हैं। मान लो बच्चों मुझे इस पॉइंट पर बेटा जी क्या करना है, इस पॉइंट की प्रवणता मैं क्या करूंगी बेटा, मैं जो है बेटा इस पॉइंट पर एक स्पर्श रेखा खींच दूंगी। बेटा क्या करूंगी मैं, इस पॉइंट पर एक स्पर्श रेखा खींच दूंगी। बेटा क्या करूंगी बेटा, स्पर्श रेखा खींच दूंगी। देखो ध्यान सुनना बच्चों, जो ये स्पर्श रेखा है, ये स्पर्श रेखा इस एक्स एक्सिस को कहीं ना कहीं तो काट रही होगी, कहीं ना कहीं तो काट रही होगी। तो बच्चों हम लोग क्या करेंगे, वापस से वही टेन थीटा का बेटा फॉर्मूला लगा करके हम लोग यहाँ पर प्रवणता निकाल लेंगे। नहीं तो बच्चों हम लोग क्या करते हैं, बच्चों यहाँ पर देखो बेटा जी क्या होगा, छोटा सा ट्रायंगल बना लो, यहाँ बच्चों एक छोटा सा त्रिभुज बन रहा होगा, छोटा सा त्रिभुज बन रहा होगा। तो बच्चों यहाँ पर बेटा इसको ऐसे लिख सकते हैं कि y बड़ा बराबर ऐसे, इसको बेटा ऐसे लिख सकते हैं, इसको हम लोग ऐसे लिख सकते हैं कि भाई टेन थीटा बराबर d y by d x, क्या लिख सकते हैं बेटा, d y by d x. बहुत ही अच्छे, डी वाई बाई डी, बेटा d y by d x का मतलब क्या होता है कि बहुत ही छोटे पार्ट का, बहुत ही छोटे पार्ट का हमने क्या लिया है बेटा जी, वाई वाला हिस्सा लिया है। वाई वाला हिस्सा है क्या, लंब है, बहुत ही छोटा सा आधार लिया है। मान लो यहाँ पर निकाला तो क्या बेटा सेम चीज यहाँ पर एक बहुत ही छोटा सा ट्रायंगल ले लेंगे, बहुत ही छोटा सा ट्रायंगल ले लेंगे, ठीक है। और बच्चों क्या करेंगे, d y by d x कर देंगे। चलो यहां तक क्लियर हो गया। क्या यहां तक सभी को जो स्लोप निकालना है आ गया। तो बच्चों स्लोप में हमने क्या क्या पढ़ा, हमने ये पढ़ा कि मान लो अगर कभी ऐसा ग्राफ बन रहा है तो सीधे बच्चों कुछ मत करो, टेन थीटा बराबर वाई बाई एक्स लगा दो, सिंपल, टेन थीटा बराबर वाई बाई एक्स। बहुत ही अच्छे। अगर बच्चों मान लो ग्राफ आपका ऐसा है तो उस केस में हम लोग स्लोप कैसे निकालेंगे, तब टेन थीटा हो जाएगा y two minus y one upon x two minus x one. इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि टेन थीटा बराबर delta y upon delta x, इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है। कहीं ऐसे लिखा हो परेशान मत होना। बहुत ही बढ़िया। अगर बच्चों कहीं पर ग्राफ ऐसा हो तो हम लोग क्या करेंगे, x के सापेक्ष अवकलन कर देंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, उस बिंदु का बेटा जी क्या मिल जाएगा, प्रवणता मिल जाएगी, स्लोप मिल जाएगा। बहुत ही अच्छे। आगे बढ़ेंगे बच्चों। हाँ अब बेटा बहुत ध्यान सुनना, अब मैं आपको ग्राफ समझाने वाली हूँ और बच्चों हम लोग ग्राफ स्टार्ट करेंगे एक समान गति के लिए, ठीक है। किसके लिए बच्चों, एक समान गति के लिए ग्राफ देखने वाले हैं हम लोग। और सबसे पहले बच्चों हम लोग एक समान गति के लिए ग्राफ देखने वाले हैं। बेटा इसको ऐसे बोल सकते हैं, दूरी समय ग्राफ या स्थिति समय ग्राफ कहना ज्यादा सही रहेगा। तो हेडिंग लगाओ स्थिति समय ग्राफ, हेडिंग लगाइए स्थिति समय ग्राफ। तो बच्चों हम लोग क्या करने वाले हैं, ग्राफ का निरूपण करने वाले हैं, स्थिति समय ग्राफ बनाने वाले हैं। और स्थिति बेटा समय ग्राफ क्या है बेटा, बनाएंगे एक समान गति के लिए, ठीक है। बच्चों जरा ध्यान सुनना, देखो बहुत ध्यान से सुनना। अच्छा एक समान गति क्या है, पहले पता होना चाहिए कि एक समान गति होती क्या है। तो अगर वस्तु समान समय अंतराल में समान दूरी तय करती है, ठीक है, अगर वस्तु समान समय अंतराल में समान दूरी तय करे तो हम क्या बोलेंगे कि जो हमारी वस्तु है वो एक समान गति कर रही है। बच्चों यहाँ पर काम करते हैं, एक सारणी बना लेते हैं, टेबल बेटा बना लेते हैं। लेट सपोज बच्चों कि हमारी वस्तु जो है वो दो सेकंड में, ये मान लो समय है और बेटा ये क्या है, दूरी है। लेट सपोज हमारी वस्तु प्रत्येक, बहुत ही अच्छे, हमारी वस्तु दो सेकंड में, समय हमने लिया है सेकंड में, मान लो दो सेकंड में चार मीटर चल रही है, दो सेकंड में चार मीटर, ठीक है बच्चों। फिर क्या होगा भैया, बेटा जरा ध्यान से देखो, टेबल कुछ ऐसे बन रही होगी, ठीक है, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छे। जरा ध्यान से देखो बच्चों, दो सेकंड में चार मीटर चल रही है। अगले दो सेकंड में ध्यान से देखो बच्चों, फोर माइनस टू बेटा कितना है अगले दो सेकंड में, आठ में से बेटा चार करो कितना आया बेटा? आठ में से बेटा चार मीटर, यानी कि अगले दो सेकंड में चार मीटर। फिर से देखो बेटा, छह में चार गए दो, बारह में आठ गए बेटा चार, यानी कि बच्चों अगले दो सेकंड में वापस से चार मीटर। फिर जरा बच्चों ध्यान से देखो तो आप क्या पाओगे कि हर दो सेकंड में वस्तु चार मीटर चल रही है। हमारी वस्तु प्रत्येक दो सेकंड में चार मीटर दूरी तय कर रही है। क्या ये बात सबको समझ में आ रही है? बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छे। दो सेकंड में चार मीटर चल रही है, समान समय अंतराल में वस्तु क्या कर रही है, समान दूरी तय कर रही है। तो हमें क्या कहेंगे कि हमारी जो वस्तु है वो एक समान गति कर रही है। क्या कर रही है? एक समान गति कर रही है। अब जरा बच्चों ध्यान से सुनना बच्चों, देखो हम लोग एक्स एक्सिस पर समय को लेते हैं बेटा, एक्स एक्सिस पर हम लोग समय को दर्शाते हैं। अच्छा, एक्स एक्सिस पर समय को क्यों दर्शाते हैं, उसका रीजन है बच्चों, क्योंकि जो समय होता है बेटा, जो समय होता है बच्चों, वो किसी और भी, किसी और राशि पर डिपेंड नहीं करता है। ऐसा नहीं होता कि जब वस्तु इतनी दूरी तय कर लेगी तब जो है दो सेकंड होंगे या दस सेकंड होंगे, समय किसी पर निर्भर नहीं करता। समय एक इंडिपेंडेंट राशि, इसलिए बच्चों क्या होता है, इसको हम लोग एक्स एक्सिस पर दर्शाते हैं। अब बेटा वाई एक्सिस पर बेटा किसको दर्शाते हैं बच्चों, वाई एक्सिस बेटा हम लोग दर्शाते हैं किसको बेटा जी, दूरी को, ठीक है, यार मान लो स्थिति को बेटा, दूरी ली है हमने मीटर में। बच्चों यहाँ पर हम लोग उसी हिसाब से खाने बना लेंगे। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छे, वेरी नाइस बच्चों। दो सेकेंड, दो, चार, छह, आठ, दस, बारह। बच्चों इंपॉर्टेंट क्या है कि ग्राफ को देख के हमें बहुत सारी चीजें सीखने को मिलेंगी, वो इंपॉर्टेंट है। चार, ठीक है, आठ, बारह, सोलह और बीस, ठीक है। अब बच्चों हम लोग क्या देख रहे हैं कि दो सेकेंड में चला चार मीटर, यहाँ पर एक पॉइंट मिल गया। अगले दो सेकेंड में फिर से चार मीटर चला ये, अगले दो सेकेंड में वापस ये चार मीटर चला, अगले दो सेकेंड में वापस ये चार मीटर चला, अगले दो सेकेंड में वापस से चार मीटर चला। अगर तुम इन सभी पॉइंट्स को जोड़ोगे तो तुम्हें एक सरल रेखा मिल जाएगी। क्या मिलेगी बेटा? बहुत ही अच्छे बेटा, बहुत ही अच्छे, वेरी नाइस। हाँ, सबको समझ में आ गया, बहुत ही बढ़िया। तो यहाँ पर बेटा हमें क्या मिलेगी बेटा जी, जो वस्तु है, जो वस्तु है बेटा वो हमें एक जो है, जो वस्तु है वो क्या कर रही है, एक समान गति कर रही है बेटा। एक समान गति का मतलब क्या होता है, समान समय अंतराल में समान दूरी। तो यहाँ पर हमने ग्राफ बनाया कि हमारी वस्तु प्रत्येक जो है दो सेकंड मान लो चार मीटर चली, लेट सपोज हमने एग्जाम्पल ले लिया। तो जब हम एक ग्राफ बेटा प्लॉट करेंगे बेटा, हम उस ग्राफ में क्या देखेंगे, जो ग्राफ बनेगा वो एक सीधी रेखा का बन रहा होगा। कैसे बन रहा होगा बेटा, एक सीधी सरल रेखा बन रही होगी बेटा। ये क्या है, एक सरल रेखा बन रहा है। बहुत ही बढ़िया।
वेरी नाइस। तो बच्चों सबसे पहले चीज यहाँ पर मैं सीखने को क्या मिली कि अगर वस्तु एक समान गति कर रही होगी तो बेटा दूरी समय ग्राफ कैसा होगा? बेटा दूरी जो समय ग्राफ होगा वो एक सरल रेखा होगी, एक सरल रेखा होगी। बच्चों ध्यान सुनना, दूरी समय ग्राफ की जो प्रवणता है बेटा, दूरी समय ग्राफ की जो प्रवणता है वो हमें क्या बताती है बेटा? दूरी समय ग्राफ बेटा हमें बताता है चाल को, कि वस्तु कितने चाल से चल रही है। फिर से सुनना बच्चों, बिल्कुल। तो बच्चों दूरी समय ग्राफ को देख करके हम वस्तु की चाल के बारे में बता सकते हैं। अगर बच्चों मान लो हमें इस पॉइंट की चाल निकालना हो कि इस पॉइंट वस्तु की चाल कितनी होगी, तो हम निकाल सकते हैं बच्चों, है ना। देखो बच्चों, बेटा जी क्या होता है बेटा, हमें पता है कि भैया अगर ग्राफ का अगर प्रवणता निकालनी तो बच्चों प्रवणता क्या होती है? सिंपल बच्चों y बाई एक्स होती है। बच्चों y कितना है? चार है, x कितना है? दो है। बेटा कितना आ गया? चाल आ गई दो मीटर पर सेकेंड। अब जरा बच्चों ध्यान सुनना, मान लो मैं इस पॉइंट पर चाल निकालूं तो बेटा कितनी आ जाएगी? आठ बचे चार, बेटा दो मीटर पर सेकेंड। अगर मैं इस पॉइंट बेटा निकालूं, बहुत ध्यान सुनना बच्चों, ये कितना बेटा है? बारह बटे छह, छह दूनी बारह, तो यानी कि मैं क्या कहूंगी, इस केस में क्या है, इस केस में प्रत्येक बिंदु पर जो चाल है वो क्या है? समान है। कहने के बच्चों मतलब क्या है कि जब वस्तु एक समान गति कर रही होगी तो वस्तु बेटा जी क्या होगा, जो वस्तु बेटा जी चाल है वो भी एक समान होगी। तो मैं क्या कहेंगे बेटा, वी फिक्स है, वी कांस्टेंट है, वी नियत है, हमारी वस्तु एक नियत चाल से चल रही है। बहुत बढ़िया, एक समान चाल से चल रही है। कोई बता सकता है इसमें एक्सेलरेशन कितना है? कोई बता सकता है एक्सेलरेशन कितना है, त्वरण कितना है? हाँ बच्चों इस ग्राफ में इस बेटा जब हमारी वस्तु कुछ ऐसी गति कर रही है तो बेटा वेरी नाइस समीर हैकर, बहुत ही बढ़िया। बच्चों चूंकि वस्तु का चाल में परिवर्तन हो ही नहीं रहा, जब वस्तु की चाल में परिवर्तन ही नहीं हो रहा है तो हम क्या बोलेंगे बेटा, हम ये बोलेंगे एक्सेलरेशन बच्चों क्या है, शून्य है। बहुत ही बढ़िया, एक्सेलरेशन बच्चों जीरो है, हमारी जो चाल है वो क्या है, नियत है। बाकी बच्चों देखो, मान लो अगर तुम्हें किन्हीं दो बिंदुओं के बीच, मान लो तुम्हें इस पॉइंट से लेकर के इस पॉइंट की बेटा चाल निकालनी हो, तो बेटा हम क्या करेंगे बेटा, तब यहाँ पर हम x बेटा y two minus y one upon x two minus x one वाला फॉर्मूला लगा देंगे। इस बात को ध्यान रखना। अगर आपसे बच्चों कभी ऐसे बोल दे कि हमें जो है दूरी समय ग्राफ को देख करके चाल निकालनी है, ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, मान लो उसने बोला कि भाई ये पॉइंट ए है, ये पॉइंट बी है, ए पॉइंट से लेकर के बी पॉइंट की चाल निकालो, तो हम क्या करेंगे, y two minus y one upon x two minus x one. बच्चों चाहो तो निकाल भी सकते हो। बच्चों ध्यान से बेटा देखो जरा यहाँ पर, बेटा वाई टू क्या है, बेटा वाई टू कितना है, बीस है। बेटा वाई टू कितना है, बच्चों y2 है 20, y1 कितना है बेटा, देखो y1 बच्चों यहाँ पे तो यहाँ तक बेटा कितनी बेटा y1 कितना है 12, तो 20 माइनस बारह बटे, ध्यान से देखना बच्चों, ध्यान से देखना, इस पॉइंट तक पहुँचने में समय कितना लगा है बच्चों, 10 सेकेंड का। बेटा इस पॉइंट का समय कितना लगा है, 6। बच्चों ध्यान से देखना, यहाँ बच्चों कितना आ जाएगा आठ बटे चार, चार दूनी आठ। बच्चों आप देख सकते हो कि हमने तब भी चाल निकाली, कितनी आ गई 2 मीटर पर सेकेंड। बेटा कितनी आ गई, 2 मीटर पर सेकेंड आ गई। क्या ये बात सबको समझ में आ गई? वेरी नाइस, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छे, बहुत ही अच्छे। निकाल लोगे? अगर अब तुम्हें ग्राफ को देख करके चाल निकालने के लिए बोल दे तुम निकाल लोगे। तो बच्चों हमने यहाँ पर सबसे पहला केस देखा है कि जब वस्तु क्या कर रही है, एक समान जो है गति कर रही है, तो जब वस्तु एक समान गति करेगी उसके लिए क्या होगा, दूरी समय ग्राफ एक सरल रेखा होगी। इस केस में क्या होगा, हम चाल निकाल सकते हैं, चाल कांस्टेंट निकलेगी, एक्सेलरेशन जीरो होगा, शून्य होगा। बहुत ही बढ़िया, वेरी नाइस। आगे बढ़ेंगे बच्चों, यहां तक समझ में आ गया, पक्का समझ में आ गया, बहुत ही अच्छे। आगे बढ़ेंगे बच्चों, जरा ध्यान सुनना। अब बच्चों मैं आपको जो है ना ग्राफ बना के ये ऐसे सारणी नहीं बना रही हूँ, केवल तुम्हें अलग अलग तरीके के ग्राफ बता रही हूँ, ठीक है। अगर बच्चों तुम्हें कहीं पर भी एक्स टी ग्राफ ऐसा मिल जाए, बेटा एक्स मतलब कि ये है ना, कहीं पर मान लो अगर एक्स टी ग्राफ बोल दे तो मतलब क्या है बच्चों, उसका मतलब दूरी समय ग्राफ ही मानना, ठीक है। बच्चों मान लो, मान लो बच्चों अगर कहीं पर हमें ग्राफ मान लो ऐसा मिल गया, ठीक है बच्चों, अगर हमें कहीं पर भी मान लो बच्चों कहीं पर भी हमें जो ग्राफ है वो ऐसा मिल गया, अगर बच्चों दूरी समय ग्राफ मान लो ये हमारा जो है टी और ये मान लो एस, ठीक है, अगर एस टी बच्चों ग्राफ कभी हमें ऐसा मिल गया, बहुत ही बढ़िया, अगर कभी ग्राफ हमें ऐसा मिल जाए तो बच्चों इस, इस ग्राफ से हमें क्या पता चल रहा है, ध्यान से देखना बच्चों, समय तो आगे बढ़ रहा है पर बेटा दूरी आगे नहीं बढ़ रही है। बेटा देखो x में तो हम लोग आगे चल रहे हैं पर y वाले में कोई भी वैल्यू नहीं बढ़ रही है। बहुत ही बढ़िया, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब कि वस्तु रुकी हुई है। बेटा वस्तु क्या है, रुकी हुई है, वस्तु स्थिर है, वस्तु स्थिर है, वस्तु रुकी हुई है। बहुत ही अच्छे, हाँ वेरी नाइस बच्चों। इस केस में वस्तु क्या बेटा जी चाल क्या होगा, अगर इस केस में बेटा वस्तु की चाल निकालने जाओगे, क्योंकि दूरी तो बेटा बदल ही नहीं रही है, दूरी में तो कोई परिवर्तन हो ही नहीं रहा है, तो बच्चों क्या होगा, हम क्या बोलेंगे कि भैया हमारी जो वस्तु रुकी हुई है, मतलब क्या है बेटा जी, वस्तु का जो चाल है वो भी क्या है, शून्य है। बेटा एक्सेलरेशन क्या होगा, वो भी शून्य होगा, एक्सेलरेशन भी जीरो होगा। बच्चों इंपॉर्टेंट पॉइंट सुनना, अगर कहीं बच्चों हमें ग्राफ ऐसा मिल जाए, बहुत ध्यान से बच्चों देखना, अब जो मैं ग्राफ बताने वाली हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर कहीं पर भी ग्राफ तुम्हें बेटा ऐसा मिल जाए बच्चों, अगर तुम्हें कहीं पर भी ग्राफ ऐसा मिल जाए, ग्राफ बच्चों ऐसा मिल जाए, ध्यान से बच्चों देखो, अगर तुम बेटा थीटा को ध्यान से बच्चों देखो तो बेटा थीटा देखो बढ़ रहा होगा, है ना। देखो बच्चों थीटा हम लोग ऐसे देखो, थीटा हमेशा ऐसे ना, एंगल हमेशा जब काउंट करते हैं बेटा ऐसे, तो जीरो, फिर दस, बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे, फिर बेटा जो है इसके बाद आता है एक सौ बीस, एक सौ अस्सी, है ना बेटा। तो बेटा देखो अगर आप ध्यान से देखो तो बच्चों थीटा क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। क्या ये सबको नजर आ रहा है? जो थीटा है, जो थीटा है वो क्या हो रहा है बेटा, लगातार बढ़ रहा है, एंगल बढ़ रहा है। क्या ये बात समझ आ रही है? इस वाले ग्राफ में क्या सभी को ये दिख रहा है कि जो थीटा है वो बढ़ रहा है? हाँ बिल्कुल। क्या थीटा बढ़ रहा है? क्या एंगल बढ़ रहा है? क्या एंगल बढ़ रहा है? शाबाश बच्चों, वेरी गुड बच्चों। इसका मतलब क्या है? एंगल बढ़ रहा है बेटा, एंगल बढ़ रहा है, इसका मतलब साफ साफ है बच्चों, इसका मतलब साफ साफ है कि हमारी जो वस्तु का बेटा वेग होगा वो क्या होगा बेटा, जो वस्तु का बेटा वेग है वो क्या होगा, बढ़ रहा होगा। अच्छा बच्चों एक चीज और भी है, देखो ये ग्राफ क्या है बच्चों, पॉजिटिव होगा, ठीक है, ऑब्वियस सी बात है। अच्छा बच्चों इसमें एक चीज और भी ध्यान से तुम देखो, देखो जितना ये दूर जा रहा है इसका मतलब क्या है बच्चों, इसका मतलब ये है कि उतनी ही ज्यादा ये दूरी को तय कर रहा है, है ना। तो हमें क्या बोलेंगे हम बच्चों, अगर कहीं पर आपको ग्राफ ऐसे मिल रहा है, है ना, तो इसका बच्चों मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि जो वस्तु का वेग है, वस्तु का, वस्तु का वेग बेटा क्या हो रहा है बेटा, बदल रहा है। अगर बच्चों वस्तु का वेग बदल रहा है मतलब क्या है, हमारी वस्तु असमान गति कर रही है। बेटा वस्तु क्या कर रही है, असमान गति कर रही है। क्या कर रही है बेटा, वस्तु हमारी असमान गति कर रही है। बहुत ही बढ़िया। क्या ये बात क्लियर हो गई? क्या ये बात क्लियर हो गई? हाँ, क्या ये बात क्लियर हो गई? अगर कभी दूरी समय ग्राफ ऐसा मिल जाए, कभी ग्राफ ऐसा बन रहा हो, मतलब क्या है बच्चों, इस वाले केस में जो वस्तु देखो ना बेटा जी समान समय में अलग अलग दूरियां तय कर रही है, असमान गति है, वस्तु का वेग बदल रहा है। अब अच्छा इससे एक चीज हमें और समझ में आ रही है बच्चों, इससे हमें एक चीज और समझ आ रही है कि इस केस में क्या बच्चों वस्तु का वेग एक समान होगा? तुम बताओ, अगर बच्चों ये ग्राफ तुम्हें मिल जाए तो क्या तुम इस ग्राफ को देख के कह सकते हो कि वस्तु का वेग बेटा जी जो है बढ़ रहा होगा या घट रहा होगा? बताओ। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। हम लोग क्या बोलेंगे कि जो वस्तु का वेग है बेटा वो भी बदल रहा है। बेटा वस्तु का बेटा वेग क्या होगा, वस्तु का वेग बढ़ रहा होगा, बढ़ रहा होगा। अच्छा, ये हमने क्यों बता दिया? ये हमने इसलिए बता दिया क्योंकि हमें साफ-साफ नजर आ रहा है कि डिस्टेंस क्या हो रही है बेटा जी, डिस्टेंस बढ़ रही है, है ना, इसलिए बच्चों ने बता दिया। अच्छा बच्चों, क्या इस केस में एक्सेलरेशन होगा? क्या इस केस में एक्सेलरेशन होगा? बहुत ही वेरी नाइस, बहुत ही अच्छे। हम क्या बोलेंगे, इसमें एक्सेलरेशन होगा, इसमें एक्सेलरेशन होगा, एक्सेलरेशन होगा। बहुत ही बढ़िया, शाबाश। अच्छा बच्चों ध्यान से सुनना, कभी अगर तुम्हें ग्राफ ऐसा मिल जाए, मान लो बच्चों तुम्हें कभी जो है ग्राफ ऐसा मिल जाए, लेट सपोज बच्चों तुम्हें ग्राफ ऐसा मिल गया, अब इस ग्राफ को देख के तुम क्या कहोगे बताओ? इस ग्राफ को देख के तुम क्या कहोगे? इस ग्राफ को देख के तुम क्या कहोगे बताओ? अगर कभी तुम्हें ग्राफ ऐसा मिल गया, एस टी ग्राफ ऐसा मिल गया, तो तुम क्या कहोगे? इस ग्राफ के बारे में क्या ख्याल है तुम्हारा? हम्म, बहुत ही बढ़िया बच्चों, इस ग्राफ को भी देख के हम क्या कहेंगे कि वस्तु असमान गति कर रही है, वस्तु असमान गति ही कर रही है, गति कर रही है। अच्छा बच्चों, इससे हमें एक चीज साफ-साफ समझ में आ रही है। अगर बच्चों अगर आप एंगल देखो तो बच्चों क्या होगा, एंगल लगातार घट रहा है, है ना। देखो बच्चों, अगर हम लोग अगर एंगल देखें बच्चों तो बेटा एंगल लगातार घट रहा है, बच्चों एंगल लगातार घट रहा है, हम लगातार नीचे आ रहे हैं। क्योंकि एंगल घट रहा है, इससे हमें एक बात समझ में आ रही है कि जो वस्तु बेटा जी क्या कर रही है बेटा, वस्तु का जो वेग है वो क्या हो रहा है बेटा, घट रहा होगा ना। देखो बेटा डिस्टेंस कम होती जा रही है, डिस्टेंस कम हो रही है। वेरी नाइस। तो बच्चों हम क्या कहेंगे कि वस्तु का, वस्तु का वेग क्या होगा बेटा, घट रहा होगा, घट रहा होगा, वेग घट रहा होगा। क्या इस केस में एक्सेलरेशन होगा? तो बच्चों इस केस में ही बेटा जी क्या होगा, हमारी वस्तु में त्वरण होगा। इस केस में ही बच्चों क्या होगा, वस्तु में त्वरण होगा। वेरी नाइस, बहुत ही बढ़िया। अच्छा बच्चों एक चीज और, इसमें एक लास्ट ग्राफ बचा हुआ है बच्चों। अगर सपोज करो, सपोज करो बच्चों, अगर मान लो हमें ग्राफ ऐसा मिल जाए, अगर हमें ग्राफ ऐसा मिल जाए, अगर हमें ऐसा ग्राफ मिल जाए बेटा, इसमें, इसमें बेटा बढ़ नहीं रहा है, इसमें बढ़ नहीं रहा है, इसमें बेटा घट रहा है, वेग घट रहा है। देखो वस्तु पीछे आ रही है, है ना बेटा। देखो दूरी क्या हो रही है बेटा, समय के साथ कम होती जा रही है, डिस्टेंस कम हो रही है। इस वाले ग्राफ को देख के तुम क्या कहना चाहोगे? अगर मान लो कहीं ये ग्राफ मिल गया, तुम इसे देख के क्या कहोगे बताओ? हाँ, इस वाले ग्राफ को देख के तुम क्या कहोगे? हम्म, कि इस वाले जो ये वाला ग्राफ है, क्या ये वाला जो ग्राफ है ये एक समान गति है या असमान गति? पहले ये बताओ, जो ये वाला ग्राफ है ये एक समान गति है या असमान गति है? पहले इसका जवाब दो। एक समान गति या असमान गति है? वेरी गुड बच्चों, बहुत ध्यान सुनना, ये भी एक समान गति है बच्चों, ये भी क्या है बेटा, एक समान गति का ही ग्राफ है, एक समान गति का ही ग्राफ है। हम बच्चों क्या कहेंगे बेटा, इसमें देखो समय के साथ निश्चित समय अंतराल बेटा वस्तु बेटा जी निश्चित बेटा दूरी क्या कर रही है बेटा, घटा रही है। तो हमें क्या बोलेंगे, इस वाले ग्राफ को बच्चों देख के हम बता सकते हैं कि जो वस्तु का बेटा जो वेग है बेटा क्या हो रहा होगा, घट रहा होगा, पर निश्चित रूप से घट रहा होगा, है ना बेटा। जो देखो इसमें बच्चों जो वेग होगा वो क्या होगा, एक समान होगा। बच्चों इसमें बेटा वेग क्या होगा, वेग हमारा एक समान ही होगा, वेग एक समान ही होगा। एक सेकंड बेटा, वेग नहीं घट बेटा, डिस्टेंस घट रही है ना, वेग नहीं दूरी घट रही है। हम क्या बोलेंगे बच्चों, हम कहेंगे कि जो दूरी है बेटा वो क्या हो रही है बेटा, घट रही है, है ना, दूरी घट रही होगी, वेग लेकिन एक समान ही होगा। वेरी गुड बच्चों, वेग हाँ बिल्कुल सही कहा बेटा, समय के साथ बेटा, समय के साथ बेटा जी देखो दूरी बदल रही है, दूरी घट रही है, समय के साथ दूरी घट रही है, वेग हमारा एक समान ही होगा बेटा। वेरी नाइस। और हम क्या बोलेंगे इस केस में, जो त्वरण होगा वो भी क्या होगा बेटा, शून्य होगा, त्वरण शून्य होगा। बहुत बढ़िया बेटा, समय के साथ वेग नहीं, नहीं समय के साथ वेग थोड़ी तुम लोग ये थोड़ी कह सकते हो बेटा, समय के साथ दूरी घट रही है, समय के साथ दूरी घट रही है, समान समय अंतराल में समान दूरी घट रही है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अच्छे। आज बच्चे एक बार फटाफट सारे ग्राफ देख लेते हैं। तो स्थिति समय ग्राफ का हमने देखो सबसे अलग ग्राफ देखा कि जब वस्तु समान समय अंतराल में समान दूरी तय करती है, मतलब कि जब वस्तु एक समान गति करती है, उस केस में ग्राफ एक सरल रेखा प्राप्त होगा। दूरी समय ग्राफ को देखकर या स्थिति समय ग्राफ को देख करके हम किसके बारे में बता सकते हैं बेटा, वेग के बारे में बता सकते हैं, चाल के बारे में बेटा बता सकते हैं। बच्चों हमने क्या करा, अगर हम जो इसका जो स्लोप होगा बेटा वो स्लोप हमें क्या बताएगा, वो स्लोप बच्चों हमें बता देगा वस्तु के द्वारा तय, मतलब कि वस्तु जो है कितनी, किस चाल से वस्तु चल रही है वो हमें पता लगा देगा। ठीक है बच्चों, इस ग्राफ में क्या पता चल रहा है कि जो वस्तु का वेग है वो क्या होगा, एक समान होगा। अगर वस्तु का वेग एक समान है इसका मतलब क्या है, एक्सेलरेशन शून्य होगा। बच्चों फिर हमने देखा कि अगर, अगर बेटा जी दूरी समय ग्राफ ऐसा मिल रहा है, एक्स एक्सिस के समानांतर है, कहने का तात्पर्य क्या है बच्चों, अगर एक्स एक्सिस के समानांतर बेटा कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पर हमारी वस्तु रुकी हुई है बेटा, वस्तु रुकी हुई है मतलब क्या है, वेग शून्य है बेटा, एक्सेलरेशन क्या होगा, जीरो होगा। बच्चों अगर मान लो ग्राफ हमें एक वक्र रेखा मिल रही है, एक वक्र रेखा बेटा मिल रही है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब साफ साफ है कि वस्तु बेटा जी क्या कर रही है, निश्चित समय अंतराल में अलग अलग दूरी तय कर रही है, वस्तु असमान वेग से चल रही है और हम क्या बोलेंगे जो वस्तु का वेग है वो बढ़ रहा होगा, क्योंकि बच्चों में दिख रहा है कि जो एंगल बढ़ रहा है मतलब कि जो वस्तु बेटा जो, जो वस्तु जो दूरी तय कर रही है बेटा वो क्या हो रही है, बढ़ रही है। क्योंकि दूरी बढ़ रही है तो हम क्या बोलेंगे, वस्तु का वेग बढ़ रहा होगा। जब ग्राफ ऐसा मिलेगा, चूंकि एंगल घट रहा है, साफ साफ समझ में आ रहा है कि डिस्टेंस कम हो रही है, मतलब कि जो वस्तु का वेग है वो घट रहा होगा। चूंकि वक्र ग्राफ है, मतलब क्या है बेटा जी, अनिश्चित रूप से बेटा दूरी घट रही होगी, मतलब वेग घट रहा होगा। इस केस में ही बच्चों वस्तु में एक्सेलरेशन होगा। बच्चों अगर इधर आ जाओ तो ये ग्राफ में क्या बता रहा है कि वस्तु का वेग निश्चित रूप से बेटा घट रहा, मतलब कि वस्तु जो है निश्चित रूप से अपनी दूरी को कम कर रही होगी, समान समय अंतराल बेटा समान बेटा दूरी को क्या कर रही होगी बेटा जी, पीछे आ रही होगी। एक्सेलरेशन शून्य होगा क्योंकि वस्तु इस केस में भी क्या होगी बेटा, एक समान बेटा जी चाल से ही चल रही होगी। क्या ये बात समझ में आ गया? क्या ये बात समझ में आ गई? पक्का समझ में आ गई? बहुत ही अच्छे, वेरी नाइस। बच्चों सबसे पहला क्वेश्चन है, किसी वस्तु के एक समान गति के लिए समय दूरी ग्राफ की प्रकृति क्या होगी? बच्चों याद रखना आज की क्लास के सारे क्वेश्चन बेटा ग्राफ वाले हैं, तो सबको बहुत ही सही से आंसर देना होगा। बच्चों दूरी समय ग्राफ हमें बनाना है, ठीक है। बच्चों देखो ध्यान से देखो बेटा क्या है दूरी समय ग्राफ बेटा, दूरी बेटा ये है टाइम बच्चों, ये है दूरी, ठीक है। अब कह रहा है ये बताओ कि एक समान गति के लिए दूरी समय ग्राफ की प्रकृति क्या होगी। तुम बताओ बच्चों, आरेखीय परिवर्तन, सीधी रेखा, दोनों या इनमें से कोई नहीं? बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया भाई, सबको मौका मिलेगा, सबके पास पोल आ रहे हैं, बस आपको सही जवाब देना है। वेरी गुड बेटा, वेरी गुड बच्चों। दूरी समय ग्राफ अगर हमें ऐसा दिख रहा है, एक Straight Line दिख रही है बच्चों, एक सीधी रेखा दिख रही है, इसका तात्पर्य है बच्चों कि गति कैसी है, एक समान गति है। बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड बच्चों। जब वस्तु समान समय अंतराल में समान दूरी तय करती है तो हम बोलते हैं कि वस्तु एक समान गति कर रही है। बहुत ही बढ़िया, आगे बढ़ेंगे बच्चों, आगे बढ़ेंगे बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन को बहुत ध्यान से सुनना। अगला प्रश्न कह रहा है अगर किसी वस्तु का चाल समय ग्राफ, बच्चों देखो अब तुम्हारा जो ग्राफ है बेटा वो चाल समय ग्राफ है, वीटी ग्राफ है। कह रहा है अगर चाल समय ग्राफ एक्स अक्ष के समानांतर एक सरल रेखा है, बच्चों ये ग्राफ कुछ इस प्रकार से है, एक्स अक्ष के समानांतर है, तो बताओ ये तुमसे क्या कहना चाह रहा है। बहुत ही बढ़िया, जल्दी से सब लोग।
मैम कौन सा चैप्टर है बच्चे? तुम्हारा तीसरा चैप्टर है सरल रेखा में गति। बेटा क्लास का टाइम है शाम के सात बजे। हाँ बेटा मंडे को, वेंसडे को, फ्राइडे को बेटा तीन दिन क्लास होती है, सोमवार, बुधवार और बच्चों फ्राइडे का शुक्रवार को। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, very good very good very good. बच्चों जल्दी से बताओ इसका मतलब क्या है? अगर बच्चों, अगर चाल समय ग्राफ का जो, अगर चाल समय ग्राफ एक्स अक्ष के समानांतर, हम क्या बोलेंगे कि हमारी वस्तु एक समान चाल से चल रही है। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों। अगला प्रश्न कह रहा है अगर वस्तु का दूरी समय ग्राफ एक्स अक्ष नहीं, अगर दूरी समय ग्राफ समानांतर एक आरेखीय परिवर्तन है। बच्चों कहने का तात्पर्य ये है कि देखो दूरी समय ग्राफ हमें दिया हुआ है और बच्चों ग्राफ कुछ ऐसा है, आरेखीय परिवर्तन है, तो वस्तु की गति कैसी है? ज्ञान स्टडी बातें बाद में करो, खुशी सही कह रही है कि वो छोड़ो, लेकिन इसका सही आंसर तो खुशी तो सही जवाब देके किसी और के साथ निकल लेगी, है ना, लेकिन तुम जिंदगी भर दुखी रह जाओगे, फिर नाम दोगे खुशी को कि खुशी ने देखो हमको धोखा दे दिया। बेटा जो है ना ध्यान से यहाँ पर पढ़ाई कर लो, है ना, यहाँ पर दिल लगा लोगे तो जिंदगी भर खुशी रहोगे, खुशी पर दिल लगाओगे तो बेटा जी फिर कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। बहुत ही बढ़िया बच्चों, वेरी गुड, बिल्कुल सही कहा। तो यहाँ पर है बच्चों असमान गति, वेरी गुड बच्चों, option number one is the correct answer, very good, 78% बच्चों ने बोला है, शाबाश, बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ेंगे बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है वेग समय ग्राफ तथा समय अक्ष के द्वारा घेरा गया क्षेत्र क्या बताता है? वेग समय ग्राफ बेटा, वेग समय ग्राफ बच्चों बहुत ध्यान से बताना। अगर बच्चों लेट सपोज कि ग्राफ ऐसा है और बेटा लेट सपोज कि ए और बी, ठीक है, अगर मैं तुमसे बोलूं कि जो ये ग्राफ है, है ना, ये तुम्हें क्या बता रहा है, तो तुम क्या बताओगे? वेग समय ग्राफ के द्वारा बेटा जी जो घेरा गया क्षेत्र है ये क्या बताता है? क्या बात है, क्या बात है, जल्दी से जल्दी से, वेरी गुड बेटा, बिल्कुल सही, क्या बात है, ओहो बहुत ही बढ़िया, शाबाश यार, तुमसे यही उम्मीद थी, मैंने तुमने दिल खुश कर दिया है, है ना, खुशी खुश हो या ना हो, लेकिन तुमने मेरा दिल खुश कर दिया है। Very good, option number A पर 60% बच्चों ने सही जवाब दिया है। बेटा विस्थापन के बारे में, वस्तु ने कितनी दूरी तय करी है, वस्तु ने कितनी दूरी तय करी है, वस्तु द्वारा तय की गई दूरी बच्चों क्या बताती है? बेटा ग्राफ के द्वारा घेरा गया क्षेत्र बताता है। बहुत ही बढ़िया बच्चों, याद रखना वेग समय ग्राफ के द्वारा घेरा गया जो क्षेत्र है वो वस्तु द्वारा तय की गई दूरी को बताता है। ओहो, बहुत बढ़िया। आगे बढ़ेंगे बच्चों, जरा बच्चों ध्यान से देखना, पिंड के वेग समय ग्राफ के ढलान से क्या पता चलता है? बेटा वेग समय ग्राफ के ढलान से क्या पता चलता है? बेटा जो ये ढलान है ये तुम्हें क्या बताती है? हाँ जी जल्दी जल्दी जल्दी। कोई बात नहीं बेटा, बाई मिस्टेक बी क्लिक हो गया बेटा, कोई बात नहीं, इस प्रश्न में तुम सही जवाब दे दो यार, जल्दी से। बेटा वेग समय ग्राफ की ढलान से क्या पता चलता है? सोच समझ के सही जवाब। हाँ जी बेटा जी क्या बोल रहे हो बेटा? Very good Shanu Kumar, very nice बेटा, वेरी नाइस, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत आगे तक जाओगे। बिल्कुल सही कहा बच्चों, बिल्कुल सही कहा। तो देखो वेग समय ग्राफ की जो ढलान है बेटा, ये ढलान हमें क्या बताती है बच्चे? ये ढलान हमें बेटा बताती है, बेटा ये ढलान बताती है पिंड का त्वरण। तो यानी कि वेग समय ग्राफ को देख करके हम क्या बता सकते हैं? पिंड के एक्सेलरेशन के बारे में बता सकते हैं कि त्वरण कितना है। बहुत है बढ़िया बेटा, खुशी रोस्ट नहीं हुई है बेटा, खुशी को रोस्ट नहीं किया है बेटा, है ना। जो बच्चा खुशी के बारे में पूछ रहा था उसको रोस्ट किया है, खुशी को दोष मत दो यार, है ना, लड़कियों को दोष मत दो, ठीक है। ये लड़के हैं उनको पढ़ने नहीं देते हैं, और तुमने खाना खा लिया कि नहीं खा लिया, क्या कर रही हो क्या नहीं कर, लड़कियां मजबूर हो जाती हैं बेचारी, है ना, लड़कियों को दोष मत दो, है ना। आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी पिंड के दूरी समय ग्राफ के ढलान से क्या पता चलता है? बच्चा इस बार ग्राफ बदल गया है बेटा, इस बार जो है दूरी समय ग्राफ की ढलान से तुम्हें बताना है क्या पता चलता है। ये दूरी समय ग्राफ है, हाँ, इसकी ढाल से क्या पता चलता है? भाई सही जवाब दे तो बता देंगे तुम्हें। हाँ बिल्कुल सही जवाब, क्या बात है माही त्यागी, शाबाश मेरी बिटिया, शाबाश, बहुत ही बढ़िया। माही त्यागी ने बहुत ही बेहतरीन आंसर दिया है। शानू कुमार तुमने चीटिंग कर रहे हो क्या बेटा? हैं, चीटिंग कर रहे हो क्या? बहुत ही बढ़िया बच्चों, वेरी गुड बेटा, याद रखना दूरी समय ग्राफ के ढाल से पता चलता है बच्चे किसके बारे में? चाल के बारे में पता चलता है बेटा, किसके बारे में पता चलता है? चाल के बारे में पता चलता है, स्पीड के बेटा बारे में पता चलता है। Option number A is the correct answer. बहुत है बढ़िया, वेरी गुड। 50% यहाँ बच्चों ने सही आंसर दिया भी था। मैम लड़कों की भी कुछ तारीफ कर दीजिए। देखो लड़के तारीफ के काबिल हैं, ठीक है, ऐसा नहीं है कि लड़के का तारीफ के काबिल नहीं होते हैं। अगर यार देखो सिंपल से बच्चों, देखो मैं हमेशा बोलती हूँ कि यार देखो जो लड़के हैं ना ये बेचारे दिल के बहुत भोले होते हैं, ये बात तो माननी पड़ेगी। कोई लड़की हंस के बोल दे भैया मेरा काम कर दो, बेचारे मान लो कोई लड़की है ना, मान लो, मान लो उसकी, मान लो मान लड़के भी साइकिल से चले आ रहे हैं, लड़कियाँ भी साइकिल चले आ रही है, कोई लड़की साइकिल से गिर जाएगी ना बेचारे धूप में खड़े होके उसकी चेन सही करने लगेंगे, है ना। रुको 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 मैं कर दे रही हूँ। लड़कियाँ मान लो, अब मतलब बच्चों मेरे को रियल इंसिडेंट बताती हूँ। आज मैं एक ऑटो में आ रही हूँ, जिस ऑटो में आ रही थी तो वो अंकल कह रहे हैं कि कल एक लड़की ने, कल एक लड़की ने उनके पैर पे मतलब गाड़ी चढ़ा दी। और पता लड़की क्या बोल रही है, भैया sorry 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 sorry. मतलब समझ लड़के इतने भोले होते, लड़कियाँ साइकिल स्कूटी चढ़ा दें उनके ऊपर, बस एक सॉरी बोल दे, भैया सॉरी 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 सॉरी, लड़के वहीं पिघल जाते हैं ना। लड़के कहते चलो ठीक है कोई बात नहीं कोई बात नहीं। तो लड़के, लड़के बहुत मासूम होते हैं यार, लड़के बहुत मासूम होते हैं, ये बात बिल्कुल सच है। आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे, जल्दी से बताओ यहाँ पर कि किसी गतिमान पिंड के चाल समय ग्राफ की ढाल से क्या पता चलता है। जल्दी चाल समय, यार लड़कियों तुम लोग ना लड़कों के ऐसे छेड़ना, या लड़के बहुत सच में बहुत शरीफ होते हैं ना, हाँ कुछ लड़कों को छोड़ के, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। जल्दी बताओ बेटा चाल समय ग्राफ की ढलान तुम्हें क्या बताती है? चाल समय ग्राफ की ढाल तुम्हें क्या बताती है? हाँ बहुत ही बढ़िया बेटा, चाल समय ग्राफ की ढाल, बहुत बेटा देखो ढाल बोल रहा है, ग्राफ के द्वारा घेरा गया क्षेत्र नहीं बोला गया है बेटा, घेरा गया क्षेत्रफल नहीं है, कह रहा है चाल समय ग्राफ की ढाल। ये बेटा, बेटा चाल समय ग्राफ की ढाल, बेटा ये बताओ ढाल, ढाल पूछिए बेटा, ढाल बेटा ढाल पूछी है। अरे गलती मत करो यार, गलती मत करो, गलत बोल रहे हो बच्चे। चाहे वेग समय ग्राफ हो, चाहे बेटा चाल समय ग्राफ हो, बेटा दोनों की ही ढाल से हम बेटा क्या बता देंगे, एक्सलरेशन बता देंगे बेटा, एक्सलरेशन सी बेटा बता देंगे, एक्सलरेशन बता देंगे। बहुत ही बढ़िया, चलो आगे बढ़ेंगे बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत ही बढ़िया बेटा। ये देखो यहाँ पर बेटा बहुत ध्यान देना, हाँ बच्चों ये क्वेश्चन बहुत ही अलग है। और बेटा ये क्वेश्चन जो है बेटा ये कुमार मित्तल स्पेशल किताब का है। बेटा आज की क्लास के जो क्वेश्चन बेटा मैं तीन किताबों से मतलब मिला के लेके आई हूँ बच्चों। इसमें NCERT क्वेश्चन है, प्लस बेटा एररलेस की किताब के क्वेश्चन है, प्लस बच्चों कुमार मित्तल बेटा इसकी क्लास किताब के क्वेश्चन है। तो आपको तीनों किताबों के मिक्स यहाँ पर क्वेश्चन मिलने वाले हैं। चलो तो यहाँ पर बेटा ध्यान से देखो कि आपको यहाँ पर चार वक्र दिए हुए हैं बेटा, बहुत ध्यान से देखना। हाँ बेटा यहाँ पर हमें चार वक्र बेटा देखो चार ग्राफ दिए हुए हैं और चारों ग्राफ बेटा वीटी के हैं, ठीक है बच्चों। चारों ग्राफ किसके हैं बेटा, वेग समय के हैं, ठीक है बेटा, वीटी के हैं। अब कह रहा है कि निम्न में से कौन सा आरेख यह दर्शाता है कि जो हमारा एक्सेलरेशन है वो नेगेटिव है। बच्चों आप बताओ नेगेटिव एक्सेलरेशन कौन दर्शा रहा है बेटा, नेगेटिव एक्सेलरेशन कौन दर्शा रहा है बेटा, नेगेटिव एक्सेलरेशन कौन दर्शा रहा है, जल्दी से बेटा बताओ नेगेटिव एक्सेलरेशन कौन दर्शा रहा है।
बच्चों सोच समझ के सही जवाब बेटा, नेगेटिव एक्सेलरेशन कौन दर्शा रहा है? हाँ बेटा निगेटिव एक्सेलरेशन कौन दर्शा रहा है? निगेटिव एक्सेलरेशन कौन दर्शा रहा है? मैम डी होगा, बी कुछ बच्चे बोल रहे हैं। ओके ओके यार बच्चों ध्यान से देखना इस क्वेश्चन का बेटा जो सही आंसर बेटा वो है आपका ऑप्शन नंबर सी। बच्चों देखो आप से बहुत सारे बच्चे सोच सकते हैं ये वाला, अगर बेटा देखो ध्यान से देखो तो बच्चों देखो ये क्या है बेटा जी, देखो ये बेटा नेगेटिव, बेटा देखो नेगेटिव अक्ष में बच्चों ये आगे बढ़ रहा है बेटा, कहने का मतलब क्या है, हमारी गाड़ी बेटा गति के विपरीत दिशा में बच्चों अपना वेग बढ़ा रही है, ठीक है बच्चों, अपना गति के बेटा विपरीत दिशा में नेगेटिव बच्चों देखो नेगेटिव में इसका बेटा देखो वेग बढ़ रहा है, ठीक है, ये बात सोचना बट बच्चों यहाँ पर देखो आप देख सकते हो बच्चों यहाँ पर क्या है, हमारा जो एक्सेलरेशन बच्चों वो क्या है, निगेटिव है। बहुत बढ़िया बेटा, option number C is the correct answer, बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ेंगे बच्चों, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखना, कौन सा ग्राफ जो है कण की विरामावस्था को दर्शाता है। बच्चों पहली चीज तो ये कि इस ग्राफ में बेटा जी देखो दूरी समय ग्राफ भी है बेटा, त्वरण समय ग्राफ भी है बेटा, वेग समय ग्राफ भी है, दूरी समय ग्राफ भी है बच्चों, चारों ग्राफ हैं इसमें। हाँ बच्चे कोई बात नहीं सोनी वर्मा। हाँ बच्चों इस क्वेश्चन को बहुत सलीके से आंसर करना बेटा। देखो बच्चे इस प्रश्न में तुम्हें बेटा जी ध्यान से देखो, दूरी समय ग्राफ भी है बेटा, वेग समय ग्राफ भी है, एटी बच्चों भी है और बेटा एसटी भी है। बताना है कि कौन सा कण विरामावस्था में है। जल्दी बेटा फटाफट से जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। सी बोल रहे हो क्या? सी बोल रहे हो क्या? अरे भैया थोड़ा सोच तो लो भाई, थोड़ा बुद्धि चला ले भाई, इतना दिमाग भाई, जितना इतना दिमाग लड़की पटाने में लगाते हो, इतना दिमाग यहाँ लगा दो भविष्य बन जाएगा, किताबें पट जाएँगी तुमसे, हमेशा के लिए तुम्हारी हो जाएँगी। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। देखो बच्चों बेटा एस टी ग्राफ, बच्चों ये ग्राफ कौन सा है बेटा जी, एक समान गति का है बेटा। वीटी ग्राफ बच्चों ये एक समान वेग का ग्राफ है बेटा। देखो एटी बेटा ग्राफ बच्चों ये कौन सा ग्राफ है बेटा, इसका बच्चों मतलब साफ साफ है कि बेटा जो एक्सेलरेशन बच्चों वो क्या है बेटा जी, हम कह सकते हैं एक समान त्वरण है बच्चों। ये बेटा देखो बेटा एस टी ग्राफ बच्चों दूरी समय ग्राफ, समय बढ़ रहा है पर दूरी नहीं बढ़ रही है बेटा, हम क्या बोलेंगे, ये option number D is the correct answer बेटा, ऑप्शन नंबर डी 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 बेटा ये एस टी ग्राफ बच्चों ये बता रहा है कि कण क्या है विरामावस्था में बेटा डी।
और डी में ग्यारह परसेंट बच्चों ने सही जवाब दिया था। क्या बात कर रहे हो यार, ऑप्शन नंबर डी होगा भाई। बेटा option number D is the correct answer बताया भी है। आगे बढ़ेंगे बच्चों। बच्चों इस प्रश्न को ध्यान से देखना। प्रश्न कह रहा है ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर जो वस्तु की गति है उसके लिए वेग समय ग्राफ क्या होगा? जल्दी बताओ। ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर अगर हमने कोई वस्तु फेंकी है तो उसके लिए वेग समय ग्राफ क्या होगा? जल्दी बताओ जल्दी से। ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर जो बेटा वस्तु हमने फेंकी है उसके लिए वेग समय ग्राफ क्या होगा? अरे भैया बता दो भाई। वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। जितने बच्चे बोल रहे हैं सरल रेखा वो बिल्कुल सही बोल रहे हैं। बच्चों देखो, अब अगर आप ध्यान से बच्चों देखो तो बेटा हम लोग क्या करते हैं, वस्तु को हमने ऐसे फेंका, ठीक है। तो बच्चों अगर आप ध्यान से देखोगे तो हम लोग क्या पाएँगे कि जो वस्तु का बेटा वेग है बच्चों वो क्या हो रहा है बेटा, हम लोग कह सकते हैं कि घट रहा होगा, ठीक है। बट बच्चों कैसा घट रहा होगा बेटा जी, देखो हम लोग कहेंगे ना भाई कि एक समान दर से घट रहा होगा। पर अगर बच्चों अगर तुम वीटी ग्राफ बनाओगे बेटा तुम्हें ग्राफ बेटा कैसा मिलेगा, सरल रेखा ही मिलेगा बेटा, तुम्हें ग्राफ लेकिन सरल रेखा ही मिलेगा, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड बच्चों। इस बेटा देखो इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है बेटा, ये क्वेश्चन ऑप्शनल नहीं है बेटा, ये क्वेश्चन आपका बेटा जी जो है, जो है सब्जेक्टिव क्वेश्चन है। प्रश्न कह रहा है कि निम्न चित्र में किसी गतिशील कण का वीटी ग्राफ दिया गया है, प्रथम चार सेकंड में कण द्वारा चली गई दूरी बताओ। बच्चों ये प्रथम चार सेकंड में बच्चों यहाँ तक जो चली गई दूरी है वो बेटा जी ये सब कब पढ़ाया गया है राजेश शुक्ला? बेटा शुक्ला जी ये जो क्लास है ये चार दिन पहले हुई थी, अगर आप निरंतर क्लास में रहते तो आपको पता चलता। बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड। देखो बच्चों ध्यान सुनना, हमने अभी देखा था कि वेग समय ग्राफ के द्वारा जो घेरा गया क्षेत्र है, वेग समय ग्राफ के द्वारा जो घेरा गया क्षेत्र है बच्चों ये क्या बताएगा, तय की गई दूरी को बताएगा। अब बच्चों अगर तुम्हें दूरी को निकालना है तो तुम क्या करो बेटा, ये बच्चों मान लो बेटा लेट सपोज बच्चों ये ए बी सी, बेटा त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड बेटा, बहुत ही बढ़िया बेटा। त्रिभुज ए बी सी का जो क्षेत्रफल है वही क्या बता देगा बेटा, कण के द्वारा तय की गई दूरी को बता देगा। वेरी गुड बेटा, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। बच्चों ये बताओ त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है बेटा, त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है बेटा, त्रिभुज का क्षेत्रफल कहाँ बेटा क्या होता है, जल्दी बताओ बच्चों। ये बेटा ऐसे क्वेश्चंस बच्चों आपके क्लास में, आपके जो स्कूल एग्जाम बेटा आने की पूरी पूरी संभावना है। सही जवाब दो बेटा गलत बोल रहे हो बेटा, बेटा रुस्तम गलत बोल रहे हो बेटा, जल्दी बताओ। लंबाई गुणे चौड़ाई है। सोनी वर्मा बेटा इलेवेंथ में ही हो, नाम डुबाए हो बेटा, नाम डुबाए हो अपने माँ बाप का, हमारा क्लास का, क्लास इलेवेंथ में बोल करके। मैम सोलह बेटा क्रेजी बॉय, लेकिन बेटा हो तुम्हारा बिल्कुल आंसर बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, वेरी गुड बच्चों। बेटा त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होता है बेटा? ये होता है एक बटा दो गुणे आधार गुणे ऊंचाई। ये जिस व्यक्ति ने बोला है बिल्कुल सही बोला है। आधार कितना है बोलते तो जीरो से चार बेटा, प्रथम चार सेकंड में तो ये देखो आधार कितना है, चार है बेटा। ऊंचाई कितनी है बच्चों, ये देखो ध्यान से देखो बेटा, ऊंचाई कितनी है बेटा, ये ऊंचाई है, ये ऊंचाई, ये बेटा ऊंचाई कितनी है, आठ है बेटा, ऊंचाई कितनी है, आठ है बेटा, यहाँ रख दो आठ बेटा, दो चौको आठ, चार चौको सोलह, हम क्या बोलेंगे सोलह metre is the correct answer. Very good, sixteen metre बच्चों, नॉट एट मीटर बेटा, सोलह metre is the correct answer. बहुत ही बढ़िया, हाँ सबका सही है। मैम जल्दी में मार दिया बेटा, जल्दी बेटा, बेटा इतनी जल्दी भी क्या है, बहुत ही बढ़िया, very good very good very good. चलो आगे बढ़ेंगे बच्चों। अरे बेटा टू पाई आर नहीं भाई, बच्चों जल्दी बताओ त्वरण समय ग्राफ के द्वारा घेरा गया क्षेत्रफल क्या बताता है बेटा? त्वरण समय ग्राफ के द्वारा, हाँ बेटा एक्सेलरेशन समय ग्राफ के द्वारा घेरा गया जो क्षेत्रफल है वो क्या दर्शाता है बेटा? त्वरण समय ग्राफ के द्वारा घेरा गया क्षेत्रफल क्या बताता है? जल्दी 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 कुछ तो सोचो यार, सही जवाब तो दो बेटा। तय की गई दूरी नहीं भाई, नॉट दूरी नहीं, एक्सेलरेशन में परिवर्तन नहीं भाई। हम्म, हम्म, वेरी गुड सुरभि राजपूत बेटा बहुत आगे तक जाओगी, very good very good very good very good. Mahi Tyagi बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार आंसर। वेग में परिवर्तन दर्शाएगा, बहुत बढ़िया, वेग में परिवर्तन बेटा बहुत ही शानदार, वेग में परिवर्तन दर्शाता है। याद रखना एक्सेलरेशन समय ग्राफ बच्चों क्या बताएगा बेटा, वेग में परिवर्तन बताएगा। बहुत बढ़िया यार, क्लास को शेयर करते हैं, क्लास को लाइक क्यों नहीं कर रहे हैं, दांत निकाल रहे हो पूरे पूरे हैं, यहाँ पर जो है मजे भी ले रहे हो, समझ में भी आ रहा है, इतना सब कुछ मिल रहा है, एक लाइक तो बनता ही है, हैं? मांगना पड़ता भाई, हर दिन बोलना पड़ता है क्लास को लाइक कर दो, लाइक कर दो, लाइक कर दो, कभी खुद से भी कर दिया करो। चलो आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे बच्चों, जल्दी बताओ निम्न में से कौन सा वेग समय ग्राफ एक समान गति को दर्शाता है? बच्चों ध्यान से देखो, एक दो तीन चार, चार ऑप्शन दिए हैं बच्चों। लेट सपोज, लेट सपोज ये है ऑप्शन बेटा, ये है ऑप्शन नंबर ए, ये है बी, ये है सी और ये है डी। ए बी सी डी में से जल्दी से बताओ देख करके कौन एक समान गति को दर्शाता है, कौन सा ग्राफ एक समान गति को दर्शाता है?
बेटा वीटी ग्राफ है बेटा, वेग समय ग्राफ बेटा, वीटी ग्राफ। बहुत बेटा देखो गलती मत करो बेटा, गलती मत करो। ये ऑप्शन बेटा जितना डी बोल रहे हैं ना बेटा सब गलत। बेटा तुम धूर्त हो क्या हैं? बिल्कुल यार तुम लोगों को इतना पढ़ाया है, इतना समझाया है भैया। ये एस टी ग्राफ में देखो, जब तुम्हें एस टी ग्राफ ऐसा दिख जाए, जब तुम्हें एस टी ग्राफ ऐसा मिले, दूरी समय ग्राफ ऐसा मिले बच्चों, इसका मतलब है कि जो बेटा जो गति है वो एक समान गति है। पर वहीं वेग समय ग्राफ के लिए बच्चों ऑप्शन नंबर ए सही होगा। समय आगे बढ़ रहा है पर वेग में कोनो परिवर्तन नहीं है। बहुत बढ़िया, very good, option number A is the correct answer. बहुत है बढ़िया, आ गया समझ में, पक्का आ गया, कौनो शक, कोई शक? बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। आ जाओ, आगे बढ़ेंगे, आगे बढ़ेंगे बच्चों। ध्यान से देखो, आपके सामने चार ऑप्शंस हैं। हाँ सुनो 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 सुनो, बहुत ध्यान सुनना। कह रहा है चाल समय ग्राफ की चार स्थितियां हैं, चाल समय ग्राफ की चार स्थितियां हैं। ये स्थिति वन, ये स्थिति टू, ये स्थिति थ्री और ये स्थिति फोर। अब बच्चों आपसे ये बोला गया है, ये बताओ किस स्थिति में चाल अचर है। बच्चों चाल अचर होने का मतलब ये है बेटा, बेटा अचर का मतलब ये है कि चाल बदल नहीं रही है। बेटा जल्दी से बता दो, बेटा जल्दी से बताओ किस स्थिति में चाल नहीं बदल रही, यानी कि एक समान चाल की स्थिति कौन है। जल्दी से सब लोग फटाफट से जल्दी कमेंट करेंगे, जल्दी से कमेंट करना है, जल्दी से कमेंट करना है। ध्यान से देखो बच्चों, तुम्हारे सामने चार ऑप्शन है। यार बच्चों ये क्वेश्चन बहुत आसान है, पहले बता रही हूँ। अगर जिस बच्चे ने क्लास नाइन्थ को अच्छे से पढ़ा होगा ना, वो इन क्वेश्चंस का जवाब दे सकता है। बेइज्जती करा दोगे तुम लोग। ए पक्का सोच लो, सोच लो भाई, सोच लो, मौका ये, ये बेटा मौका दोबारा नहीं मिलेगा। सोच लिया? वेरी गुड बेटा, वेरी गुड बेटा, बिल्कुल सही कहा। समय आगे बढ़ रहा है पर बच्चों देखो यहाँ पर चाल में कौनो परिवर्तन नहीं है, दस से ही चले जा रहा है। बहुत बढ़िया। तो बच्चों हम क्या बोलेंगे, जो पहली स्थिति बेटा ऑप्शन बेटा ए, जो पहली स्थिति बच्चों ये क्या बता रही है, चाल अचर है, चाल बदल नहीं रही है। बच्चों कह रहा है किस स्थिति में चाल घट रही है। अब बच्चों देखो ये, ये तो इसको छोड़ के इन तीनों में देखो बेटा किसमें चाल घट रही है, चाल किसमें घट रही है, चाल किसमें घट रही है, हाँ चाल किसमें घट रही है, सोच समझ के अनिल हैकर, क्या बात है, ओहो आंसर को हैक कर लिया। Very good very good Anamika, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड बेटा, वेरी गुड। ऑप्शन बेटा सी बिल्कुल सही कहा। देखो बच्चों समय के साथ बेटा देखो चाल घट रही है, है ना बेटा। 10 सेकेंड बच्चों वापस बेटा वस्तु हमारी बेटा जी क्या हो गया, बिल्कुल जीरो पे आ गई। बहुत ही बढ़िया बच्चों, हम क्या बोलेंगे, ऑप्शन नंबर सी कह रहा है किस स्थिति में चाल बढ़ रही है, किस स्थिति में चाल बढ़ रही है, किस स्थिति में चाल बढ़ रही है। यार देखो पहली चीज तो ये आंसर देना सीखो, ठीक है, आंसर को देना सीखो, है ना। ऐसा नहीं कि यार नहीं हम आंसर नहीं करेंगे तो क्या हो जाएगा। भाई यार ये क्वेश्चंस मैं इसलिए करा रही हूँ कि भाई तुम लोग यार आप यहाँ पर आंसर दो, है ना। आंसर देने का मतलब ये है कि तुम क्लास में बहुत एक्टिव हो, तुम्हें समझ में आ रहा है, डरना नहीं है, गलत हो गया तो गलत हो गया, क्या बात है, कोई दिक्कत नहीं है। वेरी गुड बच्चों, बिल्कुल सही कहा, ऑप्शन बेटा बी बिल्कुल सही कहा। वेरी गुड बच्चों, देखो बेटा समय के साथ चाल बढ़ रही है और बच्चों हम कहते हैं देखो निश्चित समय चाल बेटा निश्चित रूप से बढ़ रही है, चाल बढ़ तो रही है और बेटा निश्चित रूप से बढ़ रही है। वेरी गुड बच्चों, चौथी स्थिति क्या दर्शाती है, देख के बताओ चौथी स्थिति क्या दर्शा रही है बेटा, चौथी स्थिति क्या दर्शा रही है बेटा, फोर्थ स्थिति क्या दर्शा रही है बेटा। ध्यान से देखो, तुम्हारे मन में जो भी आ रहा है सोच के रखना, फिर बच्चों मैं यहाँ पर लिख के बताऊंगी। हाँ बच्चे ध्यान से देखो, ध्यान से देखो, सबको सोचना है, कोई ऐसा नहीं कि जो सोचे ना, है ना। कोई भी प्रिया के बारे में, खुशी के बारे में, लड्डू गोपाल के बारे में, राम के बारे में, राहुल के बारे में कोई नहीं सोचेगा, ठीक है, कोई नहीं सोचेगा, सिर्फ और सिर्फ यहाँ बेटा इसके बारे में सोचो। हाँ वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, very good very good very good. देखो बच्चों प्रथम पांच सेकंड बच्चों देखो जीरो से पांच सेकंड में क्या हो रहा है, प्रारंभिक का जो पांच सेकंड है बच्चों उसमें क्या हो रहा है बेटा जी, जो हमारी चाल है वो एक समान रूप से बढ़ रही है, चाल एक समान रूप से बढ़ रही है, चाल एक समान रूप से बढ़ती है। बच्चों ध्यान से देखो बेटा पांच से दस सेकेंड के बीच में बेटा फाइव टू टेन सेकेंड के बेटा बीच में क्या है, चाल एक समान है बेटा, एक समान चाल से वस्तु चल रही है बेटा। अंतिम अंतिम बेटा पांच सेकेंड में क्या हो रहा है बच्चे, चाल घट रही है। हम क्या बोलेंगे, पहले चाल एक समान रूप से बढ़ी, फिर स्थिर हो गई और फिर घट गई। बहुत ही बढ़िया, क्या सबको समझ में आ गया? बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड। हाँ सबको समझ में आ गया?
पक्का पक्का समझ में आ गया? हाँ बिल्कुल बच्चों, पहले बढ़ी है, फिर बेटा वस्तु एक समान चाल से चली है और फिर बच्चों इसका बेटा जी वेग क्या, बेटा चाल बेटा क्या हुई, घट गई। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, शानदार, जबरदस्त, वेरी गुड। आगे बढ़ेंगे बच्चों, आगे बेटा बढ़ेंगे। बच्चों ध्यान से देखो, प्रश्न कह रहा है कि दी गई आकृति में किसी वस्तु का चाल समय ग्राफ दिया है। 10 सेकेंड से 30 सेकेंड के बीच, बेटा 10 सेकेंड से 30 सेकेंड के बेटा बीच हमें क्या करनी है बच्चों, बेटा जो है 10 से 30 सेकेंड के बीच बच्चों हमें वस्तु द्वारा तय की गई दूरी निकालनी है। हमें पता है चाल समय ग्राफ के द्वारा घेरा गया जो क्षेत्रफल है बच्चों क्या बताता है, दूरी को बता देता है। अरे यार इतनी हिंट दे दी, अब तो कर ले भाई। यहाँ लिख, जल्दी सॉल्व करो। चाल समय ग्राफ के द्वारा घेरा गया क्षेत्र क्या बताता है, तय की गई दूरी को दर्शाता है। जल्दी बताओ, जल्दी से, जल्दी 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 जल्दी। हाँ 10 से 30 बच्चों, 10 से 30, यहां से यहां 10 से 30, सॉरी ये बच्चों ये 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 वेरी गुड बेटा, 10 से 30 बेटा, 10 से 30, ये 10 से 30, वेरी गुड। क्या बात है, क्या बात है। सलामत अंसारी, शिवम कुमार, राहुल, माही त्यागी, शिवी, श्रीवी शुक्ला, सुनीता, वेरी गुड, विनोद राम जी, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बिल्कुल सही कहा बच्चों। देखो ध्यान से देखना बेटा, ये क्या बन रहा है, एक आयत बन रहा है बेटा। आयत का बच्चों क्षेत्रफल क्या होता है बेटा, लंबाई गुणे चौड़ाई होती है, है ना बच्चों। हमें पता है बच्चों, ध्यान से देखो बेटा, ये क्या होगा बेटा, 30 में से बेटा 10 घटा दो बच्चों, ये क्या होगा बेटा, ये हो जाएगा 20। बच्चों ध्यान से देखो बेटा, ये क्या है, 20 है बेटा, 20 गुणे बेटा 20, 400 मीटर। अब यहाँ पर गलती मत करना, देखो, देखो कमना, कमना शर्मा ने, कामना शर्मा, सॉरी बेटा कामना शर्मा, आपने मीटर स्क्वायर लिखा है बच्चों, गलत है। भले ये क्षेत्रफल है तो क्या हुआ, पर ये क्षेत्रफल क्या दर्शा रहा है बच्चों, बेटा तय की गई दूरी को दर्शा रहा है बेटा, दूरी को दर्शा रहा है, इसलिए बच्चों यहाँ स्क्वायर नहीं आएगा, 400 मीटर आएगा। हम क्या बोलेंगे बेटा, क्या होगा बेटा, दूरी क्या होगी, 400 मीटर बेटा, 400 मीटर नॉट मीटर स्क्वायर। ये गलती मत करके आना, गलती करके मत आना। सबको समझ में आ गया? ओहो, सबको समझ में आ गया? पक्का पक्का? झूठ बोलो कौवा काटेगा, झूठ मत बोलना।
हाँ झूठ मत बोलना। चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। बच्चों अब तुम्हें इस क्वेश्चन का जवाब देना है। कह रहा है कि भैया ये बताओ कि बस के लिए चाल समय ग्राफ दिया है। हाँ भाई जल्दी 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 फटाफट से बताओ बेटा, बस के लिए चाल समय ग्राफ दिया है, बस के लिए चाल समय ग्राफ दिया हुआ है। कह रहा है किस अवधि में बस में त्वरण उत्पन्न हो रहा है, किस अवधि में बस में मंदन उत्पन्न हो रहा है। प्रारंभ 10 सेकंड में तय की गई दूरी ज्ञात करो, अंतिम 10 सेकंड में तय की गई दूरी ज्ञात करो। जल्दी बताओ इसका आंसर क्या होगा। हाँ बेटा हिमांशु पांडे बिल्कुल सही कहा आपने कि मीटर स्क्वायर को एरिया के लिए लिखा जाता है, मैंने मना ही नहीं किया। पर बच्चे मेरे बेटे सुन ले, बच्चे अपन क्या कर रहे हैं, जो ये ग्राफ के द्वारा घेरा गया क्षेत्रफल है बच्चे, ये विस्थापन को बता रहा है, तय की गई दूरी को बता रहा है। और बच्चे दूरी का मात्रा क्या होता है, मीटर होता है। बहुत ही बढ़िया रीजनिंग क्वेश्चन लग रहा है मैडम जी। अरे ओहो पहले सुनो तो, यही तो आते हैं, यही क्वेश्चन जब बैंक में आएंगे तो लगेगा, अरे भैया रीजनिंग है, रीजनिंग ना ही है मुन्ना, रीजनिंग ना ही है, इलेवन ट्वेल्थ का सिलेबस है। हाँ बच्चों जरा ध्यान से देखो बेटा, देखो हमें पता है बच्चे, बेटा देखो एक्सेलरेशन कब उत्पन्न होगा, जब बेटा वस्तु का वेग समय के साथ बढ़ रहा होगा। बच्चों मंदन कब होगा, जब वस्तु का वेग समय के साथ घट रहा होगा। बच्चों जल्दी से बताओ। हाँ कुछ बच्चों ने आंसर करना भी शुरू कर दिया है, जल्दी बताओ जल्दी से। वेरी गुड बेटा, वेरी गुड बच्चों, वेरी गुड, बिल्कुल सही कहा। जीरो से दस सेकंड बच्चों क्या हो रहा है बेटा, जीरो से दस सेकंड में एक्सेलरेशन है, वस्तु का वेग बढ़ रहा है। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, शाबाश शाबाश, बहुत बढ़िया बेटा। क्या हो रहा है बेटा, प्रारंभ के दस सेकंड बेटा वस्तु का वेग बढ़ रहा है। बच्चों मंदन कब बेटा, देखो अंतिम बेटा दस सेकंड में ना बच्चे तीस से, से चालीस सेकंड के बीच में, या कह दो अंतिम दस सेकंड बच्चों क्या है बेटा, अंतिम दस सेकंड बच्चों वस्तु का वेग घट रहा है। बहुत बढ़िया बच्चों, कह रहा है प्रारंभ के दस सेकंड में तय की गई दूरी। बच्चों दूरी निकाल सकते हो, बिल्कुल निकाल सकते हैं। त्रिभुज ओ ए ई का क्षेत्रफल बच्चों सी वाला सॉल्व कर रहे हैं, सब लोग जल्दी सॉल्व करो। त्रिभुज, त्रिभुज ओ ए ई का क्षेत्रफल बेटा क्या होता है, एक बटा दो गुणे लंबाई गुणे चौड़ाई। बेटा वन बाई टू लंबाई बच्चों तो मान लो बेटा, मान लो दस, बच्चों यहाँ बेटा ध्यान से बच्चों दस, दो पंचे दस, क्या हो जाएगा दस पना पचास। बच्चों फिफ्टी मीटर, क्या सही है, पचास मीटर। अबे सौ मीटर नहीं आएगा बेटा, दो पंच दस बेटा पांच कटेगा, दस ना पचास होता भाई। भाई फिफ्टी मीटर भाई गलत मत करो यार।
हैं? पचास मीटर, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। बच्चों कह रहा है अंत से दस सेकेंड में बेटा, अंत से दस सेकेंड में बच्चों ये वाला डी वाला सॉल्व कर रहे हैं बच्चे, अंत से दस सेकेंड में बेटा त्रिभुज बेटा मान लो बी सी डी का क्षेत्रफल, त्रिभुज बी सी डी का क्षेत्रफल, बी सी डी का क्षेत्रफल, ठीक है बच्चों क्या होगा वन बाई टू गुणे बेटा जरा ध्यान से देखो चालीस बेटा तीस बेटा कितना आ जाएगा, दस आ जाएगा बेटा, ये कितना है दस ही है बेटा, इसका बेटा जी कितना आ जाएगा बेटा, ये भी पचास मीटर ही आएगा। बहुत ही बढ़िया। कोई ऐसा, कोई ऐसा जिसने सॉल्व ना किया हो, कोई ऐसा जिसने किया है धोखा, कौन है धोखेबाज? देखो सिटी ऑफ प्रयागराज मैम मैं लेट हो गई बेटा, काहे लेट हो गई बेटा? हाँ भाई सबने सॉल्व किया, देखो कोई धोखा मत देना है, धोखा धोखा मेरे को झेलता नहीं है भाई। भाई फिजिक्स बात करती है लॉजिक पर, जो बात सच है तो सच है, किसी गलत लगे उससे फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। बहुत बढ़िया। मैं नहीं किया बेटा, वाह अंकुश पटेल हैं, तुम ही तो नाम रोशन करोगे, तुम ही तो भारत का भविष्य। डिजायर बटर, मैम मेरा दिमाग घूम रहा है बेटा, बटर की जगह बेटा जी बादाम खाना शुरू करो। चलो बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड बेटा, वेरी गुड बेटा, बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ेंगे बच्चों, वेरी गुड हिमांशी मौर्य, ठीक है बच्चों ये बताओ क्या ऐसा पॉसिबल है बेटा, क्या ऐसा पॉसिबल है कि कोई वस्तु जिसका वेग शून्य हो वो त्वरित हो सकती है? बच्चों जल्दी से बताओ। हाँ बेटा क्या ये पॉसिबल है, बेटा क्या ये पॉसिबल है कि कोई वस्तु जिसकी वेलोसिटी जीरो, बच्चों बहुत ही टेक्निकल क्वेश्चन है बेटा जी, कि भैया जिसका वेग जीरो है पर बच्चों उस वस्तु में एक्सेलरेशन है, बोलो हाँ कि ना, अगर यस तो कब? Okay okay, no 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 no, okay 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 okay. चलो तो तुम में से जो मोस्टली जनता है वो पूरे ही बेटा, हाँ बिल्कुल वेरी गुड बेटा, तुम में जो बेटा पूरी जनता है वो सारी ही जनता एक साइड है, सब ये बोल रहे हैं कि नहीं मैडम ऐसा हो ही नहीं सकता। आनंद भैया एक बार यस और नो का पोल करवा दो। हाँ जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, ऐसा, ऐसा क्या ऐसा संभव है कि किसी वस्तु का वेग जीरो हो पर उसमें एक्सेलरेशन हो? जल्दी बताओ फटाफट से, यस और नो, पोल तुम्हारे सामने है।
यार अब तो तुम झूठ बोल रहे हो बेटा, पोल में तुमने बेटा यस बोल रहे हो, वैसे तुम लोग नो बोल रहे थे। सोच के सोच के सही जवाब दो यार। बेटा कोई बात नहीं यार, अपने मन का जवाब दो, पड़ोसी का जवाब मत दो कि पड़ोसी ने नो बोला है तो हम भी नो बोलेंगे, हैं? पड़ोसी बेटा कुएं में गिरेगा तुम भी कुएं में गिर जाओगे, हैं? अपने मतलब कॉन्फिडेंस ही नहीं है भाई, कैसी जुबान है तुम लोगों की। एक बताओ राम जी थे और एक तुम लोग हो, हैं? श्री राम श्री राम का नारा लगाते हो बेटा जी, एक एक को उनकी हरकतें तुम्हारे अंदर है नहीं। अभी यहाँ पर कमेंट में नो बोल रहे थे, पोल में यस बोल रहे हो, ऐसा कैसे काम चलेगा भाई? ओहो चलो ठीक है, चलो ठीक है। तो यहाँ पर मैं यस मान के चल रही हूँ। देखो कुछ तो कह रहे हैं मैडम जी एवरीथिंग इज पॉसिबल इसलिए यस। चलो बच्चों ध्यान सुनना, हाँ बच्चों ध्यान सुनना बेटा, ध्यान सुनना, ध्यान सुनना यार बच्चों, ये बिल्कुल पॉसिबल है, यस ये पॉसिबल है। अच्छा ये पॉसिबल कब है बच्चों ये बता देती हूँ बेटा, ध्यान सुनना। मैंने किसी वस्तु को, अरे सुन ले भाई, मैंने किसी वस्तु को क्या किया बेटा, ऊर्ध्वाधर फेंका, ठीक है बच्चों। लेट सपोज, पानी नहीं है बच्चों, लेट सपोज मैंने इस कप को क्या किया, ऊपर की ओर फेंका। बच्चों जब ये अपनी अधिकतम ऊंचाई पर होगा तब बेटा, जब ये कप अपनी अधिकतम ऊंचाई पर होगा बेटा, मैक्सिमम हाइट पर होगा, तब बच्चों इसका वेग क्या होगा, जीरो हो चुका होगा। क्योंकि जब भी कोई वस्तु ऊपर बेटा और जाती है बेटा, निरंतर उसका वेग घट रहा होता है। मैक्सिमम बेटा हाइट पर क्या होगा बच्चे, इसकी वेलोसिटी तो जीरो होगी, पर इसमें बच्चों क्या होगा, अभी बेटा जी क्या होगा, जी होगा बेटा, अभी बेटा इसमें गुरुत्वीय त्वरण होगा और बेटा गुरुत्वीय त्वरण बच्चों नीचे की ओर होगा। क्या ये बात सबको समझ में आ गई? बहुत ही बढ़िया। तो बेटा देखो गति के समीकरण असल में है क्या बच्चों, गति के समीकरण असल में है क्या? तो बच्चों गति के समीकरण और कुछ नहीं बल्कि एक समान त्वरित गति। अच्छा पहले पता होना चाहिए कि एक समान त्वरित गति का मतलब क्या होता है। तो बच्चों एक समान त्वरित गति का मतलब ये होता है कि जो वस्तु है वो क्या कर रही है बेटा जी, जो वस्तु है बेटा, जो वस्तु है उसका एक्सेलरेशन समान है। बच्चों एक्सेलरेशन समान कब होगा, जब वस्तु बच्चों निश्चित रूप से अपना वेग बदल रही होगी। पहले 10 हुआ, फिर 20 हुआ, फिर 30 हुआ, फिर 40 हुआ, फिर 50। यानी बच्चों हम क्या बोलेंगे, जो वस्तु का वेग है बेटा वो निश्चित रूप से ही बदल रहा है। यानी बच्चों जो सबसे पहली बात हमारे दिमाग में आती है, जो हमारे जहन में आती है, वो क्या आती है कि गति के जो समीकरण है बेटा वो एक समान त्वरण के लिए ही वैलिड है। फिर से सुनना बच्चों, हाँ बेटा फिर से सुनना बेटा, जो गति के समीकरण है बेटा वो एक समान त्वरण के लिए ही वैलिड है। तो बच्चों गति के समीकरण असल में क्या है, तो भाई गति के जो बेटा जो समीकरण है वो समय, स्थिति, एक्सेलरेशन और बच्चों जो विस्थापन है, है ना बेटा, इन सबके मध्य एक जो है कह सकते हैं संबंध को दर्शाते हैं, उसे बच्चों हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, उसे बोलते हैं गति के समीकरण। जल्दी बताओ बेटा गति के कितने समीकरण थे?
जैसे गब्बर पूछा ना कितने आदमी थे, तुम बताओ गति के कितने समीकरण है, जल्दी बताओ। यार तुम लोगों को शर्म आनी चाहिए, घर पे बैठे हो और यहाँ तुम्हारी मैडम खांसते हुए हैं, छींकते हुए, ठीक है, खराश लेते हुए पढ़ा रही हैं। भाई बेटा पढ़ लो, सच बता रही हूँ। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। तीन थे, बिल्कुल सही कहा बच्चों। तो गति के तीन समीकरण थे बेटा। पहला समीकरण क्या था बेटा? पहला समीकरण है v बराबर u प्लस ए टी। बेटा दूसरा समीकरण क्या है? ये है s बराबर u t plus half A T square. बेटा तीसरा समीकरण क्या है? तो ये है v स्क्वायर बराबर u square plus two A S. तो बच्चों क्या है? V बराबर u प्लस ए टी, s बराबर u t plus half A T square, और थर्ड है बच्चों v स्क्वायर बराबर u square plus two S. अब सुनो, अब बेटा सुनो, जो पहला समीकरण है बेटा, हाँ हम सबको पता है बेटा v क्या है बच्चों, v है अंतिम वेग। अगर ये नहीं पता है बेटा, सच बता रही हूँ भाई, बहुत ही शर्म की बात है बेटा। V क्या है? V है अंतिम वेग, है ना, उम्मीद करती हूँ तुम सबको पता होगा। बेटा u क्या है? प्रारंभिक वेग है। बेटा a क्या है बच्चों? तो a है त्वरण। बच्चों t क्या है बेटा? तो t है समय, और s क्या है? S है विस्थापन। बताओ क्या यहां तक किसी को समस्या बेटा, क्या यहां तक किसी को समस्या? जल्दी बताओ, क्या किसी को समस्या है? क्या किसी को समस्या? Not for you, good evening ma'am, sorry for late. बेटा कहाँ रह गई थी भाई? हम्म मैम आप बहुत अच्छा पढ़ाती हो, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड बेटा, बहुत ही बढ़िया। अब बच्चों ध्यान सुनो, <clears throat> हाँ बेटा ध्यान सुनो, ध्यान सुनो बच्चों। जो पहला समीकरण है बेटा उसमें क्या है बेटा? V है अंतिम वेग, बच्चों u है प्रारंभिक वेग, और बेटा देखो t क्या है? समय। तो हम लोग क्या बोलेंगे बेटा, जो पहला समीकरण है बच्चों इसको इस प्रकार से भी कहते हैं कि ये क्या बताता है बेटा? वेग और समय के मध्य संबंध बताता है। तो बच्चों इसको बोलते हैं कि वेग समय समीकरण। सुनो, बहुत काम की चीज बता रहे हैं, है बहुत काम की चीज। जैसे बच्चों वाला तुमने ऐड सुना है, हम लोग जब छोटे थे तो वो ऐड आता था, चिड़िया रानी बड़ी सियानी अंडे दिए खास, है ना, फिर उसमें से एक अंडे से निकला कछुआ और फिर वो बबलू, बिग बबूल बड़े काम की चीज। वैसे ही बच्चों ये काम की बहुत ही जो है काम की चीज है। तो बेटा v बराबर u प्लस ए टी क्या है बेटा? वेग समय समीकरण है। बच्चों ध्यान सुनना, s क्या है बेटा? ये है स्थिति। बच्चों u क्या है बेटा? ये है वेग, और बच्चों t क्या है? समय। लेकिन बच्चों जो सेकंड इक्वेशन है बेटा वो हम कह सकते हैं, इसमें देखो t की मात्रा ज्यादा है, पहले वाले में t है, दूसरे बेटा वाले में बेटा t है, तो हम क्या बोलेंगे बेटा? हम बोलेंगे जो दूसरा समीकरण है वो है स्थिति समय समीकरण। बेटा क्या है? स्थिति समय समीकरण।
यार तुम लोग ना तुम्हारा पढ़ने मन लगे इसलिए हमको ज्यादा चिल्लाना पड़ रहा है, और तुम लोग समझो अगर मैंने और चिल्लाया ना तो भाई सच बता रही हूँ मेरी आवाज जो है ना फटे बांस तरह हो जाएगी भाई, सच बता रही हूँ। तुम कहोगे सामने से लग तो रही है मैडम और आवाज आ रही है सर की, है ना। <laughs> बच्चों थर्ड, वी स्क्वायर बराबर U square plus two S. बच्चों वी क्या है बेटा? वी है वेग, यू क्या है? वेग है, एस क्या है बच्चों? स्थिति है। तो हम क्या बोलेंगे बेटा? तीसरा समीकरण है वेग स्थिति समीकरण, या कह सकते हैं वेग स्थिति संबंध बता रहा है। ये क्या बता रहा है? वेग स्थिति संबंध बता रहा है। बहुत बढ़िया। हाँ प्रतीक जायसवाल कहेंगे कुछ तो गड़बड़ है। हम्म। <laughs> बिल्कुल सही कहा, फिर कहोगे कुछ तो गड़बड़ है। हैं, आवाज सामने मैडम खड़ी है, आवाज जो है एकदम से सर वाली आ रही है। फिर तुम लोग कहोगे अरे मैडम बड़ी मर्दानी सर है ना। <laughs> बहुत बढ़िया, वेरी गुड। आ जाओ बच्चों। बच्चों याद रखना जो फर्स्ट इक्वेशन है वो है वेग समय समीकरण, बेटा जो सेकंड इक्वेशन है वो है स्थिति समय समीकरण, बेटा जो थर्ड इक्वेशन है वो है वेग स्थिति समीकरण। बहुत ही बढ़िया, आ जाओ, हाँ आ जाओ। अब बच्चों शुरू करते हैं बेटा जी, बेटा शुरू करते हैं निगमन, बेटा शुरू करते हैं डेरिवेशन का खेल। हाँ बेटा शुरू करते हैं डेरिवेशन का खेल, जिसमें है हमारा गति का पहला समीकरण। बेटा सब लोग कॉपी और पेन लेके तैयार रहना। आज की क्लास में बेटा मेरी गारंटी है कि तुम लोगों को आज की जो क्लास है ना उसमें तीनों समीकरण बेटा दिमाग बुद्धि में बिठा दूँगी मैं, बुद्धि में यहाँ सर में बिठा के जाओगे तुम लोग बस। लेकिन बच्चों मेरी बात मान करके बेटा कॉपी बेटा जी जो है अपना कल पेन चलाते रहना, ठीक है। बहुत ही बढ़िया, आ जाओ बच्चों। पहला समीकरण है v बराबर u प्लस ए टी। बच्चों इसका डेरिवेशन बहुत आसान है, बहुत ही सस्ता हुआ बेटा समीकरण है। पता है क्या, कैसे? तुम्हें कुछ नहीं करना है बेटा, सिर्फ और सिर्फ एक्सेलरेशन का फॉर्मूला लगाना है। बताओ एक्सेलरेशन क्या फॉर्मूला होता है बेटा? हाँ बच्चों त्वरण का फॉर्मूला क्या होता है बेटा? तो त्वरण होता है अंतिम वेग, अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग बटे समय। क्या मैंने सही लिखा है बेटा? जल्दी से अपनी दी हुई भगवान के द्वारा दो दिए हुए सुंदर नेत्रों से देख के बताओ क्या मैंने सही लिखा हुआ है? वेरी गुड। वेग में परिवर्तन बटे समय, यानी कि अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग बटे समय। बहुत ही बढ़िया बेटा। त्वरण को दर्शाते हैं ए से। बेटा ये क्या है? V minus U upon T। बेटा इसको इधर भेजो, ये हो गया ए टी बराबर v माइनस यू. बेटा इसको इधर भेजो, बेटा क्या हो गया? V बराबर u प्लस ए टी। बताओ क्या कठिन थी, क्या कठिनाइयां थी? कोई कठिनाई आई जीवन में? बताओ कोई कठिनाई आई?
जल्दी बताओ, क्या बेटा तुम्हारे जीवन में कोई कठिनाई आई? हाँ, v बराबर u प्लस ए टी बहुत आसान था, कुछ मत करो बेटा। त्वरण बराबर होता है अंतिम वेग माइनस प्रारंभिक वेग बटे समय। A बराबर v माइनस u अपॉन t, बेटा t का उधर मल्टीप्लाई किया, ए टी बराबर v माइनस u, बेटा v बराबर आ गया u प्लस ए टी। क्या सबको समझ में आ गया? बहुत बढ़िया, बहुत ही सस्ता हुआ इक्वेशन, ऐसे थोड़ी कहे थे, बहुत ही बढ़िया। आ जाओ, हाँ पक्का, जिसको जिसको समझ में आ गई ये सब लोग थम्स अप कर दो, जिसको जिसको समझ में आ गया सब लोग थम्स अप कर दो फटाफट से। यस, बहुत बढ़िया। ए तुम लोग सब समझदार निकले हो। मैम कौन सा चैप्टर चल रहा है? बेटा रानी पांडे, अब हम इस बारे में कुछ कहना नहीं चाहेंगे। कौन सा चैप्टर? बेटा तुमने ना जो है ना, तुमने इतना टफ क्वेश्चन पूछ लिया है, इस सवाल का मेरे पास जवाब नहीं, मेरे पास अल्फाज नहीं है तुम्हारे लिए। बहुत ही बढ़िया बेटा, बहुत ही बढ़िया। <clears throat> चलो आगे बढ़ेंगे बच्चों, वेरी गुड, क्या बात है, शाबाश मेरी जनता, शाबाश मेरी बच्चा पार्टी, बस यही तो चाहिए यार, बस यही चाहिए। आ जाओ बच्चों, चलते हैं गति के दूसरे समीकरण को डिराइव करने। बच्चों देखो, मैं आप लोगों से झूठ नहीं बोलूंगी बच्चों, जो हमारा पेड कोर्स है वहां पर बच्चों मैंने गति के समीकरण को तीन तरीके से बेटा डिराइव करना सिखाया है। बेटा पहला ये नॉर्मल तरीका, दूसरा बच्चों ग्राफ के बेसिस पे, और बेटा थर्ड है अवकलन, बेटा डिफरेंशिएशन बेटा बेसिस। मैंने तीन तरीकों से वहां पर बच्चों इन तीनों फॉर्मूलों को बेटा इन तीनों समीकरणों को ड्राइव करना सिखाया है। लेकिन मैं यहाँ पर बच्चों सिर्फ और सिर्फ एक तरीका बता रही हूँ, उसके बाद हम लोग क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। बहुत बढ़िया, आ जाओ आ जाओ बच्चों। गति का जो सेकंड समीकरण है बच्चों, इसको अगर तुम्हें प्रूफ करना है तो बेटा तुम्हें किसको बेटा जी इस्तेमाल करना पड़ेगा? बेटा औसत वेग को। फिर से सुनो, सेकंड इक्वेशन को अगर तुम्हें सॉल्व करना है, सेकंड इक्वेशन को अगर तुम्हें डिराइव करना है, अगर सेकंड इक्वेशन को डिराइव करना है तो आपको औसत वेग का इस्तेमाल करना पड़ेगा। बच्चों औसत वेग क्या कहता है कि भाई जो हमारी गाड़ी है, मान लो अगर मान लो हमारी गाड़ी पहले किसी वेग से चली, फिर आगे फिर किसी वेग से चली, तो बच्चों हम लोग क्या करेंगे बेटा, औसत वेग क्या हो जाएगा, u plus v upon t. Very good, क्या बात है, शाबाश। पवनी दुबे ने बहुत ही अच्छा आंसर दिया, वेरी गुड बेटा Pavni Dubey, u plus v upon T upon two, बहुत ही बढ़िया। अच्छा कोई और बता सकता है क्या बेटा, मैंने औसत वेग का एक और फॉर्मूला भी बताया है, जल्दी बताओ। औसत वेग का मैंने एक और फॉर्मूला बताया है बेटा, औसत वेग का मैंने एक और फॉर्मूला बताया है, कोई बता सकता है क्या बच्चों? सेकंड फॉर्मूला है औसत वेग बेटा बराबर होता है कुल विस्थापन बटे बटे कुल समय, यानी कि वस्तु द्वारा तय किया गया कुल विस्थापन और बच्चों उस विस्थापन को तय करने में लगा कुल समय, बेटा लगा कुल समय। अब बच्चों देखो बेटा जो हमारी सेकेंड इक्वेशन है बेटा वो क्या है बच्चों, सेकेंड इक्वेशन है s बराबर ut plus half A T square. बच्चों देखो मेनली हम लोग इस इक्वेशन का इस्तेमाल वहां पर करते हैं जहां पर बच्चों हमें s की वैल्यू निकालनी हो, जहां पर बच्चों हमें विस्थापन निकालना हो। वेरी गुड बच्चों, तो बेसिकली बच्चों हम लोग क्या करेंगे, इस फॉर्मूले से यहां पर लिखेंगे कुल विस्थापन का सूत्र बच्चों क्या हो जाएगा, तो बेटा कुल विस्थापन बराबर हो जाएगा औसत वेग, औसत वेग गुणे समय या कुल समय बोल दो, बात तो एक ही है। बेटा औसत वेग क्या है, अब औसत वेग का सूत्र रखो ये, औसत वेग का बेटा सूत्र रखो ये, बहुत ही बढ़िया। बेटा औसत वेग कितना है, u plus v upon two है। बेटा समय कितना है, समय t है। बेटा विस्थापन कितना है, s है। क्या यहां तक सबको समझ में आ गया? हाँ बेटा क्या यहां तक सबको क्लियर हो गया? जल्दी बताओ बेटा, इसको अलग पेज में लिख रही हूं, क्या सबको यहां तक क्लियर हो गया? बेटा s बराबर u plus v upon two और इंटू क्या था, इंटू क्या था, t था। क्या सबको यहां तक क्लियर हो गया है? वेरी गुड, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही शानदार, जबरदस्त। बच्चों टू का इधर, बेटा टू को इधर भेज दो, बेटा क्या हो गया, टू एस हो गया। बेटा देखो u, बेटा v, अब देखो फर्स्ट इक्वेशन, बेटा फर्स्ट इक्वेशन क्या है, तो फर्स्ट इक्वेशन है v बराबर u प्लस ए टी। बच्चों देखो हमारे जो सेकेंड इक्वेशन है बेटा, क्या उसमें कहीं पर भी अंतिम वेग है? बेटा सेकेंड इक्वेशन में कहीं पर भी अंतिम वेग नहीं है। अब चूंकि अंतिम वेग नहीं है, कहीं पर बेटा v नहीं है, तो हम लोग क्या करेंगे बेटा, v की जगह क्या रख देंगे, फर्स्ट समीकरण से v बराबर u प्लस ए टी रख देंगे। रख दो बच्चों, क्या है बेटा, u प्लस ए टी रख दो, तो u plus A T into T। बच्चों ये क्या हो गया बेटा, अंदर हो गया टू you plus A T और बेटा मल्टीप्लाई में t। बच्चों टू एस बराबर क्या हो गया बेटा, t का अंदर मल्टीप्लाई करो टू यू टी प्लस बेटा जी ए टी स्क्वायर। बच्चों क्या हो गया, टू यू टी प्लस बच्चों क्या हो गया, ए टी स्क्वायर। क्या यहां तक क्लियर है? अब क्या करेंगे, बहुत ही बढ़िया। अब बच्चों क्या करेंगे, दो को बच्चों कॉमन, बच्चों हम कह सकते हैं दो से बेटा डिवाइड कर दो, दो से दोनों पक्षों में डिवाइड करने पर बेटा, दो से डिवाइड करने पर बच्चों क्या हो जाएगा बेटा, यहां तो ये टू कट गया, तो बच्चों एस बराबर बेटा क्या आ गया बच्चों, ये आ गया यू टी प्लस बच्चों देखो यहाँ पर चूंकि टू नहीं तो ये आ जाएगा वन बाई टू, तो half A T square, S बराबर U T plus half A T square. क्या यही इक्वेशन थी? क्या यही इक्वेशन थी?
जल्दी बताओ, क्या यही इक्वेशन थी s बराबर u t plus half a t square? जल्दी बताओ, क्या यही इक्वेशन थी? जल्दी बताओ फटाफट से। वेरी गुड, कैसे निकाली एक बार फिर से देखना। हाँ वेरी गुड। चांद मोहम्मद कह रहे हैं कि मैम आप बहुत अच्छा पढ़ाती हैं, मैं डेली आपकी वीडियो से पढ़ती हूँ। बहुत ही अच्छे बेटा, बहुत ही अच्छे, वेरी गुड। बच्चों कैसे किया, कैसे किया बच्चों? देखो आपको अगर ये सेकंड इक्वेशन निकालनी है, औसत वेग का हाथ पकड़ लो। औसत वेग बेटा जी क्या है? बेटा औसत वेग बराबर होता है u plus v upon two. एक फॉर्मूला और भी है कि औसत वेग बराबर कुल विस्थापन अपॉन कुल समय। अब बच्चों क्या होगा बेटा, कुल विस्थापन का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? कुल विस्थापन इक्वल्स टू बच्चों औसत वेग इंटू समय। अब बच्चों यहाँ बेटा कुल विस्थापन क्या है? बेटा विस्थापन को ऐसे दर्शाते हैं, बेटा एस बराबर औसत वेग बच्चों क्या है, u plus v upon two है। बेटा समय क्या है, t है। अब बच्चों यहाँ पर हमने क्या किया, चूंकि हमें पता है जो हमारी सेकंड इक्वेशन है बेटा उसमें कहीं पर भी बेटा v की वैल्यू नहीं है, अंतिम वेग नहीं है, तो बच्चों हमने क्या किया, अंतिम वेग को रिप्लेस कर दिया बेटा u plus ए टी से। तो यहाँ पर बच्चों हमने लिखा टू एस बराबर u plus u plus A T into T. बच्चों हमने क्या किया बेटा, यहाँ पर हमने इसको सिंप्लीफाई किया और हमारे सामने इक्वेशन आ चुकी है s बराबर u t plus half A T square. Very good, very good, very good. क्या सबको ये डेरिवेशन समझ में आ गया? हाँ बच्चों, क्या सभी को ये समीकरण समझ में आ गया? हाँ बच्चे, क्या सबको ये बात समझ में आ गई? ये हाँ मैम ये तो बहुत इजी है, क्या बात है, ओहो बहुत बढ़िया। एक बच्चा कह रहा है कि मैम स्कूल सर से आप बहुत अच्छा पढ़ाती हैं। बेटा देख लेना कहीं स्कूल सर तुम्हारे देख ना लें, नहीं तो उनको ऐसी मिर्ची लगेगी ना, तुम्हारे नंबर नंबर काट लेंगे, पता लगे फालतू में डेली तुमसे खड़ा करके डेली क्वेश्चन पूछ रहे हैं ना, मतलब टीचर्स ऐसे, ऐसे ही पीछे पड़ जाते हैं, है ना। <laughs> चलो आगे बढ़ेंगे। अब बच्चों बात आती है गति के तृतीय समीकरण को बच्चों डिराइव करने की, है ना। अब बच्चों क्या करना है अपने को बेटा, थर्ड इक्वेशन ऑफ बेटा मोशन क्या करनी है बेटा जी, अपने को इसको डिराइव करना है। अब बच्चों कोई बता सकता है क्या कि बेटा जो हमारा थर्ड समीकरण है इसको हम कैसे डिराइव करेंगे? हाँ बेटा थर्ड इक्वेशन को हम कैसे डिराइव करेंगे? बच्चों देखो जो हमारी थर्ड इक्वेशन बेटा है इसको ही बच्चों हम लोग सेम जो ये जो फॉर्मूला था ना बेटा इसी से ही बेटा डिराइव कर लेंगे, इसी से ही बच्चों डिराइव कर लेंगे। देखो बच्चों क्या होता है बेटा, तो हमें पता है कि औसत वेग बराबर बच्चों क्या होता है? कुल विस्थापन बटे कुल समय। बच्चों बहुत ध्यान देना, औसत वेग बराबर क्या होता है? कुल विस्थापन बटे कुल समय। बच्चों कुल विस्थापन क्या हो जाएगा? तो बच्चे कुल विस्थापन बेटा बराबर क्या हो जाएगा? तो ये हो जाएगा औसत वेग गुणे समय। यहां तक क्लियर है बेटा? कुछ नया नहीं किया है, पुराने वाले को ही उठा के चेप दिया है। यहां तक क्लियर है? बहुत बढ़िया, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत ही अच्छे। चलो आ जाओ। अब बच्चों यहाँ पर ध्यान देना, विस्थापन को लिखा एस से। बच्चों ध्यान देना, यहीं पर बेटा पूरा खेल है, बस एक मिनट का बेटा खेल, अगर नजर हटी दुर्घटना घटी। बच्चों बहुत ध्यान देना, औसत वेग का फॉर्मूला क्या था? तो ये था u plus v upon two था। बच्चों ध्यान से देखो बेटा समय। अब बच्चों अगर आप अगर बेटा ध्यान दो तो जो हमारी थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन बेटा वो क्या है? We square बराबर u square plus two A S. यानी बच्चों जो तीसरी समीकरण है बेटा, क्या उसमें तुम्हें कहीं पर भी समय दिखाई दे रहा है? तुम देख के बताओ। अरे यार आप लोग खुद देख के बेटा बताओ कि जो थर्ड इक्वेशन वो क्या है? We square बराबर u square plus two A S. यानी बच्चों कहीं पर भी समय नहीं दिया गया है। अब बच्चों अगर कहीं पर भी समय नहीं दिया गया है तो यानी बच्चों जो यहाँ पर बेटा टाइम है इसको हमें रिप्लेस करना होगा। वेरी गुड। अब बच्चों क्या करना है, हम समय का जो मान है वो कहाँ से रखेंगे? तो बच्चों अब हम लोग यहाँ पर हेल्प लेंगे किसकी बेटा? हेल्प लेंगे गति के प्रथम समीकरण की। बच्चों गति के प्रथम समीकरण से बेटा याद रखना आपके स्कूल एग्जाम में बेटा इनमें से कोई ना कोई एक क्वेश्चन तो आना ही है। डेरिवेशन तो बच्चों आना ही आना है कि गति के समीकरण का डेरिवेशन करो। और बच्चों सबसे ज्यादा बच्चों सेकेंड इक्वेशन पूछी जाती है। बेटा ध्यान से देखो तो बच्चों गति का पहला समीकरण क्या है? तो ये है v बराबर u plus ए टी। बच्चों यहां से बेटा t की वैल्यू निकालो तो बच्चों ये हो जाएगी v minus u upon a। बेटा क्या यहां से t बराबर आ गया v minus u upon a। अब बच्चों हम क्या करेंगे, तो बच्चों कुछ मत करो, u plus v upon two है और बेटा t की वैल्यू रख दो v minus u upon a। बेटा सॉल्व हो गया भाई लोग, सॉल्व हो गया। ओए हेलो सुनो, सॉल्व हो गया बच्चों, सॉल्व हो गया। हाँ बेटा सॉल्व हो गया यार, सॉल्व हो गया बच्चों, वेरी गुड वेरी गुड। बच्चों ध्यान से देखो बेटा, ये टू ए बेटा मल्टीप्लाई हो जाएंगे और इनको इधर भेज दो, तो बच्चों ये क्या हो गया, इधर हो गया टू ए एस। बच्चों इधर क्या बचा, तो ये बचा u plus we और बेटा v माइनस यू. क्या बच्चों इसको इसे मैं इस प्रकार से लिख सकती हूँ, चाहे u प्लस वी लिखो चाहे बेटा v प्लस यू लिखो, बात तो एक ही है। बच्चों जल्दी से बताओ ये समीकरण कौन सा है। बेटा देखो हम लोगों ने बचपन में पढ़ा था a square minus b square बच्चों क्या होता है, a plus b into A minus B. अब बच्चों यहाँ पर किस फॉर्म में लिखा है, A plus B A minus B, तो हम क्या इसे ऐसे लिख सकते हैं, V square minus U square. बच्चों यू स्क्वायर को इधर भेज दो तो तुम्हारे सामने नजारा पूरा दिखा हुआ है कि वी स्क्वायर बराबर U square plus two A S. क्या बात है, बहुत ही बढ़िया, हाँ बहुत ही बढ़िया, हाँ वेरी गुड बेटा, वेरी गुड वेरी गुड। क्या बच्चों क्या ये समझ में आ गया, कैसे आया? बहुत ही बढ़िया, very good very good very good very good. क्या सबको समझ में आ गया बेटा, क्या सबको समझ में आ गया? बहुत ही बढ़िया। क्या किया बच्चों हम लोगों ने बेटा देखो इसी का इस्तेमाल किया, औसत वेग बराबर कुल विस्थापन बटे समय। बच्चों कुल विस्थापन बराबर आ गया औसत वेग इंटू समय। बच्चों यहाँ पर वैल्यू रखी, अब चूंकि हमारे इस इक्वेशन में समय है नहीं तो बेटा हमने क्या करा, फर्स्ट इक्वेशन से बच्चों समय की बेटा वैल्यू निकाल दी, v minus U upon A, और बच्चों यहाँ पर वैल्यू पुट करी बेटा, यहाँ पर सिंप्लीफाई किया और हमारे पास आंसर आ गया। तो अब बच्चों आज की डेट में तुम्हें गति के तीनों समीकरणों को क्या डिराइव करना आता है? हाँ, क्या आपको गति के तीनों समीकरणों को डिराइव करना आता है? जल्दी बोलो, जिनको आता है सब लोग थम्स अप करो, सब लोग थम्स अप करो जल्दी, thumbs up thumbs up thumbs up thumbs up कर दो। हाँ बेटा क्वेश्चन कह रहा है कि एक पिंड चार मीटर पर सेकंड स्क्वायर के एक्सेलरेशन से, यानी बच्चों में क्या दिया है, हमें एक्सेलरेशन दिया हुआ है। एक्सेलरेशन जल्दी फटाफट से बच्चों, जल्दी बच्चों फटाफट से बेटा दी क्या, आ, क्या बोलते हैं कि अपनी अपनी कॉपी में सॉल्व करो। बेटा ए बराबर कितना दिया है, चार मीटर पर सेकंड स्क्वायर दिया है। कह रहा है कि एक पिंड फोर मीटर पर सेकंड स्क्वायर के एक्सेलरेशन से एक सीधी रेखा में विश्रामावस्था से चलना प्रारंभ करता है, यानी बच्चों विरामावस्था से चलना प्रारंभ करता है। यानी बच्चों कहीं पर भी अगर वस्तु दी है कि भैया रुकी हुई थी और इसने चलना शुरू किया, बेटा इसका मतलब क्या है कि u बराबर क्या होगा बेटा, जीरो होगा। बेटा u बराबर क्या होगा, जीरो होगा। अब कह रहा है चार सेकंड पश्चात, यानी बच्चों समय कितना दिया है बेटा, समय दिया है चार सेकंड। कह रहा है चार सेकंड पश्चात पिंड का वेग ज्ञात करो, यानी बच्चों भाई चार सेकंड पश्चात पिंड का वेग कितना हो गया, v कितना हो गया बच्चों, ये हमें ज्ञात करना है। तो जल्दी से बच्चों अपने दिमाग के घोड़े दौड़ा दो और फटाफट से बता दो कि इसका आंसर क्या होगा। बच्चों बहुत आसान है, जल्दी बताओ। और तुम लोग इतना बता दो कि यार हाँ इतना बता दो कि इसमें गति का कौन सा समीकरण इस्तेमाल करेंगे। तुम लोग इक्वेशन ऑफ मोशन बता दो कि इसमें गति का कौन सा समीकरण इस्तेमाल करेंगे।
Very good very good Awadhesh कह रहे हैं फ़र्स्ट इक्वेशन बिल्कुल सही कहा। तो बच्चों v बराबर u प्लस ए लगा देते हैं। V हमें ज्ञात करना है, u भगवान के पास ज़ीरो है, कैलकुलेशन कम करनी पड़ेगी, बहुत अच्छी बात है। A है चार, समय है चार, और यहाँ पर बच्चों बाबा के आशीर्वाद से आंसर निकल के आ गया 16 मीटर पर सेकंड। क्या सबका आंसर आ गया? ओहो, बहुत बढ़िया बेटा, बिल्कुल सही कहा। बेटा v बराबर 16 metre per second is the correct answer. बहुत ही अच्छे बच्चों, बहुत ही अच्छे, शाबाश। बेटा अगली क्लास बहुत इंपॉर्टेंट है। बेटा हमारी जो अगली क्लास है वो वेडनेसडे को होगी, और बच्चों अगली क्लास में हम लोग शुरू करेंगे बेटा जो है टू डी मोशन, है ना बेटा, हम लोग स्टार्ट करेंगे नया चैप्टर समतल में गति, तो सब लोग तैयार रहना। हम्म वेरी गुड। हाँ आ जाओ बच्चों, अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की, है ना बच्चों। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखो, तो अगला क्वेश्चन कह रहा है कि विराम अवस्था से आरंभ करके, बेटा देखो फिर से वही बात आ गई, जहां जहां पर विराम अवस्था से बेटा जल्दी, बेटा प्रश्न कह रहा है कि विराम अवस्था से आरंभ करके, यानी बच्चों u बराबर क्या है, जीरो है। कह रहा है कोई वस्तु दो मीटर पर सेकंड स्क्वायर के, यानी बच्चों ये क्या है, दो मीटर पर सेकंड स्क्वायर बच्चों क्या है, एक्सेलरेशन है। बच्चों ये क्या है, a बराबर है टू मीटर पर सेकंड स्क्वायर। कह रहा है कि इस एक्सेलरेशन से चलती है तो ज्ञात करो 40 मीटर पर सेकंड का वेग। बच्चों यानी बेटा ये 40 मीटर पर सेकंड क्या है, अंतिम वेग है। कह रहा है इस 40 मीटर पर सेकंड के वेग से वस्तु कितने समय में ग्रहण करेगी, यानी कि ये जो वेग है ये कितने समय में होगा और इतने समय में वो कितनी दूरी तय करेगी, यानी बच्चों हमें दूरी भी बतानी है। क्या कर सकते हो बच्चों, क्या कर सकते हो? पहली चीज तो ये कि हमें समय बताना है, दूसरी चीज बच्चों हमें तय की गई दूरी बतानी है। हाँ ये देखो यहाँ पर कुछ बच्चों को सांप की जो है प्रजाति के बारे में बड़ी जो है, मैडम जी कौन से प्रकार का सांप था, कौन सी मतलब किंग कोबरा था, काला था, नीला था, सफेद था। भाई इधर सॉल्व कर ले यार, ये तो बता, भोले बाबा भी ना बचाने के, भोले बाबा भी नहीं बचा पाएंगे पेपर में, है ना। यहाँ पर देख लो बेटा, आ जाओ बच्चों। देखो प्रश्न, अब देखो अपने को टी बताना है, यू पता है, ए पता है, वी पता है, क्या करेंगे, फर्स्ट इक्वेशन ऑफ बेटा मोशन लगा दो। बच्चों बेटा क्या करो, फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन लगा दो। बच्चों पहली समीकरण क्या है, v बराबर u प्लस ए टी। बेटा v कितना 40, u कितना 0, a कितना 2, समय कितना ज्ञात करना है बेटा 40 बराबर क्या हो जाएगा, 40 बटे दो, बेटा यहां से आ गया 20। क्या सभी का t बराबर 20 सेकेंड आ रहा है? जल्दी बताओ, t बराबर 20 सेकेंड।
बहुत ही शानदार, ज़बरदस्त। जितने बच्चों ने टी बराबर ट्वेंटी सेकेंड निकाला वेरी गुड कुछ बच्चों ने दूरी भी निकाल ली है वेरी गुड बच्चों वेरी गुड अच्छा दूरी बच्चों निकालेंगे तो हम लोग क्या करेंगे? बेटा, दूरी निकाले, बेटा हम लोग जनरली जो है सेकेंड इक्वेशन लगाते हैं, है ना? और जब जब बच्चों u की वैल्यू ज़ीरो दी हो तो वहाँ पर तो बेटा अगर तुम्हें s निकालना है तो वहाँ पर सेकेंड इक्वेशन ही लगाओ। बच्चों ये क्या है? तो ये है s बराबर u t plus half A t square. बच्चों s क्या है हमें याद करना है। बेटा देखो u चूंकि बच्चों देखो u चूंकि ज़ीरो है तो बेटा ये पूरा पद क्या होगा? बेटा पूरा पद ही ज़ीरो हो जाएगा। तो हमें सॉल्व कितना करना है? इतना कल सॉल्व करना है, one by two A t square. बेटा एक्सलरेशन कितना है? एक्सलरेशन बेटा दो है। बेटा टी कितना है? बेटा टी है ट्वेंटी, और चूंकि इसका स्क्वायर है दो से दो कट गया, बेटा एस बराबर आ गया ट्वेंटी के स्क्वायर जो कि होता है चार सौ। तो क्या सभी का चार सौ मीटर आ रहा है? वेरी गुड मैम, सच्चा प्यार कहीं पूरा नहीं होता। बेटा सच्चा प्यार चाहे पूरा हो या ना हो, लेकिन बात ध्यान रखना, लड़की हमेशा उसी के साथ रहती है जिसके पास पैसा होता है। तुमने देखा वो एसडीएम वाला जो केस चल रहा है, हैं? तो बेटा इसलिए जो है लड़की जो है लड़की से ध्यान हटाओ और पढ़ाई शुरू करो, है ना? पैसा होगा तो प्यार भी मिलेगा, ठीक है, सम्मान भी मिलेगा, और जो है गाड़ी मिलेगी, घोड़ा ही मिलेगा, सब मिलेगा, ठीक है। लेकिन अगर सिर्फ और सिर्फ प्यार में के चक्कर में पड़े रहोगे तो बेटा ना प्यार मिलेगा, ना नौकरी मिलेगी, ना छोकरी मिलेगी, कुछ नहीं मिलेगा। तो बेटा इसलिए जो है सिर्फ और सिर्फ बेटा जी क्या करो, दबा के पढ़ाई करो, है ना, सब मिलेगा। <laughs> आगे बढ़ेंगे बच्चों, आगे बढ़ेंगे, बहुत ही बढ़िया बच्चों, आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हाँ बच्चों देखो थर्ड क्वेश्चन लगा सकते हैं तो किसी बुराई थोड़ी है। ध्यान से तो देखो, तो क्वेश्चन कह रहा है किसी कार पर, किसी कार पर ब्रेक लगाने पर गति के विपरीत दिशा में 6 मीटर पर सेकंड स्क्वायर का एक्सेलरेशन उत्पन्न हो रहा है। कह रहा है <clears throat> कि किसी कार पर ब्रेक लगाने पर गति की विपरीत दिशा में 6 मीटर पर सेकंड स्क्वायर का एक्सेलरेशन उत्पन्न हो रहा है। यानी बच्चों ए की वैल्यू हमें दी हुई है, कितनी दी है बेटा? 6 मीटर पर सेकंड स्क्वायर दी हुई है। अब कह रहा है यदि कार पर, यदि कार पर ब्रेक लगाए जाने के बाद रुकने में दो सेकंड का समय लगता है, अगर समय दो सेकंड का लगता है तो उतने समय में तय की गई दूरी बताओ। यानी बच्चों में एस की वैल्यू निकालनी है। अब बच्चों देखो ध्यान सुनना, हाँ बेटा ध्यान सुनो, कह रहा है किसी कार पर ब्रेक लगाए जाने पर गति के विपरीत दिशा में 6 मीटर पर सेकंड स्क्वायर का एक्सेलरेशन उत्पन्न होता है। यदि कार पर ब्रेक लगाए जाने के बाद रुकने में दो सेकंड का समय लेती है तो उतने समय में तय की बेटा दूरी ज्ञात करो। बच्चों इतना तो हमको पता है कि बच्चों यहाँ पर अंतिम वेग क्या होगा, जीरो होगा। बहुत बढ़िया बेटा, अंतिम वेग बच्चों क्या होगा, जीरो होगा। अब बताओ यहाँ पर बच्चों हम लोग सॉल्व कैसे करें, जल्दी बताओ बच्चों। यहाँ पर हमें निकालना है एस, क्या करेंगे? हाँ क्या करेंगे, क्या करेंगे, क्या करेंगे, जल्दी बताओ, करेंगे क्या?
क्या करेंगे? देखो बच्चों, पहले तो हम लोग निकालेंगे यहाँ से u की वैल्यू, क्योंकि अगर s निकालना है तो u आपको पता ही होना चाहिए। चाहे सेकंड इक्वेशन देखो s बराबर ut plus half at square है, चाहे थर्ड इक्वेशन, अरे रुको रुको रुको, पहले पहले u का मान, वेरी गुड अवधेश ने बिल्कुल सही कहा। अब बच्चों u का मान निकालने के लिए हम लोग फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन का इस्तेमाल करेंगे, है ना बेटा। बिना u के कुछ नहीं हो पाएगा, बिना बेटा u के कुछ नहीं हो पाएगा। बच्चों v कितना है, शून्य है, u बच्चों निकालना है, a बेटा कितना है, छह है, समय बच्चों दो है। तो बेटा जरा ध्यान से देखो बच्चों, u बेटा बराबर क्या हो जाएगा, बेटा u बेटा बराबर हो जाएगा माइनस का छह दूनी बारह मीटर पर सेकंड। अच्छा बच्चों एक चीज अगर आप लोग ध्यान दो तो बच्चों निगेटिव साइन वैसे भी आ जाता, बेटा निगेटिव साइन वैसे भी आ जाता, क्योंकि आप लोग बच्चों देख सकते हो बेटा एक्सेलरेशन बच्चों क्या है, निगेटिव है। तो बच्चों कह रहा है कि भाई कार पर ब्रेक लगाए जाने पर गति के विपरीत दिशा में छह मीटर पर सेकंड स्क्वायर का मंदन उत्पन्न हो रहा है। तो बच्चों चूंकि जो है ये मंदन है, तो बच्चों इस प्रकार चाहे तुम एक काम करो बेटा, यहाँ पर बच्चों एक बेटा वैल्यू माइनस का सिक्स ले लो बेटा, अगर तुम बेटा माइनस का सिक्स लोगे बच्चों ये वैल्यू क्या आ जाएगी बेटा, प्लस क्या आ जाएगी। तो बच्चों यू बराबर क्या आ गया, बिल्कुल वेरी गुड बेटा, यू बराबर क्या आ गया, बारह मीटर पर सेकंड आ गया। अब हमें करना क्या है बेटा, एस की वैल्यू निकालनी है। तो हम क्या करेंगे बेटा, लगा देंगे एस बराबर U T plus half A T square. चाहे बच्चों ये लगा दो और चाहे लगा दो बेटा वी स्क्वायर बराबर U square plus two S. तो एक काम करते हैं बच्चों, देखो वी जीरो है तो कैलकुलेशन को कम करो और कैलकुलेशन को कम करने के लिए थर्ड इक्वेशन लगा दो। बच्चों थर्ड इक्वेशन क्या है, तो ये है वी स्क्वायर बराबर U square plus two A S. बच्चों देखो वी जीरो तो बेटा जीरो बराबर क्या हो जाएगा, U square plus two A S. बच्चों ये क्या हो गया, माइनस का यू स्क्वायर बराबर टू ए एस। अब बच्चों यहाँ से एस बराबर क्या हो जाएगा, माइनस का U square upon two A. अब बच्चों चूंकि ए क्या है, निगेटिव रखना है बच्चों, वैल्यू रखो बेटा, यू बच्चों कितना है बेटा बारह, तो बारह गुणे बारह और बेटा टू इंटू बच्चों देखो टू यहाँ पर नेगेटिव साइन रख लो यहाँ पर बेटा, ये ए कितना है बच्चों, ए है माइनस का छह, तो बेटा नेगेटिव बेटा नेगेटिव साइन कट गया, दो छह का बारह, ठीक है छह छह कट गया बेटा, एस बराबर बारह मीटर आ रहा है बेटा, एस बराबर बारह मीटर आ रहा है। क्या किसी का भी आंसर आया? हाँ, एस बराबर बेटा बारह मीटर, बेटा एस बराबर बारह मीटर, वेरी गुड बेटा, एस बराबर बारह मीटर, बेटा दूरी आई है बारह मीटर, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, वेरी गुड, शाबाश, वेरी गुड। पहले ये बताओ सबको समझ में आ गया, किसी कोई समस्या? वेरी गुड, क्या बात है। एस बराबर बारह मीटर बेटा, प्रारंभिक वेग बेटा बारह, बेटा जी बारह मीटर पर सेकंड, बहुत ही बढ़िया।
बहुत ही बढ़िया, चलो चलो। अब बच्चों जो ये क्वेश्चन है बेटा, ये क्वेश्चन बच्चों तुम्हारे लिए एक चैलेंजर क्वेश्चन है बेटा, ये क्वेश्चन बेटा तुम्हारे लिए चैलेंजर क्वेश्चन है, क्योंकि इसमें तुम्हें दिमाग लगाना पड़ेगा, इसमें तुम्हें दिमाग लगाना पड़ेगा। और दिमाग बच्चों लगाने के लिए तुम्हें अकेले बैठ कर बेटा जी प्रॉपर पूरा फुली फोकस के साथ बेटा पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि बच्चों को प्रश्न कह रहा है कि भाई कार की औसत चाल ज्ञात करो। बच्चों देखो औसत चाल का फॉर्मूला क्या होता है, आसान होता है। औसत चाल होती है कुल दूरी बटे कुल समय, कुल दूरी बटे कुल समय। बेटा मैं हिंट इतना ही देना चाहूंगी कि तुम्हें दूरी दी हुई है लेकिन तुम्हें समय निकालना पड़ेगा। दूरी तुम्हें दी हुई है, हाँ बेटा ये होमवर्क है, दूरी तुम्हें दी हुई है, समय तुम्हें निकालना पड़ेगा। यही है बच्चों चैलेंज इस क्वेश्चन में। बेटा दूरी, देखो मैंने हिंट दे दी है कि दूरी प्रश्न में तुम्हें दी हुई है लेकिन बच्चों समय तुम्हें निकालना पड़ेगा। अब समय कहां से निकालोगे, कैसे निकालोगे, वही तो चैलेंज है। चलो बहुत ही बढ़िया बेटा, बहुत आ जाएगा, वेरी गुड। चलो बच्चों सब लोग घर पे इस क्वेश्चन को ट्राई करना, हर बच्चा बेटा जी फाइट मारेगा इस क्वेश्चन के लिए, ठीक है। और बच्चों हम लोग जो है बेटा जी अब मिलेंगे वेडनेसडे को, और वेडनेसडे को पढ़ेंगे बेटा जो है टू डी मोशन, यानी कि द्विविमीय गति पढ़ेंगे। वन डी मोशन से टू डी मोशन किस प्रकार से डिफरेंट होता है, इस पर बच्चों चर्चा करेंगे। तो बच्चों मिलते हैं अगली क्लास में वेडनेसडे को, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ख्याल रखिए अपना, बाय बाय।